नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी मित्रों का आज खेला जाएगा मुकाबला गुजराद जाएंट्स और रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के बीच पर उससे पहले सभी मित्रों को होली की धेर सारी सुब कामना है और मैं आशा करता हूँ आप लोगों की होली बेहतरीन गई होगी तो चलिए दोस्तों अब बढ़ते हैं आज के मुकाबले की तरफ और एक बात और है कि आज इंटरनेशनल विमन्स डे भी है तो विमन्स के मैच में विमन्स डे के दिन देखना है क्या प्रजशन करती है हमारी शेर्णियां दोनों ही टीमों की एक तरफ स्मृती मांदना की टीम है दूसरी तरफ देखना है अब यहाँ पे बिथमुनी आज का मुकाबला खेल पाती है या नहीं तो गुजरात जायंट्स विमन और रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर विमन के बीच यह मुकाबला अपसे थोड़ी देर में शुरू होने वाला है तो चली दोस्तों अब शायद हम वापस से जुड़ चुके हैं अकसर हम देख पा रहे हैं कि जो हमारा संपर्क है वह तूट जा रहा है पर इसे जल्द ही फिक्स करने की कोशिश में हम सभी लोग लगे हुए हैं तो दोस्तों हम बात करने थे आज के इस मुकाबले के बारे में गुजरात जायंट्स विमन और रॉयल चैलेंजर्स विमन के बीच यह शानदार मुकाबला है तो पी एन वैवर फैक्स जोड़ चुके हैं हमारे साथ नेट प्राबलम है हाँ नेट प्राबलम था अब शायद यह ठीक हो गया है तो चलिए देखेंगे कि क्या जल्द से जल्द यह वापस कहीं फिर से कुछ खराबी ना कर दे और इसे जल्द ही फिक्स करना होगा वरना कल का मुकाबला कहीं खरा मुकाबला भी होगा तो कल का दिन काफी लंबा होने वाल है हमारे लिए दोस्तों रॉयल चैलेंजर बैंगलोर और गुजराज जैंट्स के बीच यह मुकाबला नंबर 6 है और देखना है क्या कुछ होगा इस मुकाबले पर जित्ते भी मित्र जुड़ रहे हैं वीडियो को प्रिकेट की दुनिया की दोस्तों का स्वागत है हमारे इस चैनल पे और इकबाल भाई देखे अभी आज तो शुरू होते ही इंटरनेट चली गई थी पर कोई बात नहीं आप चैट पर आए और इंटरनेट भी वापस आ चुका है और हमारे साथ सुभास चंद्र यादव जो की कतर से सुन रहे हैं क्या बात है आपको होली की धेर सारी सुभ कामना है और सभी को अंतराश्ट्री महिला दिवस की भी धेर सारी सुभ कामना है फिर दोस चौदरी जी भी जुड़ चुके हमारे साथ सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया जुडने के लिए वीड रात जाइंट्स की टीम के बीच और दोस्तों दोनों ही टीमों को हार मिली है अपने पिछले दो मुकाबलों पे तो हर हाल में दोनों ही टीमें लग जाएगी यहां पर मुकाबले को जीतने के लिए तो देखना है दोस्तों कैसा रहेगा मुकाबला थोड़ी देर में टॉस हो देखना है आज क्या कुछ होता है दोस्तों चली दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Royal Challengers Bangalore की Playing 11 के बारे में और RCB की Playing 11 के बारे में बात करें उससे पहले हम बता दें कि RCB की टीमें दो मुकाबले को हारी है और उनका पहला मुकाबला Delhi Capitals से था जो कि RCB की टीम हार गई मुंबई इंडियन्स के खिलाब वहाँ पर मुंबई इंडियन्स की महिला टीम 9 विकेट से जीती थी तो देखा जाए तो RCB की टीम बड़े अंतर से दोनों ही मुकाबले को हार रही है तो ऐसे में यह एक बड़ा मौका है आज बड़ा दिन है देखना है क्या Royal Challengers Bangalore comeback कर प माइन है एलिस पेरी है दोस्तों हेदर नाइट रिचा घोश है यहाँ पर आपके पास मेगान शूट है रेनुका सिंग ठाकूर है एक से बढ़कर एक खिलाडी RCB की टीम में है पर अपसोस की बाद मुकाबले को जीत पारे में नाकाम्याब हो रही है Royal Challengers Bangalore की टीम तो थोड़ी देर में टॉस होगा दोस्तों देखना है टॉस पे क्या कुछ सामने आता है हाले कि यही प्लेइंग 11 आप देख पाएंगे आज के मुकाबले पे स्मनिती मांदना और सोफी डिवाइन करेंगी पारी की शुरुवात नंबर तीन पे आंगे एलिस पेरी आगे हैं हेदर नाइट, दिशा कसात, रिचा घोष, कनीका अहुजा, श्रियांका पाटेल, प्रीती बोस, रेनुका सिंग ठाकूर और मेगान शूट तो यह 11 खिलाली हमें दिखने वाली हैं RCV की तरब से और वहीं अगर हम बात करें गुजरात जाइंट्स की प्लेइंग 11 पे तो टीम में अब देखना है कि गुजरात की जो कप्तान है वह वापस आ पाती है या नहीं क्योंकि हमने देखा था पहले मुकाबले पे गुजरात की कप्तान बीथ मुनी चोटिल हो गई थी जिस कारणन से वह बल्लेबाजी भी पूरी नहीं कर पाई थी तो अब देखना है क्या बीथ मुनी आज के मुकाबले को खेल पाने में काम्याब हो पाती है या नहीं अगर वह आज का मुकाबला नहीं खेलती है तो टीम की कॉम्बनेशन इस प्रकार से रहने वाली है सोफिया डंगली करेंगी पारी की शुरुवात मेगना के साथ आगे एशली गार्णर दिखेंगी आगे हरलीन देवल है एनाबेल सदर्लेंड है हेमलता है शुष्मा वर्मा है सनेहराना है जो की मुनी की अनुपस्तिती पे कप्तानी करती ही आज नजर आ सकती है आगे तनुजा कवर है मांसिय योशी है और किम गार्थ है तो यह मुकाबला ब्रिबॉन स्टेडियम मुंबई में खेला जाएगा और बहुत ही शांदार मुकाबला होने वाला है तो चली दोस्तों अब आगे बढ़ें इससे पहले मैं बता दू की टॉस होने वाला है और फिलहाल दोनों ही टीम की कप्तान आ चुकी है और यह तै हो चुका है कि सनेहराना ही कप्तानी कर रही है तो दोस्तो स्नेह राना ही आज की टीम में कप्तानी करती भी नजर आएंगी गुजरात जायंट्स की तो बीथ मुनी आज के मुकाबले पे भी आपको अनुपस्थित नजर आने वाली है तो दोने ही टीम के कप्तान मैदान पे आ चुकी है थोड़ी देर में होगा टॉस टॉस पे क्या होता है सबसे पहले आपको बताये जाएगा यही पर दोस्तों बने रहीएगा तो चली स्नेह राना आ चुकी है टॉस के लिए साथ है सुम्रिती मांदना अगर आपने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें अगर आपने अब तक चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया हो तो हैपी होली आपको भी शैडो भाई सभी लोगों को होली की धेर सारी सुब काबनाए और अंतराश्ट्री विमन्स डे की भी तो चली ये महिला दिवस है और महिलाओं का मुकाबला है देखना है क्या कुछ होगा और दोस्तों कल मुकाबला होगा टेस्ट मुकाबला जो की च चुकी थी टॉस के लिए और फिलहाल किसी कारण से यहां पे थोड़ा से विलम होता हुआ दिख रहा है पर कोई बात नहीं यहां पे जल्द ही टॉस हो जाएगा और एक बात की तो यहां पे पुस्टी हो गई ही कि बेथ मुनी आज कभी मुकाबला नहीं खेल रही है और उनक थी मज़दार गेम होगा और शायद इशान किशन कल के मुकाबले पर आपको खेलते वे नजर आ सकते हैं और ऐसी बात हो रही कि मुहमद सिराज को भी आराम दिया जा सकता है क्योंकि अभी तीन वंडे मुकाबले भी खेलने हैं भारत को आस्ट्रेलिया के विरुत ऐसे में मुहमद सिराज का फिट रहना काफी जरूरी है तो हो सकता है कि मुहमद सिराज कल का मुकाबला नहीं खेले और मुहमद शमी उनकी जगह कल टीम का हिस्सा बन सकते हैं और कि इस भरत के स्थान पे इशान किशन कल का मुकाबला खेलेंगे ऐसी बात आ रही कि बस यही दो रेंद्र मोधी क्रिकेट स्टेडियम बहुत ही अच्छा रहता है और इस ग्राउंड पर उनका प्रदर्शन भी बहुत ही शानदार रहा है तो ऐसे में शायद अक्षर पटेल को टीम मैनेजमेंट एक और मौका देगी उन्होंने बल्लेबाजी तो बहुत अच्छी की है प पर आज का क्रिकेट मुकाबला है गुजरात जाइंट्स वोमन और रोयल चैलेंजर्स बैंगलोर की बीश्टो चली दोस्तों बढ़ते हैं टॉस की तरफ स्रेहराना है और इसमृती मांदना है तॉस के लिए मैच रेफरी आ चुकी है सिक्का है इसमृती मांदना के हाथ मे तो चली अब सिक्का उछलने वाला है देखना है सिक्का किस करवट गिरने वाला है आरसीवी या फिर जी जी आप कौन से टीम को सपोर्ट कर रहे हैं दोस्तों चैट पर बताते रहिएगा गुजरात जाइंट्स और रोयल चैलेंजर्स बैंगलोर तो चली दो अनुभोवी खिलाली टॉस के लिए तैयार तो सिक्का है इसमृती मांदने के पास कॉल होने वाला है स्नेहराना का मैच रेफरी आ चुकी है कमेंटेटर अंजुम चोपडा फिलहाल टॉस को कोडिनेट करती भी नजर आ रही है तो चली ए स्नेहराना के हाथ में सिक्का अशायद सिक्का है कॉल होगा इसमृती मांदना का तो चली ए सिक्का उच्छाल दिया गया है इट्स इस दा कॉल और यहाँ पर जीत ली है टॉस गुजरात जाइंट्स की टीम ने और टॉस जीत करके किया है पहले बल्ले बाजी करने का फैसला तो चली ए बड़ी खबर आती हुई टॉस हो चुका है सनिहराना जो की कप्तार है गुजरात जाइंट्स की उन्होंने जीता है टॉस और टॉस जीत करके किया है पहले बल्ले बाजी करने का फैसला तो पहले गेंद बाजी करेगी RCB की टीम, पहले बल्ले बाजी करेगी गुजरात की टीम तो चलिए देखना है यह मुकाबला किस प्रकार से आगे बढ़ता है तो चलिए फिलहाल अब देखना है कि टीम की कॉम्बिनेशन क्या नजर आती है दोनों ही टीमों में तो फिलहाल यहाँ पर सनेहराना से बातचित करती हुई अंजुम चोपडा और टॉस जीत लिया गया है गुजरात के द्वारा टॉस जीत करके गुजरात ने चुनी है बल्ले बाजी और दोनों ही टीमों दोस्तों हार करके यहाँ पर आ रही है देखना है क्या रहेगी टीम की कॉंबिनेशन थोड़ी देर पे प्लेइंग 11 भी हमारे सामने आने वाली है तो सभी मित्रों को मैं बता दूँ गुजरात जैंट्स और रोयल चैलेंजर्स बैंगलोर के बीच यह मुकाबला टॉस हो चुका है अभी अभी टॉस जीता है स्रेहराना ने गुजरात जैंट्स की कप्तान ने और टॉस जीत करके किया है पहले बल्ले बाजी करने का फैसला तो आज भी बीच मुनी टीम का हिस्सा नहीं है उनके अनुफस्तिती पे स्रेहराना है टीम की कप्तान तॉस जीतने के बाद स्रेहराना ने किया है पहले बल्ले बाजी करने का फैसला और इसी के साथ मुकाबल क्या कुछ होने वाला है अगर हम बात करें प्लेयर्स की कॉम्बिनेशन की तो गुजरात जैन्स की टीम थोड़ी देर पे आएगी बल्ले बाजी करने के लिए और जो टीम 11 हो सकती वो कुछ इस प्रकार से है सोफिया डंकली और मेगना करेंगी पारी के शुरुवात नंबर तीन पे ऐशली ही गार्डनर आएंगी और उसके बाद हमें दिखेंगी हरलीन देवल तो चलिए दोस्तों हाला कि जैसे ही जब मुकाबला शुरू होगा आपको तुरंत ही मैं आगा कर दूँगा बता दूँगा फिलहाल अभी अभी टॉस हुआ है टॉस जीत लिया है गुजरात जैंट्स ने और टॉस जीत करके किया है पहले बल्ले बाजी करने का फैसला तो चलि एक नज़र डालते हैं गुजरात जैंट्स की प्लेइंग 11 पे और दोस्तों यह मुकाबला ब्रिबॉन स्टेडियम मुंबई में खेला जा रहा है और कल हमने देखा था मुंबई पे थोड़ी बहुत बारिश हुई थी पर आज का मौसम बहुत ही साफ है और आज हम पूरे ही मुकाबले का लुथप होता हुआ देख पाएंगे तो चली दोस्तों टीम में आशली गाडनर के बाद हरलीन देवल बल्ले बाजी में आएंगी आगे हैं अनाबेल सदर्लेंड आगे हैं हेमलता आगे हैं शुश्मा वर्मास रहे राना तनुजा कुवर मांसी जोशी और किम गार्थ तो यह ग्यारे खिलाडी हैं जो कि हमें दिखेंगी आज गुजरात जाइंट्स की टीम में और वहीं अगर हम बात करें रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम में तो यहाँ पर आज शायद रिचा घोश नहीं खेल रही हैं तो आज गेंद बाजी की शुरुआत देखना है रेनुका सिंग ठाकूर मेंगान शुट किस परकार से करती है क्योंकि अगर देखा जाए तो रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम की गेंद बाजी काफी धीली रही है दोस्तों और देखा जाए तो उन्होंने अब तक बहुत ही कम विकेट्स मिला है अब तक रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम ले पाई है पहले मैच पे देली कैपिटल्स के दो खिलाडियों को और वहीं दूसरे मैच में सिर्फ एक मुंबे के खिलाडी को आउट करने में काम्याब रही थी रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम तो ऐसे मैं आज इनकी गेंद बाजी देखना है किस प्रकार से रहने वाली है एक से बढ़कर एक स्टार है आर्सीबी के डेंग 11 पे आप देख पारें मेगान शूट है रेनुका ठाकूर है प्रीती बोस है श्रेयांका पाटिल भी गेंद बाजी करती है कनिका अहुजा है तो एक से बढ़कर एलिस पेरी है तो एक से बढ़कर एक खिलाडी तो जरूर है सूपर स्टार से भरी हुई टीम तो जरूर है पर गेंद बाजी काफी ज़्यादा धीली नजर आई है आर्सीबी की और वहीं अगर हम गुजराद की भी बात करें तो उनके लिए भी यह टूर्णामेंट कुछ खास अब तक नहीं रहा है दोस्तों देखना है गुजराद जाइन्स की टीम भी किस प्रकार से करती है और उनकी जो में खिलाडी है उनकी जो कप्तान है बेतमुनी आज का भी नहीं खेल पाएगी बेतमुनी एक बेहतरीन कप्तान है और विकेट के पीछे खेल को बहुत ही अच्छे तरीके से बढ़ती है दोस्तों के इंदबाजों का वह बहुत ही शांदार तरीके से इस्तमाल करना जानती है अफसोस की बात आज के मुकाबले पे भी वह टीम का हिस नहीं है और आज भी इसने राना ही कपतानी करती भी नजराएंगी गुजरात जाइंट्स की चली दोस्तों प्लेइंग 11 पे एक बार फिट से चर्चा करेंगी उससे पहले मैं बता दूँ इस वेन्यू के बारे में तो यहाँ पर अगर पेस वर्सेस स्पिन की बात की जाए तो बराबरी का मुकाबला चल रहा है 50 प्रतिशत यहाँ पर अब तक विकेट पेस तो 50 प्र चांसे की बारिश होगी और हुमिरेटी थोड़ी जादा है उनसर प्रतिशत की है पॉइंट स्टेबल पे नजर डालते दोस्तों तो मुंबई इंडियन्स अपने दो मुकाबले को जीतने के बाद नंबर एक पोजिशन पे हैं वहीं नंबर टू पे देली कैपिटल्स है ज जीत पाने में काम्याब हो पाती है तो चलिए दोस्तों बहुत इसांदार मुकाबला होगा और विरिंग पर्संटेज की बात करें तो 51 प्रतिशत यह चांस है कि आज का मुकाबला आरसीवी की टीम वहीं उन्चा स्ट्र चांस है की आज का मुकाबला गुजरात जाइंट् और यहां पर एवरेज फर्स्ट इनिंग का स्कोर 189 का है तो देखना है आज पहले बल्लेबाजी करती हुए गुजरात जाइंट्स की खिलाली का क्या प्रदर्शन रहने वाला है तो चली तोस्तों बहुत ही शांदार यह मुकाबला होने वाला है जित्ते भी मित्र जुल्ड इन के साथ नमबर 3 पे पूनम खेमनार आएंगी वहीं आगे है एलिस पेरी हैदर नाइट रिचा घोष टीम का हिस्सा है करीका अहुजा है श्रियांका पाटिल है मेगान शूट है रेनुका सिंग ठाकुन है और प्रीती बोस है और वहीं अगर हम बात करें गुजरात दिख सकती ही आगे है एनाबिल सदरलेंड सुष्मा वर्मा है एशली गाडनर और यहां पे दयालन हेमलता भी टीम का हिस्सा है स्नेह राणा है जो की कप्तानी कर रहीं आगी है तनुजा कमर किम गार्त और मांसी जोशी है दोस्तों तो यह है ग्यारक खिलानियों की सूची दोनों ही टीमों की बहुत ही मजाएगा दोस्तों सभी मित्रों से आग रहे है वीडियो को जरूर लाइक करें अगर आपने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजेगा अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो और पिंड कॉमेंट पे आपको ट्रेडेक्स एप का लिंक मिल गया होगा तो जल्ली से जाए और डाउनलोड कर लिजे ट्रेडेक्स एप को और जब आप रजिस्टर करेंगे तो वहाँ पर आप कोड डालिएगा गेट 20 ताकि आपको 20 रुपे का स्टैंड साइन अप बोनस भी मिल जाए तो आप कौनसे टीम को सपोर्ट करें दोस्तों चैट पे बताते रहिएगा बहुत ही शांदार मुकाबला है जो कि थोड़ी देर में अब शुरू होने वाला है और मैं जल्ली से आपको एक टीम अपन बैं दुँगा और अब तक देखा जा तो हमारी जो पिछली दो टीम है, बत एक टीम देता हूँ और उस टीम की जो कफतान को हमने बनाया है, दोनुँ ही मैचेस की कल वाली भी और परसों वाली तो उसमें हमारी कफतान को सबसे ज़ादा अंक मिले हैं दोस्तों, तो कफता तो चली तब तक एक टीम बना करके अपने टेलिग्राम पे डाल देता हूँ गुजराद जैंट्स और रोयल चैलेंजर्स बैंगलोर के बीच यह मुकाबला टॉस हो चुका है अभी अभी टॉस जीता है स्रिहराना ने गुजराद जैंट्स की कप्तान ने और टॉस जीत करके किया है पहले बल्ले बाजी करने का फैसला तो आज भी बीथ मोनी टीम का हिस उनके अनुफस्टिती पे स्रेहराना है टीम की कपतान। करने के लिए और जो टीम 11 हो सकती वो कुछ इस प्रकार से है सोफिया डंकली और मेगना करेंगी पारी के शुरुवात नंबर तीन पे ऐशली ही गार्डनर आएंगी और उसके बाद हमें दिखेंगी हरलीन देवल तो चलिए दोस्तों हाला कि जैसे ही जब मुकाबला शुरू होगा आपको तुरंथ ही मैं आगा कर दूँगा बता दूँगा फिलहाल अभी अभी टॉस हुआ है टॉस जीत लिया है गुजरात जैंट्स ने और टॉस जीत करके किया है पहले बल्ले बाजी करने का फैसला तो चलि एक नजट डालते हैं गुजरात जैंट्स की प्लेइं हुआ देख पाएंगे तो चली दोस्तों टीम में ऐशली गाडनर के बाद हरलीन देवल बल्ले बाजी में आएंगी आगे हैं अनाबेल सदर्लेंड आगे हैं हेमलता आगे हैं शुश्मा वर्मा स्रहराना तनुजा कुमर मांसी जोशी और किम गार्थ तो यह 11 खिलाड़ी ह जो कि हमें दिखेंगी आज गुजरात जाइंट्स की टीम में और वहीं अगर हम बात करें रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम में तो यहाँ पर आज शायद रिचा घोश नहीं खेल रही हैं ऐसा बताये जा रहा है पर मैं इसकी पुष्टी थोड़ी देर में करने वाल जा श्रियांका पाटेल प्रिती बोस रेनुका सिंग ठाकूर और मेगान शूट तो आज गेंदबाजी की शुरुवात देखना है रेनुका सिंग ठाकूर मेगान शूट किस परकार से करती है को कि अगर देखा जाये तो रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम की गेंदब पहले पर रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम लेपाई है, पहले मैच पे डेली कंड़ी कापिटल कलकूर के इक पर काम्याब रही थी। प्रीती बोस है, श्रेयांका पाटिल भी गेंदबाजी करती है, कनिका अहुजा है, तो एक से बढ़कर एलिस पेरी है, तो एक से बढ़कर एक खिलाडी तो जरूर है, सूपर स्टार्स से भरी हुई टीम तो जरूर है, पर गेंदबाजी काफी ज़्यादा भीली नजर आई ह RCB की और वहीं अगर हम गुजरात की भी बात करें तो उनके लिए भी यह टूर्णामेंट कुछ खास अब तक नहीं रहा है दोस्तों देखना है गुजरात जायन्स की टीम भी किस प्रकार से करती है और उनकी जो में खिलाली है उनकी जो कप्तान है बेथमुनी आज कभी मुक के मुकाबले पे भी वह टीम का हिस्सा नहीं है और आज भी इसने हराना ही कप्तानी करती भी नजराएंगी गुजरात जायन्स की तो चली दोस्तों प्लेइंग 11 पे एक बार फिट से चर्चा करेंगी उससे पहले मैं बता दूँ इस वेन्यू के बारे में तो यहाँ पर अ और आज सम की बात करें तो ब्रेबॉन स्टेडियम मुंबई में 29 डिगरी सेंटीगरेट का फिलहाल तापमान है एक परसेंट मात्र चांसे की बारिश होगी और हुमिरेटी थोड़ी जादा है उनसर प्रतिशत की है पॉइंट स्टेबल पे नजर डालते हैं दोस्तों तो मुंबई इंडियन्स अपने दो मुकाबले को जीतने के बाद नमबर एक पोजिशन पे हैं वहीं नमबर टू पे देली कैपिटल्स है जिन्होंने अपने दोन ही मुकाबले जीते हैं यूपी वारियर्स को एक मुकाबले पे हार और एक पे जीत मिली है और वह नमबर तीन पे है और बॉटम चार्ट पे आपको रोयल चालेंजर से बैंगलोर और गुजरात जाइंट्स नजर आ रही है देख रहा है आज कौन से टीम यहाँ पर अपना पहला मुकाबला जीत पाने में कामजाब हो पाती है तो चलिए दोस्तों बहुत ही शांदार मुकाबला होगा अगर विरिंग पर संटीज की बात करें तो तो 51 प्रतिशत यहाँ Čंस है की आज आज का मुकाबला गुजरात जाइंट्स की टीम जीतेगी पिछ देखा जा तो बैनेंस्ट है और यहाँ पे एवरेज फस्ट इनिंग का स्कोर 189 का है तो देखना है आज पहले बल्लेबाजी करती हुए गुजरात जाइंट्स की खिलाली का क्या पुरदशन रहने वाला है त सभी मित्रों से मैं आगर करूँगा कि वीडियो को ज़रूर लाइक करें तो फटाफट एक नजर डालते हैं कौन-कौनसी ग्यारक खिलाली आपको नजर आएंगी आर सीबी की टीम, रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोरू की टीम में इस प्रिती मांधना करेंगी पारी की शुरुवात सोफी डिवाइन के साथ नमबर तीन पे पूनम खेमनार आएंगी वहीं आगे हैं एलिस पेरी, हैदर नाइट, रिचा घोष टीम का हिस्सा है, करीका अहुजा है, श्रियांका पाटिल है, मेगान शूट है, रेनुका सिंग ठाकुर है और प्रीती बोस है और वहीं अगर हम बात करें गुजरात जाइंट्स की प्लेइंग 11 की, तो गुजरात जाइंट्स की प्लेइंग 11 कुछ इस प्रिकार से आपको दिखने को मिलने वाली है अब मेगना करेंगी पारी के शुरुवात सोफिया डंकली के साथ, नमबर तीन पे आपको हरलीन देवल दिख सकती ही आगे है, इनाबिल सदरलेंड, सुश्मा वर्मा है, एशली गाडनर और यहाँ पे दयालन हेमलता भी टीम का हिस्सा है, स्नेह राणा है जो की कप्तानी क अगर आपने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजेगा अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो और वहीं पिंड कॉमेंट पे आपको ट्रेडेक्स एप का लिंक मिल गया होगा तो जल्ली से जाए और डाउनलोड कर लिजे टेडेक्स एप को और जब आप रजिस्टर करेंगे तो वहाँ पर आप कोड डालिएगा गेट 20 ताकि आपको 20 रुपे का स्टैंट साइन अप बोनस भी मिल जाए गुजराद चैंट्स और रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के बीच यह मुकाबला टॉस हो चुका है अभी अभी टॉस जी तो चली फिलहाल हम देख पारे हमारे साथ कई सारे नए मितर जोड़ रहे हमारे साथ विश्णोई साह भी जोड़ चुके हैं शरवन विश्णोई जी आपका स्वागत है शैलेंदर सिंग मुंडा जी चुड़ चुके हैं और उनका कहना की आरसी भी यह मुकाबला जीतेगी और इस जगह पे देखूं तो अभी अभी लकपा गायकवाट जी ने हमें सब्सक्राइब किया बहुत-बहुत धन्यवाद आपका और साथी जतिन च दोस्तों का दिल से धन्यवाद हैं हमारे साथ विशाल जी है मुस्ताख खान है संतोष कुमार पांडे हैं सबका बहुत-बहुत शुक्रिया जुडने के लिए ऐसके पांडे जी जुड़ चुके हैं चली सब लोग सबसे पहले वीडियो को जरूर लाइक करते दोस्तों अपना प्यार दें लाइक करें चैनल को जरूर सबस्क्राइब किजीगा लोकेंदर सिंग भी जुड़ते हुए नजर आ रहे हैं आपका भी धन्यवाद तो बहुत ही शांदार यह मुकाबला दो हारी वी टीम है यहाँ पे दोनों ही मुकाबलों पे हार के आ रही है और आज भी बीथ मुनी टीम का हिस्सा नहीं है उनके अनुफस्तिती पे स्रहराना है टीम की कपतान तो जीतने के बाद स्रहराना ने किया है पहले बल्ले बाजी करने का फैसला और इसी के साथ मुकाबले की शुरुवात अपसे थोड़ी ही देर में होने वाली है और अब गुजरात जैंट्स की टीम थोड़ी देर पे आएगी बल्ले बाजी करने के लिए और जो टीम 11 हो सकती वो कुछ इस प्रकार से हैं सोफिया डंकली और मेगना करेंगी पारी के शुरुआत नमबर तीन पे ऐशली ही गार्डनर आएंगी और उसके बाद हमें दिखेंगी हरली तो चली दोस्तों हाला कि जैसे ही यह मुकाबला शुरू होगा आपको तुरंत ही मैं आगाह कर दूंगा बता दूंगा फिलहाल अभी अभी टॉस हुआ है टॉस जीत लिया है गुजरात जैंट्स ने और टॉस जीत करके किया है पहले बल्ले बाजी करने का फैसला तो चली एक नजर डालते हैं गुजरात जैंट्स की प्लेइंग 11 पे और दोस्तों यह मुकाबला ब्रिबॉन स्टेडियम मुंबई में खेला जा रहा है और कल हमने देखा था मुंबई पे थोड़ी बहुत बारिश हुई थी पर आज का मौसम बहुत ही साफ है और आज हम पूरे ही मुकाबले का लुट्फ होता हुआ देख पाएंगे तो चली दोस्तों टीम में ऐशली गाड़नर के बाद हरलीन देवल बल्ले बाजी में आएंगी आगे हैं अनाबेल सदर्लेंड आगे हैं हेमलता आगे हैं शुश्मा वर्मास रहे राना कनुजा कुमर मांसी जोशी और क लिमगार्थ तो यह 11 खिलाड़ी हैं जो कि हमें दिखेंगी आज गुजरात जाइंट्स की टीम में और वहीं आगर हम बात करें रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम में तो यहाँ पर आज शायद रिचा घोश नहीं खेल रही हैं ऐसा बताया जा रहा है पर मैं इसकी प पेरी, हेदर नाइट, दिशा कसाथ, कनिका अहुजा, शर्यांका पाटेल, पृती बोस, रेनुका सिंग ठाकूर और मेगान शूट तो आज गेंदबाजी की शुरुवात देखना है रेनुका सिंग ठाकूर मेगान शूट किस परकार से करती है तो कि अगर देखा जाये त तो उन्होंने अब तक बहुत ही कम विकेट्स मिला है अब तक रोयल चैलेंजर्स बैंगलोर को अब तक कुल तीन विकेट्स ही दो मुकाबले पे रोयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम ले पाई है पहले मैच पे देली कैपिटल्स के दो खिलाडियों को और वहीं दूसरे मैच में सिर्फ एक मुंबे के खिलाडी को आउट करने में काम्याब रही थी रोयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम तो ऐसे मैं आज इनके गेंदबाजी देखना है किस प्रकार से रहने वाली है एक से बढ़कर एक स्टार है रसीबी के डेंग 11 पे आप देख पार है मेगान शूट है रेनुका ठाकूर है प्रीती बोस है श्रेयांका पाटिल भी गेंदबाजी करती है कनीका अहुजा है तो एक से बढ़कर एलिस पेरी है तो एक से बढ़कर एक खिलाडी तो जरूर है सूपर स्टार से भरी हुई टीम तो जरूर है पर गेंदबाजी काफी ज़ादा भीली नजर आई है RCB की और वहीं अगर हम गुजराद की भी बात करें तो उनके लिए भी यह टूर्णामेंट कुछ खास अब तक नहीं रहा है दोस्तों देखना है गुजराद जाइन्स की टीम भी किस प्रकार से करती है और उनकी जो में खिलाली है उनकी जो कप्तान है बेथमुनी आज का भी मुकाबला नहीं खेल पाएगी बेथमुनी एक बेहतरीन कप्तान है और विकेट के पीछे खेल को बहुत ही अच्छे तरीके से बढ़ती है दोस्तों गेंदबाजों का वह बहुत ही शांदार तरीके से इस्तमाल करना जानती है अफसोस की बात आज के मुकाबले पे भी वह टीम का हिस्सा नहीं है और आज भी इसने राना ही कप्तानी करती भी नजराएंगी गुजरात जाइंट्स की तो चली दोस्तों प्लेइंग 11 पे एक बार फिट से चर्चा करेंगी जित्ते विबित्र जुल्ड उनका बहुत-बहुत धन्यवाद राजपाहन भाई जुल चुके हैं हमारे साथ लकपपा गायकवाट जी जुल चुल चुके हैं उंकार यादव हैं शौकत अली हैं लोकेंद्र सिंग हैं विशाल हैं फैजल सहाब हैं सबका धन्यवाद जीरों ने अपना समय निकाल है दोस्तों तो चलिए पी अन वेभव फैक्ट भाई अभी आर्सीवी को सपोर्ट करते भी नजर आ रहे हैं आप कौन से टीम को सपोर्ट कर रहे हैं चैट पे बताते रहीगा तो चलिए अब चर्चा करते हैं गुजरात जाइट्स की प्लेइंग 11 पे और आज गुजरात की कप्तान स्रेहराना है दोस्तों तो पहले मैं बता दूँ इस वेन्यू के बारे में तो यहाँ पर अगर पेस वर्सेस स्पिन की बात की जाए पचास प्रतिशत यहाँ पर अब तक विकेट पेस तो पचास प्रतिशत स्पिन गेंदबाजों ने विकेट लिया है तो देखा जाए तो दोनों ही गेंदबाजों को बराबर मदद मिलती है और अगर मौसम की बात करें तो ब्रेबॉन स्टेडियम मोंबई में 29 डिगरी सेंटीगरेट का फिलहाल तापमान है एक परसेंट मातर चांसे की बारिश होगी और हुमिरेटी थोड़ी जादा है उनसर प्रतिशत की है पॉइंट स्टेबल पे नजर डालते हैं दोस्तों तो मुंबई इंडियन्स अपने दो मुकाबले को जीतने के बाद नमबर एक पोजिशन पे हैं वहीं नमबर टू पे देली कैपिटल से जिन्होंने अपने दोन ही मुकाबले जीते हैं यूपी वारियर्स को एक मुकाबले पे हार और एक पे जीत मिली है और वह नमबर तीन पे है और बॉटम चार्ट पे आपको रोयल चालेंजर से बैंगलोर और गुजरात जाइंट्स नजर आ रही है देखना है आज कौन से टीम यहाँ पर अपना पहला मुकाबला जीत पाने में काम्याब हो पाती है तो चलिए दोस्तों बहुत ही शानदार मुकाबला होगा और विनिंग परसंटेज की बात करें तो 51 प्रतिशत चांस है कि आज का मुकाबला RCB की टीम वही 49 प्रतिशत चांस है कि आज का मुकाबला गुजरात जाइंट्स की टीम जीतेगी पिछ देखा जा तो बैलेंस्ट है और यहाँ पर एवरेज फर्स्ट इनिंग का स्कोर 189 का है तो फटाफट एक नजर डालते हैं कौन-कौन सी ग्यारक खिराली आपको नजर आएंगी RCB की टीम रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोरू की टीम में इस्मृती मांधना करेंगी पारी की शुरुवात सोफी डिवाइन के साथ नंबर तीन पे पूनम खेमनार आएंगी वहीं आगे हैं एलिस पेरी, हैदर नाइट, रिचा घोष टीम का हिस्सा है करीका अहुजा है, श्रियांका पाटिल है, मेगान शूट है, रेनुका सिंग ठाकुन है और प्रीती बोस है और वहीं अगर हम बात करें गुजरात जाइंट्स की प्लेंग 11 की तो गुजरात जाइंट्स की प्लेंग 11 कुछ इस प्रिकार से आपको दिखने को मिलने वाली है अब मेगना करेंगी पारी की शुरुवात सोफिया डंकली के साथ नमबर तीन पे आपको हरलीन देवल दिख सकती ही आगे है अबिल सदर्लेंड सुष्मा वर्मा है एशली गाडनर और यहाँ पे दयालन हेमलता भी टीम का हिस्सा है स्नेह राणा है जो की कप्तानी कर रहीं आगी है तनुजा कमर किम गार्थ और मांसी जोशी है दोस्तों तो यह है 11 खिलानियों की सूची दोनों ही टीमों की जल्ली से जाए और डाउनलोड कर लिजे टेडेक्स एप को और जब आप रजिस्टर करेंगे तो वहाँ पर आप कोट डालिएगा गेट 20 ताकि आपको 20 रुपे का स्टैंट साइन अप बोनस भी मिल जाए गुजराद जैंट्स और रोयल चैलेंजर्स बैंगलोर के बीच यह मुकाबला टॉस हो चुका है अभी अभी टॉस जीता है स्रिहराना ने गुजराद जैंट्स की कप्तान ने और टॉस जीत करके किया है पहले बल्ले बाजी करने का फैसला तो आज भी बीच मुनी टीम का हिस्सा नहीं है उनके अनुफस्तिती पे स्रिहराना है टीम की कप्तान तॉस जीतने के बाद स्रिहराना ने किया है पहले बल्ले बाजी करने का फैसला और इसी के साथ मुकाबले की शुरुआत अपसे थोड़ी ही देर में होने वाली है और अब देखना है दिल्चस्प होने वाला है क्या रहेगी दोनों ही टीमों की कॉम्बिनेशन क्योंकि दोनों ही अपने पहले दो मुकाबलों को हारती हुई आई है तो चलिए देखना है क्या कुछ होने वाला है अगर हम बात करें प्लेयर्स की कॉम्बिनेशन की तो गुजरात जैन्स की टीम थोड़ी देर पे आएगी बल्ले बाजी करने के लिए और जो टीम 11 हो सकती वो कुछ इस प्रकार से है सोफिया डंकली और मेगना करेंगी पारी के शुरुवात नमबर 3 पे ऐशली ही गार्डनर आएंगी और उसके बाद हमें दिखेंगी हरलीन देवल तो चली दोस्तों हाला कि जैसे ही जब मुकाबला शुरू होगा आपको तुरंथ ही मैं आगाह कर दूँगा बता दूँगा तो चली दोस्तों इस बीच कई सारे बित्र लगातार जुड रहे हैं हमारे साथ शैडो भाई भी जुड चुके हैं शौकत अली जुड चुके हैं और यह लीजे दोनों ही अंपाइर अब मैदान की तरफ आते हुए नजर आ रहे हैं थोड़ी ही देर पे अब होगी पारी की शुरुवात तो चलिए बहुत ही शानदार मुकाबल अब से थोड़ी ही देर पे हम लोग देखने वाला है तो गुजराथ जाइंट्स विमन बनाम आर सीबी की टीम और पहले बल्ले बाजी करेगी गुजराथ गेंद बाजी पहमें दिखने वाली है रोयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम जित्ते भी मित्र लगातार जुल रहे हैं सबसे पहले करना है आपको विडियो को लाइक 99 लोगों ने विडियो को लाइक कर दिया है क्या बाद दोस्तों बहुत ही करीब है हम लोग अब 100 लाइक से एक ही लाइक दूर है दोस्तों और लाइक मित्र आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे तो चलिए गुजराथ की बल्ले बाजी बैंगलोर की गेंद बाजी और शुरू करते हैं लाइक के साथ दोस्तों और इसे के साथ 100 से जादा मित्रों ने विडियो को लाइक कर दिया है तो बजाई जाए आपकी पसंदीदा धुन बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी मित्रों का लगातार अपना प्यार देने के लिए इस विडियो को तो सभी खिलाली अब मैदान की तरफ आते हुई दिख रही हैं दोस्तों बहुत इजवर्दस्त मकाबला अब देखना है अपना पहला जीत कौन से टीम को आज मिलने वाला है आज जीतेगी गुजरात की टीम या फिर बैंगलोर की टीम कई सारे मित्रों ने कहा है कि वो बैंगलोर को आज सपोर्ट कर रहे हैं देखना है क्या कुछ होता है तो चलिए दोस्तों पहला ओवर देखना है किसे दिया जाता है शायद रेनुका सिंग ठाकूर ही करती भी नजराएंगी आज का पहला ओवर लगातार वीडियो को अपना प्यार देन लाइक देते रहे है अब तक 114 लोगों ने वे 115 लोगों ने वीडियो को लाइक कर दिया है और अगला टार्गेट हम लोग 250 लाइक्स का रखने वाले है 250 लाइक्स होते ही आपकी पसंद दीदा धुन भी बजाई जाएगी और आपको शाउट आउट भी दिया जाएगा चली इस बीच हम देख पा रहे हैं मेगना और डंकली आ चुकी हैं दोस्तों तो दोनों ही सलामी बल्लेबाज मेगना और डंकली मैदान की तरफ आती भी दिख रही है थोड़ी देर में अब मुकाबले की शुरुवात होने वाली है तो जित्ते भी मित्र जुल रहे हैं मित्र जाइंस और रोयल चैलेंजर बेलोर की बीच यह मुकाबला टॉस हो चुका है अभी अभी टॉस जीता है स्रेहराना ने गुझरात जैंट्स की कपतान और उस्रेहराना ने टॉस जीत करके किया है पहले केंद बाजी करने का फैसला और चलिए अब शुरुव करते हैं मुकाबले को तो इस बीच हम देख पा रहे हैं कि मेगान शूट को गेंद थमाई गई है तो पहला और मेगान शूट करती भी नजर आने वाली है तो इस वक्त की बड़ी खबर खेल की शुरुवात हो चुकी है मेगना और डंकली कर रही है पारी की शुरुवात और गेंद बाची मेगान शूट को थमाई गई है तो चली इस वक्त हम देख पा रहे हैं डाउन डाउन चालू हो चुका है और गेंद बाजी लेकर के मेगान शूट आ रही है चली से स्कोर कार्ड भी अपडेट हो जागा दोस्तों इसी बीच ओवर की पहली गेंद लेकर के आती हुए मेगान शूट पहली गेंद ऑप्स्टम के बाहर की इस गेंद को खेला है एक्स्ट्रक कवर के दिशापे फिल्डर वहाँ पे मौजूद है और ऐसे में कोई रन लेने का मौका नहीं बन लिबाज के पास तो बहुत ही जबरदस्ती अब मुकाबला हम देखने वाले हैं दोस्तों पिलहाल हम देख पा रहे हैं मेघना और डंकली पारी के शुरुवात करती भी नजर आ रही है तबी में तो उसे मैं आगरह करना चाहूँगा कि आप लोग अपना प्यार देते रहे हैं वीडियो को लाइक करते रहे हमारे जो अगला टार्गेट है वाद दोस्तों पचास लाइक्स का है मेघना डंकली कर रही है पारी के शुरुवात मेघन शूट की दूसरी गेंद ओवर दिविकेट्स और इस गेंद पर भी कोई रद नहीं आता हुआ तो काफी समल करके इस वक्त बल्ले बाजी चल रही है गुजरात जायंट्स की पोशिश करेगी कि पहले बल्ले बाजी करते हुए कम से कम 180 के आसपास रन जरूर जोडे जाए मेघन शूट अपनी अगली गेंद के साथ स्ट्राइक पर हैंगी मेघना मेघन शूट से पहला ओवर करा रही है स्मृती मांधना और देखा जाए तो आरसीवी की जो गेंद बाजी है वह कुछ खास नहीं रही है पिछले कुछ दिनों में और हमने देखा था कि यहीं दो मुकाबलों पे बस तीन ही बल्ले बाजो को आउट कर पाने में काम्याब हुई है आरसीवी की गेंद बाज काफी तेजगती के साथ गेंद बाजी करती है और ये लिचे अगली गेंद पर बीट हो गई है अंदर आतु ही गेंद स्विंग होती हुई है सीधा विकेट कीपर के पास कोई रन लेने का मौका नहीं इस वक्त बल्ले बाज के पास एस मेगना ने अब तक चार गेंदों का सामना किया है और अब तक खाता नहीं खोल पाई है वह अपनी पाँचवी गेंद लेकर के आती हुई मेगान शूट सामने है दाए हाथ की बलेबाज मेगना अगली गेंद आज भी गेंद और ये लिजे इस गेंद पे भी कोई रन नहीं तो लकातार परिशान करती आ रही है मेगान शूट मेगना को कोई रन लेने का मौका नहीं भी मिल पा रहा है दाए हाथ की बलेबाज मेगना सामने है दाए हाथ की गेंद बाज मेगना अगली गेंद लेकर के आती हुई और ये लिजे इस गेंद को खेला है पॉइंट के दिशा पे एक बार फिट से वहाँ पे फिल्डर मौजूद मैडन ओवर आ गया है दोस्तों तो लगातार परेशान होती हुई देखी मेगना और ऐसे में बहुत ही जबरदस्त गेंद बाज सवाई सिंग है चैडो भाई फारुक भाई तो जोड़े ही हुए है 145 लोग अब तक वीडियो को लाइक किया है तो और 105 लोग अगर लाइक कर दें तो हम लोग 200 लाइक तक पहुंच सकते हैं तो चलिए अब दूसरे ओर की होगी शुरुआत रेनुका सिंग ठाकूर कर सकत हैं दूसरा ओर तो चलिए अब दूसरे ओर के साथ आ रही है आर्सीजी की गेंदबाज जो की यहां पर एलिस पेरी को दिया जा रहा है गेंद तो इस खेल में थोड़ी बहुत बदलाव देखने को मिल रही है वैसे तो हम रेनुका सिंग ठाकूर को देखते हैं नई बाजी हो चाहिए वो फिल्डिंग हो सब में अवल ओर दिविकेट से आती ही एलिस पेरी आमने हैं बले बाज डंक ली ओर दिविकेट से तेज गेंद बाज एलिस पेरी अपना पहला गेंद करती हुई अच्छी गेंद आपस्टम के बाहर की इस गेंद को खेला है कवर के दिशा पे वहाँ पे खड़ी फिल्डर ने आसानी के साथ इस गेंद को रोका कोई रन नहीं मिलता हुआ एक दसमलव एक वर बीद जाने के बाद गुजरात का स्कोर है शुन्य बिना किस विकेट के नुकसान पे वर की दूसरी गेंद करती ही एलिस पेरी स्ट्राइक परहेंगी डंकली अब तक साथ गेंदों पे खाता नहीं खुला है गुजरात का बीद मुनी की अनुपस्थिती पे पारी की शुरुवात मेगना और डंकली करती ही नजर आई है इसी बीच अगली गेंद के साथ आती ही एलिस पेरी इस बार ओपस्टम की लाइन पे गेंद को रखा है कि दे बल्ले से एक बार फिट से डिफेंसिव शॉट आता हुआ डंकली का तो बहुत ही हद तक समल करके बल्ले बाजी की जारी है काफी ज़्यादा सुरक्षा पूर्ण बल्ले बाजी देखने को मिल रही है पर दोस्तों यह T20 का मुकाबला है आप आठ गेंद वो भी शु बना है पेरी की गेंद और पहली ही बार में स्कूप शॉट लगता हुआ नजर आया है तो पहला रन स्कूप शॉट में आता हुआ नजर आया गेंद को फाइल ले के दिशा पे खेला है डंकली ने मिलेगा चार रन तो सोफिया डंकली ने बहुत शानदार चौका जड़ा है स्कूप शॉट और गेंद गई है फाइल ले के दिशा पे चार रन के लिए अंत तक गेंद को उन्होंने देखा और एन मौके पे बल्ला अड़ा दिया एक दसमल वो तीन ओवर के बाद गुजरात का स्कूर हो गया है अब चार रन का बिना किसी विकेट के नुकसान पे अगली गेंद पेरी की चौथी गेंद होगी सामने है डंकली और ये लिचे अगली गेंद पे एक और प्रहार आता हुआ नजर आ रहा है एलिस पेरी की गेंद ओहो जी रही यहाँ पर चौखा पिछली गेंद का हमने अभी रीपले पर देख लिया पर अभी चौखा नहीं आया अब तक चार गेंद ही डाले के हैं और चार गेंदों प हाँ पे थोड़ी बहुत चूख हो गई ये स्कोर कार्ट से अभी तक इसकोर चार रन है दोस्तों एक दस्मालव चार ओवर के बाद गुजराद जाइंट्स का स्कोर चार रन है इसे बीच अगली गेन और इस गेन पे सिंगल मिलेगा गुजराद जाइंट्स का स्कोर है पाँच रन का बिना किस विकेट के नुकसान पे अगली गेन लेकर के आती भी एलिस पेरी स्ट्राइक पे रहेंगी मेगना तो यह है वुवन्स प्रीमियर लीग का छठा मुकाबला अगली गेन के साथ ओर दी विकेट से आती भी एलिस पेरी शॉर्ट पेस डेलिवरी और इस गेन को जाने दिया रिचागोश की तरफ विकेट कीपर की तरफ कोई रण नहीं आता हुआ तो बहुत ही अच्छी गेंद बाजी आती ही लगातार एलिस पेरी की तरफ से एक दस मलव पांच ओर बिच जाने के बाद गुजरात का स्कोर है पांच रण का बिना किसी विकेट के नुकसान पे एलिस पेरी ने अब तक पांच गेंदों पे पांच रण दिये हैं करींगी अपना आखरी गेंद और हम देख पारे हैं सदर्लेंड भी पैड़ अप करके तैयार हैं हो सकता है अगली बल्लेबाज सदर्लेंड हो सकती है दोवर दिविकेट से आती ही एलिस पेरी और एलिजा आखरी गेंद पे एक और प्रहार मेगना ने इस गेंद को खेला है थर्ड मैन के दिशा पेहाले की गेंद अच्छी थी और बाहरी किनारा लगा है दोस्तों गेंद गई है चार रण के लिए दो वर बीद जाने के बाद गुजरात का स्कोर है नौरन का बिना किसी विकेट के नुकसान पे विक्रम यादव हमारे साथ जुल चुके हैं सभी मिद्रों का बहुत बहुत धन्यवाद लगातार बने रहने के लिए तो आप कौन सी टीम को सपोर्ट कर रहे हैं दोस्तों जरूर चैट पे बताईएगा हमारे साथ आदित्य मिश्रा भी जुल चुके हैं तो आदित्य मिश्रा कह रहे हैं कि RCB के सपोर्टर आज काफी खुश हैं और शैडो भाई आज RCB को सपोर्ट कर रहे हैं तो चलिए अब शैलेंद्र सिंग मुन्दा भी RCB को ही सपोर्ट करते हुए नजरा रहे हैं क्या बात है दोस्तों तो गुजरात से जादा RCB के समर्थक हमें दिख रहे हैं चैट पे शौकत अली भी RCB को सपोर्ट कर रहे हैं कलेंद्र सिंग मुन्दा भी RCB को सपोर्ट कर रहे हैं और बाकी लोगों की क्या रहा है आप लोग भी बताईएगा फयाज भाई भी RCB इस्टाइलिस शंकर जी जूड़ चुके हैं वेलकम शंकर सहब आपका स्वागत हमारे चैनल पे सवाई सिंग जूड़े हैं टॉप म्यूजिक जूड़े हैं हमारे साथ एफफ अजीत भी जूड़ चुके हैं और लाइक्स की बात करें तो 170 लाइक मिल चका और ये लिजे इसे बीचा मेगा अन्शूट की पहली गेन पे चौका तो तीसरे ओवर की पहली गेन पे चौका पड़ गया है तो अच्छी बल्ले बाजी देखने को मिल रही है दोनों ही सलामी बल्ले बाजों की तरफ से पहले ओवर पे कोई रन नहीं आया पर उसके बाद बढ़ियां कमबैक होता हुआ नजर आ रहा है अगली गेन के साथ मेगान शूट इस बार आपस्टम के काफी बाहर गेन एक बार फिट से इस गेन को खेल दिया बहुत शांदार तरीके से एक और चौके के लिए दो गेन्दों पे लगातार दो चौके आचुके हैं इस ओवर पे दोदस मलव दो वरो के बाद गुजरात जाइंट्स विमन का स्कोर अब 17 रनका है बिना किसी विकेट के नुकसान पे एगान शूट पहलो और मैडन देने के बाद पहली दो गेन्दों पे चौका लग गया है अब देखना है तीसरी गेन्द पे क्या होता है तो यहाँ पे नदाफ साहब कर रहेगी आर सीवी सबर कप मारेगा पर अभी तो काफी मुश्किल में लगरी टीम अगली गेन्द इस गेन्द को सीधे बल्ले से खेल दिया लॉंगान के भी शापे पर डीप फिल्डर मौजूद है डिवाई ने इस गेन्द को पकड़ा है और एक रन मिल पाएगा डंकली को और अब स्ट्राइक पे मेगना आती हुई दो दस्मलव तीन ओवर बीच चुके हैं और गुजरात का स्कोर है अठारह रन का बिना किसी विकेट के नुकसान पे ओवर की चौती गेन्द होगी मेगान शूट की स्ट्राइक पे रहेंगी मेगना इससे पहले एलिस पेरी को काफी रन पड़े पिछले ओवर पे और अब देखना है यह ओवर पे क्या कुछ होता अगली गेन इस गेन को खेल दिया एक्स्ट्रा कवर के दिशा पे और लग रहा है एक और चौका आएगा मिड़ो आफ का फिल्डर इस गेन को पकड़ने में नाकाम्याब इस ओवर का तीसरा चौका आता हुआ तो दस मलव चार ओवर बीच जाने के बाद अब गुजरात का स्कोर हो चुका है बाइस रन का रन गती आट दस मलव दो पाँच की चल रही है तो चलिए कई सारे मित्र यहाँ पर जुड़ते हुए नजर आ रहे है और की पाचवी गेन के साथ आती भी मेगान शूर्ट स्ट्राइक पे रहेंगी मेगना अगली गेन इस गेन को सीधे बल्ले से खेल दिया है एक्स्ट्रा कवर के दिशापे वहाँ पे ख़ली फिल्डर ने इस गेन को पकड़ा है ऐसे में रन नहीं मिलता हुआ मेगना को मेगना ने अब तक 10 गेंदों पे 8 रन वहीं अगर डंकली की बात की जाए तो उन्होंने 7 गेंदों पे 14 रन बना हैं मेगान शूर्ट की आखरी गेन आती भी सामना करेंगी इनका मेगना कामन भाई काफी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव आप लग रहे हैं बताने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया पर इस पेलिंग को पहले सुधार लीजे आपको इस पेलिंग सुधार नी पड़ेगी और इसी भी चागली गेन और ये लीजे बेगान शूट ने सभी चौकों का बदला ले लिया है और मेगना को कर दिया है आउट बहुत ही जबरदस्त और बहुत ही शांदार तीन ओवर बीज जाने के बाद गुजरात का पहला विकेट गिरा है 22 रन पे मेगान शूट ने अपने इस ओवर की आखरी गेन पे ले लिया है विकेट 13 रन आ इस ओवर से और आखरी गेन पे बाजी भी मारती भी मेगान शूट तो शैड़ो भाई पूछ रहे हैं कि प्रोपर सधीवी जी हां बिलकुल सधीवी कमेंटरी करने पड़ती है और जितने भी स्पैम आया पुरहें टाइम आउट दे सकते हैं जैसे कि अभी हमारे बांगलादेश से आईवे मित्र कापी जादे स्पैम कर रहे हैं हैलो तो लिख रहे हैं साथ ही किसी नंबर काई की भी एडवेटिसमेंट प्री में कर रहे हैं हमारे चैनल पर आकर के तो उन्हें भी अगर टाइम आउट दे दिया जा बहुत ही सही और मित्हुन कुमार जी आगे हैं जो कह रहे हैं कि गुजराद जीते का 180 रन बनाएगा गुजराद तो चली गुजराद जायंट्स के समर्थक हैं मित्हुन कुमार जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया जुडने के लिए राजेंदर परमार जी भी गुजरात को सपोर्ट कर रहे हैं, तो कई सारे मितर अब गुजरात को भी सपोर्ट करते हुए नज़रा रहे हैं, और यहां पे तनू भरदवाज का कहना है कि गुजरात जायंड्स पावर प्ले पे 46 रन बना सकता है, तो चली देखना है क्या होग तो हरलीन देवल को नंबर 3 पे उता रहा है गुजरात ने पिछले मुकाबले पे उनका प्रदर्शन अच्छा था 46 रन उन्होंने बनाया था पर अद्शतक से चूंक गई थी देखता है आज के मुकाबले पे इनका कैसा प्रदर्शन रहता है इस वक्त हम देख पा रहे हैं, रेनुका सिंग ठाकुर को गेंद थमा दी गई है, तो रेनुका सिंग ठाकुर करेंगी गेंद बाजी इनके सामने हैं, डंकली वर्दी विकेट साथ विरेनुका सिंग ठाकूर अप्स्रम की लाइन इस गेंद को खेला है कवर की दिशा पे वहाँ फिल्डर मौजूद है तीन दस मलव एक वर के बाद गुजरात का स्कोर है 22 रन का एक विकेट के नुकसान पे मेगान शूट ने आखिरकार सफल ताह सिल्क की और अभी अभी मेगना को किया था आउट तीन दस मलव एक वर बीच जाने के बाद गुजरात का स्कोर है 22 रन का एक विकेट के नुकसान पे और की दूसरी गेन लेकर के आती हुए रेनुका सिंग ठाकूर स्ट्राइक पर रहेंगे डंकली अंदराती ही गेन अंदरूनी हिस्सा लगा है गेन गई है मिडविकेट की दिशा पे और हम देख पारें लॉंगाउन की फिल्डर ने बहुत ही बढ़ी अप्रियास तो जरूर किया पर इस गेन को पकलने में रही ही नाकाम्याब मिल जाएगा चौका तो डंकली ने एक और बेहतरीन चौका जड़ दिया है तो यहाँ पर डंक मारती भी नजर आ रही है दोस्तों आर सीबी को तीन दस मलव दो वर बीद जाने के बाद गुजरात का स्कूर अब 26 रन का है एक विकेट के नुकसान पे मिश्रा जी जुड़ चुके है हमारे साथ आदित्य मिश्रा आपका स्वागत है और आदित्य मिश्रा कहरेंगी पावर प्ले पे चार विकेट्स गिर सकते हैं गुजरात के स्कैलेंदर शिंग मुंडा हमारे जहारखन और 36 गड़ के मित्र है जो की आर सीवी को सपोर्ट कर रहे है चेतन मीना जी जुल चुके हैं राजस्थान से आपका भी स्वागत है हमारे साथ राजीव कुमार है, हमारे साथ आदित्य मिश्रा है, हरी राम लोधी है, एफफ अजीत है डंकीरे डंक, हाँ, डंकीरे डंक मार रही है अभी फिलहला RCB को राजीव कुमार आदित मिश्रा सबका स्वागत इसी भी चागली गेंद रेनुका सिंग ठाकूर लेकर के आएंगी सामने है सोफिया डंकली और अंकित जी यहाँ पर RCB को सपोर्ट करते हुए नजर आ रहे हैं रेनुका सिंग ठाकूर स्ट्राइक पर हैंगी डंकली तो हरलीन देवल को अब तक एक भी गेंद खेलने का मौका नहीं मिला इस भी ओवर की चौति गेंद रेनुका सिंग ठाकूर की और यह लिज इस गेंद पर एक और बहुत शांदर शॉट आता हुआ इस गेन को खेल दिया है लॉंग ओफ के दिशा पे फॉर दी मैक्सिमम डंकली ने डंक सच में मारा है और मार दिया है चक्का बहुत ही शांदार चक्का सोफिया डंकली की तरफ से तीन-दस मलव चार वर बीट जाने के बाद अब गुजरात का स्कोर हो चला है 32 रनों का एक विगेट के नुकसान पे तो बहुत ही शांदार तरीके से फुल करके अब बल्ले बाजी करती फिन जरा रही हैं डंकली पहला ओवर मैडन गया पर उसके बाद दोस्तों क्या बेहतरीन कमबैक डंकली का अब इनका जो स्ट्राइक रेट है वह सीधा 218 का हो चुका है अपनी पारी पे चार चौका और एक छक्का इन्होंने जड़ा है रेनुका सिंग ठाकुर अपनी अगली गेंद के साथ आते हुई सामने है डंकली अब गेंद ओबहुत ही अच्छी गेंद स्लोवर बाउंसर गेंद को नहीं भाप पाई डंकली और देखा जाए तो बहरी किनारा देते देते रह गई थी तो बहुत ही अच्छी गेंद बाजी अभी रेनुका सिंग ठाकूर की चौका छका खाने के बाद बहुत ही बढ़िया कमबैक था उनका इस बीच आकरी गेंद के साथ रेनुका सिंग ठाकूर भारत की सबसे तेज गेंद बाज हैं करेंगी अपना अगला गेंद ओवर की अंतिम गेंद होने वाली है रेनोगा सिंग ठाकवर के स्ट्राइक पे सोफिया डंगली ओहो और ये लिचागली गेंद पे भी चौका कदमों का इस्तमाल आगे बढ़ करके इस गेंद को मिड विकेट अम आपके एक्स्ट्रा कवर के दिशा पे खेला है चार रन के लिए ताबर दोड़ बल्लेबाजी लगातार जारी है चार ओवर बीद जाने के बाद गुजरात का स्कोर हो चला है 36 रन का एक विकेट के नुकसान पे चली यहाँ पे शरवन कुमार जी जुल चुके हैं चेतन मीना है तारा सिंग है जो कि विकरम कुमार के नाम से आ है राजीव कुमार जी है अंकित जी है नरवीर सिंग है आदित मुश्रा है और यह लिए उन्होंने कहा है कि डंकली के डंक के साथ चे भी मार रहा है जी हाँ डंकली डंक तो मार रही हो साथी छक्का भी मार रही है स्तैयद हसन जी भी जुड़ चुके है और यहाँ पे देखा जाये तो राजीव कुमार है हमारे साथ पयाज पटेल शायरी भी जुले है जो कि बीच बीच पे शायरी भी हमें सुनाएंगे चेतन मीना भी है जो कि चाहा रहे हैं मांग कर रहे है RCB की गेंदबाजों से की जल्दी से डंकली को आउट कर दिया जाए और अंकित जी का कहना है कि डंकली होंगी मैंनों दा मैच तो चलिए बहुत सारी राय आरही चाट पे इसी बीच अब अगले वर की तरफ बढ़ते हैं देखना किस गेंदबाज को गेंद थमाई जा रही तो प्रीती को गेंद थमाई जा रही है तो चलिए अब गेंद बाजी को शुरुआत होगी प्रीती यहाँ पर करेंगी गेंद बाजी और इनके सामने रहने वाली हरलीन देवल तो दोस्तों हरलीन देवल अपने चांदार शॉट्स दिका कुछ करती हैं तो प्रीती बोज करेंगी गेंद बाजी 37 मुकाबले पे 88 विकेट है इनके T20 करियर में अपना पहला ओवर करती भी इसमें गेंद बाज है और इनके सामने है हरलीन देवल तो चलिए इस बीच हम देख पार है गेंद बाजी की शुरुवात हो चुकी है प्रिती बोज की तरफ से इस गेंद को कलाई के साथ मोड़ा है इस बिडिविकेट के दिशापे स्कॉयल लेक के दिशापे और ये लिचे फिल्डिंग मिस्टेक हो गई है रन आउट का चांस था पर सुका लेक पे खड़े फिल्डर ने इस गेंद को नहीं रोका और ऐसे में एक रन लेने का मौका मिल जाएगा हरली इन देवल को डंकली आ जाएंगी स्ट्राइक पे अगर मिस्ट फिल्डिंग नहीं होता तो फस सकती सी डंकली इसी वीच अगली गेंद ओवर के दूसरी गेंद लेकर के आते भी प्रिती बोस सामना करेंगी इनका डंकली तनु भारत द्वाज कहे रहे हैं कि गुजराद जैंड्स पावर क्लिपे 46 रन बनाएगा पर जादा ही रन बनेंगे दोस्तों 46 पे दो नहीं होगा क्योंकि अभी एक 40 बन गया क्योंकि अगली ही गेंद पे चौका लगा दिया है टंकली ने गेंद तेजी से फाइन लेकि दिशा की तरफ बढ़ती हुई फिल्डर ने डाइव तो जरूर मारा पर गेंद को पकलने में रही नकाम्याब और ऐसे में एक और चौका लगता हुआ तो ताबड तोड बलेबाजी चल रही है 9.46 की रन गती की साथ रन बन रहे हैं और ये लिजे आप तमाब मित्रों ने मिल करके 200 लोगों ने मिल करके वीडियो को लाइक दे दिया है और अब काफी करीब आ चुके हैं हम लोग 250 लाइक से जो कि हमारा अगला टार्गेट है दोस्तों तो डाइसो लाइक के काफी करीब है सभी मित्रों से मैं आधरह करूँगा कि आप लोग जरूर करें वीडियो को लाइक चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें अगली गेंद प्रिती बोस की तीसरी गेंद होगी स्ट्राइक पे हैं डंकली राइटे डिलिवरी आपस्टम के बाहर की गेंद इस गेंद को उठा करके खेल दिया है गेंद हवापे है स्ट्रेट ड्राइव है और क्या गेंद गई है छक्के के लिए बहुत शानदार छक्का सोफिया डंकली इस ओन फायर एक और बेहतरीन छक्का लगता हुआ इस टूर्नामेंट का छक्का नंबर सैंतालिस तो सैंतालिसवा छक्का इस टूर्नामेंट का लगाती हुए डंकली ने अब अपने स्कोर को बढ़ा करके कर दिया है अलतिस पे मातर पंदरह गिंदो प्यारती सरणों की धुआधार पारी यहाँ पर खेलती भी डंकली और ये लिजे सैंतालिस रन सिर्फ चार दसमलव तीन ओरों पे ही गुजरात का हो चुका है वादित मिश्चरा जी कहा रहें कि पावर प्ले पे साथ रन बरेंगे और तीन विकेट्स गिरेगा देखना है क्या होता है तो चली अगली गेन की तरफ बढ़ते हैं प्रीती बोस की चौथी यह नाईगी सामने है सोफिया डंकली टेकनिकल प्यूश महता जुड़ चुके हैं और यह यह जे डंकली तो डंक मार मार के रन बना रही है एक और चौका चुका है बहुत ही जबरदस्त बल्लेबाजी इस वक्त तोफिया डंकली की तरफ से और मात्र सोलह गेंदो पे 42 रन क्या यह इस टूर्नामेंट का सबसे तेज अर्दशतक होगा कितने लोगों को लग रहा है कि डंकली इस टूर्नमेंट का सबसे तेज अर्दशतक बना जाएंगी अगर आपको लगता है कि डंकली सबसे तेज अर्दशतक आज बनाने वाली तो लिखे हाँ वदना लिखे ना देखना है आपके क्या राय आती है प्रिति बोस की पाँच भी गेंद के साथ सामने हैं डंकली और ये लिजे हरी राम लोधी कहरें कि हाँ वह अर्दशतक बनाएगी सबसे तेज अनिश सैफी भी करें हाँ अजीद भाई भी कहरें हाँ अवधेश साह करें हाँ तीन चहल भी करें हाँ और लीजे चौका भी लगा दिया है 46 पे पहुँच चुकी है अगर अगली गेंद भी चौका लगा देगी तो इस टूर्डामेंट की सबसे तेज अर्दशतक लगाने वाली खिलाली बन जाएंगी सोफिया डंकली डंकली ऑन फायर जी हाँ बहुत सही कहा दे तो मिश्रा जी ने राजिव कुमार का भी कहना हाँ अमिद बागेल कह रहे हाँ पाला जी जी कह रहे है आहाँ राजिव कुमार कह रहे हाँ परमार साहब कह रहे हाँ अवधेश शाह कह रहे हाँ तो जाद तर लोगों का कहना है कि अगली ही गेन पे चौका लगने वाला है देखना है क्या होता और की अंतिम गेन प्रिती बोस की सामने है डंकली 17 गेन दों पे 45 मातर चार रंदूर अपने अर्द शतक से इसी बीच अगली गेन उठा करके खेल दिया और ये लिजे इस टू पांच ओवर की समापती गुजरात का स्कोर 69 एक विकेट के नुकसान पे बहुत ही जबर्दस्त बल्लेबाजी डंकली ने किया है सिर्फ 18 गेन पे 50 रंद बना दिया है अपने इस पारी पे 9 चौका और 2 चौका लगाया है पांच ओवर की समापती के बाद गुजरात का स्कोर है 69 रन एक विकेट के नुकसान पे 6 ओवर की होगी शुरुआत देखना है कौन आती है बल्लेबाजी पर तो ताबर तोड बल्लेबाजी लगातार जारी है दोस्तों जितरे भी में तरे जुल रहे हैं वीडियो को जरूर लाइक करें चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें और दोस्तों हमारे स्पांसर को भी जरूर विजिट किजीगा लिंक आपको पिंट चैट पे मिल रहोगा और इलिजे अनुभवी एलिस पेरी अपनी दूसरी विवर के साथ सामने है हर्लीन देवल जीतेगा भाई जीतेगा अब कौन से टीम जीतेगी या तो वक्त ही बताएगा इसे बीच एलिस पेरी अपनी दूसरी गेंद को करती हुई सामने है हर्लीन देवल होली में क्या आप लोगों के घर फुवा गुजिया बना ही होगा दोस्तों कैसा रहा आपका होली जरूर शैट पे बताईगा पांचदस मेल अब जो वर के बाद गुजरात का इसकोर है साथ रनका एक विकेट के नुकसान पे वर की तीसरी गेंद करेंगी एलिस पेरी स्ट्राइक परेंगी डंक ली स्रीराम भाई ने होली का पूरा ही लुट पुठाया है अवदेश साहर जीब भी अजीद भाई तो एकदम मस लगता पडोसी को एकदम कबरदस्त तरीके से रंग लगा है अजीद भाई आप और राजु जहा भी जुड़ चुके हैं वेलकम राजु जहा आपका स्वागत है उंकार यादव है अवदेश्चा है हरियोम लोधी और ये लिजे हमें सब्सक्राइब कर दिया है ए एन डी आई प्लेज ने बहुत भी बहुत भाँ धनिवाद आपका आन्डी प्लेज बीजी का अंकिर जी आपने भी बहुत ही लुथ पुठा है होली का तो जान करके काफी अच्छा लगा है प्रीफायर आकाश वाइटी आपका स्वागत है हमारी चैनल पर दो 322 लोगों का प्यार मिल गया है 232 लोगों का लाइक मिल गया है 235 लाइक हो गए है खरीब है हम लोग 200 लाइक से तो चलिए एलिस पेरी की अगली गेंद सामने है डंकली और ये जिस गेंद को खेल दिया है लॉंग लेक के दिशा पे फोर रंस शांदार चौका डंकली का आता हुआ एलिस पेरी गुस्से से आग बबूला हो गई है पहले तो गोरी थी अब तो लाल हो गई है एलिस पेरी इस चौके के बाद काफी गुस्से में अब देखना अगली गेंद पर डंकली के साथ क्या करेंगे एलिस पेरी ओवर दी विकेट साएंगी तेज गेंद करने के लिए एलिस पेरी लगता है बाउंसर आने वाला है अगली गेंद पर बाउंसर ही फेका है सीधे सर पे हमला पर अगजुक करके खुद को बचाया है डंकली ने एलिस पेरी काफी ज़्यादा खतरनाख दिखती भी नजर आ रही है गुस्से से बिलकुल लाल हो चुकी है और क्या शानदार बाउंसर मारा है और उसकी प्रेडिक्शन हमने एक गेंद पहले ही कर दी थी उनके गुस्से को देख करके ही उनकी लालीमा को देख करके ही हमने कह दिया था कि अगली गेंद पर बाउंसर आने वाला है यहाँ बलाल हो गए यह राजीव कुमार जी जुड़के है अजीद भाई जुड़के है अजीद भाई है राजस्थानी डांसर है हपी होली आपको भी एक दिन आपका डांस जरूर देखेंगे आपके यूट्यूब चैनल पे श्रीराम कामत जी भी जुड़के है तो चलिए अगली गेंद बाउंसर डिलिवरी एक बार फिट से गेंद को जाने दिया विकेट कीपर के पास अंपायर ने इस गेंद को वाइड नहीं दिया है चे ओर बीच जाने के बाद गुजरात का स्कूर है चौसेट रन का एक विकेट के नुकसान पे और इस ओर पे सिर्फ पाँच रना है हफदेश शाह ने लाइक कर दिया है और यह लिए दो सो पचास लाइक भी हो गए है क्या बात है बहुत बहुत धन्यवाद सभी मित्रों का यूगाज आर ओसम यूगाज आर ओसम बहुत बहुत धन्यवाद उन सभी मित्रों का जिरों ने वीडियो को लाइक किया है चैनल को सब्सक्राइब किया है अगर आप तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो जरूर करें वीडियो को लाइक अगला टार्गेट रखेंग अब सीधा 500 लाइक का तो अगला टार्गेट ह आप क्योंकि बुरा नमानो होली है और दोस्तों कल का मैच बहुत ही शांदार होगा भारत और आस्ट्रिया के बीच चौथा टेस्ट मुकाबल है जिसका लुट्फ हम लोग अपने में चैनल के एम पंक पे उठाने वाले हैं और आपको जुड़ जायना है सुबह नौ बजे से हम लोग साथ लुक्ष बुठाएंगे और कल देख रहा है कोहली कैसा खिलते है क्योंकि कल हम कहेंगे बुरा नमानो कोहली है देख रहा है क्या कोहली के बल्ले से शतक मिलता है या नहीं और इशान किशन को कल मौका मिलता है या नहीं हरलीन देवल को करेंगी गेंद मोहन चंदर भाई आपका धन्यवाद जुड़ने के लिए ड्रैगो फोस्ट गेमिंग आपका स्वागत है उंकार यादव हमारे साथ मनिश भारदवाज है यडो भाई तो है ही हमारे साथ येश 1.0 मौरिय है राजेश शर्मा भी जी है तो उंकार यादवी कल का इंतजार कर रहे है और हम यहाँ पर देख रहे हैं कि फिल्डर पानी की मांग कर रहे है तो टाइम आउट देने से पहले ही ड्रिंग्स आ गया तक ग्राउंड में और अंपायर काफे निराश हैं से तो बीना आइम आउट के ही ड्रिंग्स को ग्राउंड पे ले आया गया था जिससे की अंपायर काफी निराश है इससी बीच हमारे मित्र आदित्य गेमिंग सी ओ डी ने में सब्सक्राइब कर दिया लगता कॉल अप ड्यूटी के काफी शौकीन है आप आदित्य भाई आपका स्वागत है मैं भी किसी जमाने पे काफी ज़्यादा गेम्स खेला करता हूँ था हमारे कई सारे चैनल्स थे गेम्स के अगर हमारे कुछ पुराने शुरोता सुन रहे होंगे तो उन्होंने हमें देखा भी होगा गेम खेलते हुए इतला पे तरभंगा तो हमारा आना जाना लगा रहता है मैं किसके टीम में हूँ तो मैं देखिए डबलू पील में किसी खास टीम को सपोर्ट नहीं कर रहा हूँ जो टीम अच्छा खिलती है अभी जब डंकली छका मारती तो डंकली के लिए चियर करते हैं तो सभी टीम हमारे लिए बराबर है पर जब आईपिल शुरू होगा तो मैं चेन्नी का समर्थक हूँ खास करके MSD की वज़े से तो उस वक्त थोड़ी बहुत सॉफ्ट कॉर्डर हमारे लिए चेन्नी सुबर किंग्स रहती है पैसे देखा जाए तो हम लोग तो यहाँ पर खेल का हिल्लुथ पुठाते हैं डंकली का विकेट लो देखता है कि डंकली का विकेट कॉल लेता है और अमरेश यादव है, राजीव कुमार है, कृष्णा गेमर है, गुगान सिंग है, सबका धन्यवाद लाइक्स की बाद करें तो 282 लाइक्स हो गए है, और अगला टार्गेट हमने रखा है 500 लाइक्स का अगर सभी मितर एक साथ मिल करके विडियो को लाइक करेंगे, तो हम लोग आसानी से 500 लाइक्स तक पहुंच सकते हैं तो चलिए अब देखना है क्या कुछ होगा, साथ में वर की होगी स्चुरुवात, देख रहा है कौन होती है, गेंद बाजी फें स्ट्राइक पर हरलीन देवल रहने वाली है यहां MS धोनी को एक वर फिट से हमें देखने का मौका मिलेगा एक लेजन्ड, लिविंग लेजन्ड जो की अभी भी अपने स्टर के हिसाब से बहुत ही शांदार क्रिकेट खेलते आ रहे हैं तो चलिए अगर रन गती की बात करें तो अब तक गुजरात ने 10-10 मलव 6-7 रन प्रतिवर की उसत से रन बना लिये हैं चेव और बीच जाने के बाद गुजरात का स्कूर है 64 रन का एक विकेट के नुकसान पे यहां दोस्तों अगर हमारे कुछ मित्र जो की केम स्पोर्स पे ही सीधा हमसे जुड़े हैं तो मैं बता दू हमारे जो में चनल केम पंक उस पे हम लोग का लाइव आने वाले हैं और दिन वाले मुकाबले को हम लोग केम स्पोर्स पे कवर नहीं करेंगे केम पंक पे ही उसका लुट पूठेगा और फिर शाम में हम लोग केम स्पोर्स प्राइंगे जो की मुकाबला होगा मुंबई और देली के भी इंचे और यहाँ फ्री फायर आकाश है किंग कोहली का नाम ले रहे हैं हमारे भी नाम बोलने हैं कृष्णा राजपूत यूपी से हैं अरे वाकरिष्णा गेमर राजपूत यूपी से जुल दे के लिए धन्मिवाद और ये लिजे रेनुका सिंग ठाकूर आचुकी हैं गेन बाजी पे अजीद भाई अगर हमारा नाम जानना तो आपको हमारा नाम पता चल जाएगा आपको तो पता होगा आई-पैड कब से है जरा बता सकते हैं क्या चीज आई-पैड कब से है लकब रिलीज हुआ था आई-पैड ये पुछ रहे हैं आप इसी भी चांगली गेन इस गेंद को खेला है मिट आफ के दिशा पे मिलेगा एक रन छे-दस मेलाव दो वर के बाद गुजरात का सको रहे हैं जいき करे जहारकंड से हैं जारकंड से, जहारकंड से हुँँ बहुत सभी काा उंकार यादव जी बहुत-बहुत शुक्रिया आपका अच्छा MS धोनी की बात करे रहे हाँ वो जहार खिंट से है तो चली 6-10 मलव 2 और बीच जाने के बाद गुजरात का स्कूर है 65 रन का एक विगेट के नुकसान पे रियनुका सिंग ठाकूर की अगली गेंड अपस्टम के काफी बाहर इस गेंड को उठा करके खेल दिया लॉंकान के दिशा पे गेंड हवा पे है और ऐसे में विंडलर के ठीक पहले गिरी है दो रन जरूर मिलता हुआ नजरा रहा है डंकली को और डंकली की बात करें तो मातर 24 गिंदों पे इनका स्कोर अब 56 रनों का हुचुका है हरलीन एक ही रन मिला है दोस्तों डंकली को तो 24 गिंदों पे इनका स्कोर 55 का और अब स्ट्राइक पे हरलीन देवल रहेंगी तो हरली इन देवल चार गेंदों पर तीन डन बना करके खेल रही है अजीत भाई बिहार से जुड़ने के लिए धन्यवाद आपका अमरे साथ अभिशेक कुमार है जोहार आपका स्वागत है अभिशेक भाई तो चलिए जबर्दस्त इस वक्त बल्लेबाजी गुजरात की होती हुई पहला विकेट गिरने के बाद शांदार बल्लेबाजी हमें डंगली की तरफ से देखने को मिली है रेनुका सिंग ठाकुर अपने दूसरे ओवर की माच भी गेंड डालेंगी ओवर्दी विकेट से ओहो यॉरकर गेंड बाल बाल बची बल्लेबाज बिलकुल आपस्टम को छूते छूते रह गई गेंड गई है सीधा रिचा घोश के दस्तानों पे कोई रन नहीं आता हुआ से दस मलव पाँच ओवर बीच जाने के बाद गुजरात का स्कूर है सत्तर रन का एक विकेट के नुकसान पे अन्तिम गेंड रेनुका सिंग ठाकुर की सामना करेंगी हरलीन देओल तो यश 1.0 का कहना है कि हम आखरी बार महिंदर सिंग धोनी को IPL पे खेलता हुआ देखेंगे देखना क्या हो सकता है दोस्तों हो सकता है आखरी बार हमें उन्हें देखें खेलता हुए पर खिलाली तो वजज़ा बरदस्त है उसमें कोई डाउट नहीं और हम आशा करेंगे कि वह जादा दिन तक टीम के लिग खेलें और ये लिजी से बीच हम देख पा रहे हैं कि शायद एक आसान रनाउट को मिस किया गया है आखरी गेंट पर सिंगल लेती हुई हरलीन देवल साथ ओवर बीच जाने के बाद गुजरात का स्कूर एक 70 रन का एक विकेट के नुकसान पे तो साथ ओवर के बाद गुजरात का स्कूर 71 रन है एक विकेट के नुकसान पे अब बचे 13 ओवर उपे देख रहा है क्या कुछ होता है सभी मित्रों से आग रहे है विडियो को ज़रूर अपना प्यार दें लाइक करें चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चली अब देख रहा है गेंद बाजी किसे सौंप रही है इस्प्रिती मांधना पहली गेंद लेकर के आती भी श्रेयांका पाटिल पहली गेंद स्रेयांका पाठिल के आती भी सामने है हर्लीन देवल राइटेट डिलिवरी लिग स्टम के लाइन इस गेंद को खेला है शॉट फाइलने के देशा पे वहाँ पे खड़ी फिल्डर ने गेंद को आसानी से पकड़ दिया है कोई रन लेने का मौका नहीं और यश्प 1.0 करें हिटमैन इस बैक जिहां हिटमैन इस बैक गुरू गुरुद्राई से हरखन गुरु गुरुद्राई कहां पे है अगली गेंद यहां पे एक बार फिर से रन आउट होने की संभावना एक बार फिर से रन आउट मिस होता हुआ मिंट आउन पे एक आसान रन आउट हो सकता था अपसोस की बात एक बार फिट से यहाँ पर RCV की पहिला खिलाड़ी रन आउट करने में हो रही है नाकाम्याब साथ दस मलब दो और बीच जाने के बाद गुजरात का स्कोर है 72 रनों का एक विकेट के नुकसान पे यूपी से यश्वाई जुले हैं आपका बहुत-बहुत धन्यवाद जुलने के लिए यहाँ दो बार रन आउट मिस हुआ है दो नहीं तीन बार रन आउट मिस हुआ है आसके मुकाबले पे और ज़ाद तर बार हरलीन देवल ही रन आउट कराती भी नजर आई हैं डंकली को पर किसमत का साथ पूरी तरह से डंकली के साथ ताद दस मलब तीन ओवर बीच जाने के बाद गुजरात ने अब तक 72 रन बरा हैं इक विकेट के नुकसान पे अगली गेंद इस गेंद को उठा करके खेल दिया है लोंग ओन मिड विकेट के छेत्र में गेंद गई है एक और शांदार छक्के के लिए बहुत ही शांदार छक्का दंकली का आरीफ के काबिल पारी डंकली की और लग रहा है कि ये शतक भी बना सकती है जिस आकरमकता के साथ जिस कॉन्फिडेंस के साथ वह बल्ले बाजी कर रही है ताद दस मलव चारो और बीच जाने के बाद गुजरात का स्कोर है 78 रन का एक विकेट के नुकसान पे और यह जी धर्मराज यादव जी जुड़ चुक है हमारे साथ वेलकम धर्मराज यादव जी हैपी होली टू यू अलसो बहुत बहुत शुक्रिया आपका जुड़ने के लिए आशा करेंगे कि आपने होली बेहतरीन तरीके से मराई हो बहुत ही धन्यवाद आपका नदाफ सहाब महराश्ट्रा से उंकार यादव जी जुड़ है राजीव कुमार हैपी होली करते हो इसे पीच अगली गेन फ्राइटें डिलिवरी एक बार फिट से गेन को मिड़िकेट शेत पे खेल दिया है डंकली ने फिल्डर गेन तक नहीं पहुँच पाई एलिस फेरी ने पीचा तो किया पर गेन तेजी से निकल गई है चौके के लिए बहुत ही जबरदस्त चारण डंकली के बलने से डंकली लगातार डंक मारती हुई नजर आ रही है और की अगली गेन करती हुई अठिल स्ट्राइफ पे डंकली और की अंतिम गेन्द होगी है ताजु जाजी का स्वागत है है अप्यल हॉली तु यू ब्रदर अगली गेन एक बार फेट से और इस बार लोंगाउप पे पकड़ ली जाएंगी आखिरकार आउट हो गई डंकली बहुत ही अच्छी पारी खेल करके दिराश है अपने शॉट से तो चली एक बहुत ही बड़ा विकेट मिलता हुआ डंकली जो की काफी खतरनाक लग रही थी आउट हो गई है आठ ओवर के बाद गुजरात का स्कोर बेरासी रन दो विकेट के नुकसान पे तो चली डंकली आउट हो गई है पर रन काफी बना गई है दोस्तों अपना काम किया उनोंने पैसा ट्रोने की जवर्दस्त फारी खेल करके हुई है आउट आठ ओवर बिज जाने के बाद गुजरात का स्कोर है बेरासी का दो विकेटो के नुकसान पे शिक्सर किंग हिट मैन आप्टर 20 तु 25 विनिंग्स ये कह रहे है यश्वाई आज इस्पृती मांदना का फेस डल लग रहा है कहते हुए नदाप सहब पूरे चेहरे पे निगाहे है नदाप सहब के आदा सिंग जी जुड़ गए है राजविंदर सिंग राजु जी भी जुड़ गए है आठोवर बीच जाने के बाद गुजरात का स्कोर है बेरासी रंका दो विकेट के नुकसान पे अभी मित्रों से आग रहा है वीडियो को अपना प्यार दें लाइक करें चानल को सब्सक्राइब करें तो चलिए अब ऐशली गार्डनर आ चुकी है एशली गार्डनर आई है और ये लिजे सलना गेमिंग ने में सब्सक्राइब भी कर दिया है तो अशली गार्डनर को देख करके अब शैड़ो भाई का दिल भी गार्डन होता हुआ नजर आ रहा है तो चलिए अब देखना है कौन करेगा गेंद बाजी नौवे हुआर की होगी शुरुवात स्ट्राइक पर रहेंगी हर्लीन देओल तो हमारे बंगलदेश के जो मित्र हैं CPL वाले उनको भी अगर टाइम आउट दे दिया जाए तो सही रहेगा पिक्सर किंग हिटमैन आप्र 20-25 इनिंग्स मैं समझ नहीं पारा हूँ येश भाई आप क्या लिखना चाह रहे है तो चलिए एलिस पेरी आ चुकी है अपने तीशर ओवर के साथ एलिस पेरी गेंद डालेंगी हर्लीन देओल को ट्यांका पटेल ने अब यभी आउट किया डंकली को और अब आ गई है बल्ले बाजी पे गाड़नर हाले की स्ट्राइक पे रहेंगी हर्लीन देओल इन बाजी पे एलिस पेरी आती भी और दीविकेट सेल इस पेरी पहली गेंद लेगस्टम की लाइन बढ़िया शॉट फाइल लेकर दिशा पे और उतनी ही बढ़िया फिल्लिंग भी टाइव मार्त विस गेंद को रोग लिया है वहाँ पे खड़ी फिल्डर ने मिलेगा एक ही रन और अब स्ट्राइक पर आ चुकी है ऐशली ही गाड़नर यहाँ लाइक मीटर रुखना नहीं चाहिए 325 लोगों ने वीडियो को लाइक किया है अगला टार्गेट है दोस्तों 500 लाइक का 327 हो गया है अब लाइक आड़ दसमल लवेक और बीच जाने के बाद गुजराथ जाइन्स का स्कॉर है 83 नंका दो विकेट के नुकसान पे और की अगली गेंद और की दूसरी गेंद होगी एलिस पेरी की गेंद बाजी है बल्ले बाजी पे ऐशली ही गाड़नर कौन है ये लोग कहा से आते हैं ये लोग अंगलादेश के हमारे मित्र और ये लिजे फुल टॉस देलिवरी खेल दिया है इस गेंद को फाइनले के दिशापे और मुझे लग राए कि या गेंद नो बॉल हो सकती है सेस्ट हाइट के ऊपर ओ हाँ अमपार नो बॉल का इश हरलीन देवल के पास मौका आया है दोस्तो नो बॉल पे बड़ा शॉट मारने का ये लिस पेरी एंद बाजी पे सामने है हरलीन देवल ये है फ्री हिट पर इस गेंद को खेला है कवर के दिशापे और एक ही रन मिल पाएगा हरलीन देवल इस गेंद पे कुछ नहीं कर यहीं अगर सानी देवल रहते तो सीधा छक्का लगाते हैं कांडनर ने अभी सिंगल लिया है तो ने तीन शर्मा भी एलिस पेरी को याद करते हुए तराज तो पेरी मैडम का 50 प्लस होगा अच्छा देखना है क्या होगा एलिस पेरी बहुत श्यांदार खिलाली इन शर्मा की फेवरेट है वह वीच अगली गेंड शॉट पिज डिलिवरी बहुत ही बढ़िया गेंड बौंसर डिलिवरी सठीक बौंसर देती हैं अंपायर ने कहा है नौट आउट हर्लीन देवल मांग कर रही है इस वक्त वाइड की पर अंपायर ने इस गेंड को लीगल डिलिवरी कहा है एलिस पेरी जबरदस्त गेंड बाज ओवर दिविकेट से करेंगी गेंड इनके सामने है हर्लीन देवल पांच वीगेंड के साथ आती ही एलिस पेरी ओ यॉर्कर लेंड की गेंड खेला इस गेंड को मिड विकेट की दिशा पे फिल्डर मौजूद कोई रन नहीं मिलता हुआ रेनुका सिंग ठाकुर ने इस गेंड को पकड़ा है और दस मलोव पांच वर बीच जाने के बाद गुजरात का स्कूर है 87 नन का दो विकेट के नुकसान पे आकरिगींड एलिस पेरी की स्ट्राइक पे हर्लीन दियोल तो नितिन शर्मा कह रहे हैं कि उनकी फेवरेट खिलाली स्मृती मांदना है अगली गेंड इस गेंड को लॉंग आन के दिशा पे खेल दिया है सीधे बल्ले के साथ हर्ली इंदे ओले शानदार टाइमिंग के साथ गेंड पे मार दिया है चौका और इस इस चौके के साथ ओवर की समाप्ती होती भी नो रना है अपनी चरम पे होने वाला है देखना है क्या होगा कौन से टीम मारेगी बाजी पिलाल नौ और बीच जाने के बाद गुजरात का स्कोरी क्यानवे रनका दो विकेट के नुकसान पे यहाँ पे यश भाई बोल रहे हैं कि इशान किशन को मौका मिलना चाहिए जी है बिल्कुल इशान किशन को मौका मिलेगा और ये लिज़ श्रीयांका पाटिल अपने अगले ओवर के साथ स्ट्राइक पे हैं अशली गाडनर पहली गेन राउंड दिविकेट से फ्लाइटे डिलिवरी आपस्रम के बाहर की गेन इस गेन को ड्राइव लगा दी है डीप एक्स्ट्रा कवर के दिशापे फिल्डर मौजूद है एलिस पेरी ने काफी तेजी के साथ गेन को पकड़ा है और एक रन लेने का मौका दिया है गार्डनर को स्ट्राइक पब आ जाएगी हर्लीन देवल तो यहाँ पर सयद हसन कहरें कि एक बार फिर से गुजरात की टीम ही बरेगी विजेता और वहीं फयाज पटेल भाई कहरें कि मुंबई इंडियन्स जीत सकता है मुकाबला उंकार यादव कहरें आर सी भी जीतेगा लखनो सूपर जाइंट्स जीतेगा कहरें शैडो भाई अगली गेन मिस्ट फिल्डिंग हुई है मिस्ट फिल्डिंग में क्या रन आउट हो पाया है थर्ड अंपायर की तरफ आने की अपील जरूर किया है रिचा घोश ने और मेरे हिसाब से सुरक्षित हैं बल्ले बाज एशली गाड़नर जाने के बाद गुजरात का स्कोर 93 रन है दो विकेट के नुकसान पर तो देली कह रहे हैं राजुजा की देली कापिटल्स की टीम जीतेगी डेविड वारनर की कप्तानी पर इशान किशन आपको कल खेलते मेरेजर आएंगे अपना टेस्ट डेविउ करने वाले हैं वह राज पहन कह रहे हैं कि गुजरात जाएंट एक बार फिट से जीतेगा आईपियल और तारस सिंग का भी वैसा ही मानना है गुजरात का स्कोर है थेरांबे रनका दोविकेट के नुकसान पे तो दोस्तो सुरक्षी थे यहाँ पर बल्ले बाज थर्ड अमपार का इशार आज चुका है नौट आउट का गुजरात की तीसरी गेन करेंगी पार्टेल स्ट्राइक पे हैं आशली ही गार्डनर तूरिया नहीं रहेंगे टीम में सिर्फ इशान किशन रहेंगे और हो सकता है आपको मुहमेद सिराज कल नहीं दिखेंगे उनके बदले मौहमेद शामी खेलते में नजर आ सकते हैं बस यही दो परिवर्टन होगा अगली गेन स्ट्राइट डिलिवरी इस गेन को खेल दिया डीप हिंट विकेट के दिशापे एक रन एलिस पेरी ने इस गेन को पकड़ा है वर की चौथी गेन करते हुए पाटिल प्रियांका पाटिल सामने है हरलीन देवल आइटे डिलिवरी एक बार फेट से उठा करके खेल दिया हरलीन देवल ने लोग ऑन कि दिशापे फिल्डर मौजूद मिले का एक रन नौद असमेल अव चार अवर के बाद गुजरात का स्कोर है 95 रन का दो विकेट के नुकसान पे अब तक चार गेंदों पे चार सिंगल सा हैं चार रना है श्रेयांका पाठिल के सोवर से गालिंग वर की पांच विकेंद सामने है ऐशली गाडनर अंदराती विकेंद बैकफूट प्या करके हलके हाथों से खेला है एक रन तीजी के साथ पूरा की आशली गाडनर ने तो पहली पांच गेंदों पे पांच सिंगल सात हुए तो इस वक्त हम देख रहे हैं कि नदाप साहब कह रहे है कि रॉयल चालेंजर बैंगलोर भी जीत सकता है मुकाबला आईपिल का पैरा बॉय लाइट का कह रहा है आर से भी राजुचा कह रहे है देली अगली गेंद फ्लाइटें डिलिवरी इस गेंद को खेला है इसको एले की दिशा पे बल्ले बाज ने मिल जाएका एक रन तो अब तक हर एक गेंद पे सिंगल सी आता हुआ नजर आ रहा है और किसमापती 6 रना है पिछले ओवर से 10 ओवर बीद जाने के बाद गुजरात का स्कोर है 97 रन का दो विकेट के नुकसान पे तो नितीन शर्मा करेंगी शकीन भावी इंडिया में आ रही है तारा अपाजी के साथ जिहां गदर 2.0 आने वाला है चली अब 11 ओवर की तरफ बढ़ते हैं स्ट्राइक पे हर्लीन देवल जिन्होंने 17 गेंदों पे 18 रन बना है कोल्ड रिंग्स नहीं गरम कॉफी पीते है क्योंकि कोल्ड रिंग्स पीने से गला ही खराब हो जाएगा स्ट्राइगेंदों पे 18 रन बने हैं अब हर्लीन देवल की देख रहा है क्या कुछ होता है आने वाले ओवर पे अगली गेंड लेकर के रेनुका सिंग ठाकुर आ रही है अपना तीसरा ओर डालेंगी रेनुका सिंग ठाकुर इनके सामने है हर्लीन दे ओल मैं चैने सुबर किंग्स को सपोर्ट करता हूँ नदाब जी अबर माल मीना आपका स्वागत है और कि अगली गेंड ओवर की पहली गेंड इस गेंड को खेला है एक्स्ट्रा कवर पर फिल्डर मॉचल कोई रही है तो दोस्तों खुशी जी आजकल कम आ रही है तकता है होली का लुथ पुठा रही है तस-दस मलब एक और बीच जाने के बाद गुजरात विवन्स का स्कोर है 97 रन का दो विकेट के नुकसान पे रेनुका सिंग ठाकुर अपने तीसरे ओवर के साथ है और अब तक गुजरात के दो ही विकेट से गिरे है दोस्तों तो समर्माल मीना का कहना है कि राजिस्थान रोयल्स जीते का अईपियल अगली गेंद लॉक फॉल पेस गेंद को डाला है रेनुका सिंग ठाकुर ने कोई रन नहीं मिलता हुआ तस-दस मलब दोवर बीच जाने के बाद गुजरात का स्कोर 97 रन का है दो विकेट के नुकसान पे दोवर की तीसरी गेंद करती भी रेनुका सिंग्ठा को रिस्ट्राइक परहेंगी हर्लीन देवल अगली गेंद स्वीप लगा दिया है इस गेंद को स्कोर लेकि दिशापे हर्लीन देवल ने बहुत श्चांदार तरीके से जजमेंटल शॉट खेला है स्कोर लेकि दिशापे स्वीप शॉट और नतीज आया है चौके के रूप में तो यहाँ पे शैडो भाई का कहना है कि अंतीम के 10 ओर पे 100 रन मरेंगे तो चलिए 10-10 मलव 3 ओर बीच जाने के बाद गुजरात का स्कोर है 101 रन का दो विकेट के नुकसान पे तबी मित्रों से मैं बार बार आगरह करूँगा कि आप लोग जरूर वीडियो को लाइक करके चानल को सब्सक्राइब करें आपका प्यार जरूरी है दोस्तों रेनुका सिंग ठाकूर की गेन बाजी इस गेन को खेल दिया है एक्स्ट्रा कवर के दिशा पे इप पे फिल्डर मौजून मिलेगा एक ही रन 10-10 मलव 4 ओर बीच जाने के बाद गुजरात का स्कोर अब 102 रन दो विकेट के नुकसान पे इस और पे अब तक 5 रना है पहली 4 गेंदों पे एक भी सफलता रेनुका सिंग ठाकूर को नहीं मिल पाई है हाला कि काफी सीरियर खिलाली एलिस पेरी जैसे खिलाली से उनको काफी ज़्यादा सीखने को मिल रहा होगा वर की पांच भी गेंदर रेनुका सिंग ठाकूर की स्ट्राइक पर हैंगी एशली गाड़नर ओहो बहुत शांदा शॉट एशली गाड़नर ने हडमैन की दिशाप एक बेहतरीन चौका जल दिया है इंटेंशनली खेला गया शॉट मिलेगा चौका तो इस ओवर का दूसरा चौका आता हुआ नौर रना चुके हैं रेनुका सिंग ठाकूर के पहले पांच गेंदो पे आखरी गेंद के साथ रेनुका स्ट्राइक पे एशली गाड़नर और शाकत भाई ने लाइक कर दिया उसके लिए बहुत बहुत धनिवाद तो 366 मित्रों ने अब तक वीडियो को लाइक किया है देखना है क्या हम लोग 500 लाइक तक पहुँच पाएंगे या नहीं राजपहान कहरें कि 190 रन बनेगा और यह अगली गेन इस गेन को लॉंगान के दिशा पे खेला है बले बाजने फिल्डर मौजूद बिलेगा सिंगल यार होवर बीच चुके है गुजरात का स्कूर है 107 रन का दो विकेटों के नुकसान पे दोस्तों आप लोग इंस्टाग्राम पे भी हमें जरूर फॉलो करें और हमारा एक टेलिग्राम चैनल है उसे भी जरूर जोइन किजिए और हाँ हमारी स्पॉंसर ट्रेडेक्स को जरूर आप डाउनलूड करें क्योंकि इस गेम की खासियत है कि यहाँ पे आपको 20 रुपए एक टो सुरू में मिल जाते हैं जॉइनिंग करते ही आपको कोई भी पैसा नहीं लगाना होगा बैंक खाते से और वहाँ पे कई सारी इवेंट्स चलते हैं कई सारी गेम्स चलते हैं यहाँ पे आपको उपिनियन पे ट्रेडिंग बोली लग तो आपको कई सारी नाम मिल सकते हैं, पैसे मिल सकते हैं, डबल भी हो जाते हैं पैसे, मैंने तो 20 रुपए से अब तक 72 रुपए बना लिया है, इस तीन दिनों में आप भी अपने लग को आजमाईए, दिये गें लिंक से ट्रेटेक्स आपको डाउनलोड किजिए, और जब आप रजिस्टर करेंगे, तो वहाँ पे कोड डालिएगा, गेट 20 तो वह 20 रुपए आपको मिल जाएंगे, फ्री के, पिछली मेगान शूट आ चुकी है, अपने तीसरे ओवर के साथ, इनके सामने है, काड़ दर ओवर की पहली गेंड, इस गेंड को खेला, लोंग आउप की दिशा पे मिलेगा सिंगल, और सिंगल के साथ, गाड़ दर का स्कोर हो गया है, 11 रन का हरलीन देवल है, 23 रन पे, 11 दस मलव एक ओवर के बाद, गुजरात का स्कोर 108 रन है, दो विकेट के नुकसान पे, कल टेष्ट मुकाबला है, और टेष्ट मुकाबला आपको कहां देखना है, देखना है केम पंक चैनल पे, क्योंकी केम स्पोर्स पे, हम लोग WPL ही थ Diamond cover करेंग, और टेष्ट मुकाबले को केम पंक चैनल पे देखेंगे, ग्यारा दसमलव दो वर के बाद गुजरात का स्कोर एक सो नौरन दोविकेट के नुकसान पे जी हाँ शौकत बाई अहमदा बात पे हो रहा है पर यूटूब पे हम लोग सुनेंगे केम पंक चैनल पे यहाँ नितिन शर्मा बिल्कुल सही तो अगर आप लोगों ने केम पंक चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो आपको हमारे चैनल पे जाकर के पीशर्ट चैनल पे केम पंक मिल जाएगा और बहुत लोग पंक लिग देते हैं तो पंक नहीं पंक से तो उड़ा जाता है पर हम लोग तो पंक हैं की यू एन के यार दसमलव तीन ओर बीच जाने के बाद गुजरात का स्कोर 110 रन का दोवी गेट के नुकसान पे आने वाली बल्ले बाज है एनाबेल सदर्लेंड शुष्मा और हेम लता केम पंक को भी सब्सक्राइब कर दिया सर वास केम पंक को कर दिये और अब केम पंक को भी कर दिजे अगली गेंड इस गेंड को उठा करके खिया खेल दिया है लॉफ्टे श्चाड इसको एले के ऊपर खिलाडी गेन्द के नीचे पर खेलू उनके सर के उपर से गेन्द निकल गilling है, चक्के के लिए, बहुती शाणदार चक्का, इसबार हर्लीन देओल ने जड़ा है यह चक्का, तो हर्लीन देओलने अपने धाय किलो के बल्ले के साथ गेन्द को मार दिया है चक्के के लिए, अवदेश शाह भी ने भी केम पंक्स चैनल को सब्सक्राइब किया बहुत-बहुत धन्यवादर प्राइज इसी बीच अगली गेंड रूम बनाए इस गेंड को खेला है पॉइंट के दिशा पे फिल्डर मौजूद है कोई रन लेने का मौका नहीं 14-10 मेल वो 5 वर गुजरात प्रेस्पूर 116 दो विकेट के नुकसान पर मेगान शूट एक मातर गेंड बाज एक मातर नहीं दो विकेट गिरें तो पहला विकेट लिया था मेगान शूट और इलजी साइलेंट किलर आ गये है यहां धाई कीजी के बल्ले के साथ हरलीन देवल कर रही है बल्ले बाजी केस ओवर से बार होवर बीच जाने के बाद गुजरात का स्कोर है 120 रन का दो विकेट के नुकसान पर तो यहां से आठ होवर का खेल मां किये 10 रन प्रती ओवर की उसत से रन बन रहे हैं आसानी से 200 पे पार जाई का स्कोर गुजरात का मुझे लगता है 220-225-230 तक भी जा स जड़ा है कि हमने आज हरलीन देवल को अपनी टीम में नहीं रखा कहीं हमने गल्ती तो नहीं कर दी तो यहां नितिन शर्मा को तो देखिए हरलीन कभी-कभी शिलपा सेटी जैसी दिखती है नितिन जी को सही कह रहे हैं लेकिन गाहें काफी तेज है नितिन जी की इसी भी जगली गेंद प्रीति बोस की फ्लाइट डिलिवरी ओप स्टम की लाइन इस गेंद को सीधे बल्ले से खेल दिया गया है कोई रन नहीं मिलता हुआ तो राजुजा कह रहा है कि शेफाली वर्मा इस अब बेस्ट प्लेयर जिहां वो भी बहुत ही बहतरी है और काफी कम उम्र से ही इतनी अच्छ क्रिकेट खेल रही है दिति बोस की दूसरी गेंद सामने है हरलीन देवल एक बिन दोस्तों ऐसली गार्डनर ती स्ट्राइक पर हुने लोंग उप एक शॉट खेला है मिलेगा एक रन लोंग उप नाइट ने सिकन को पकड़ा और अब सिंगल लेने के बाद हरलीन देवल आजाएंगे स्ट्राइक पर ऐसली गार्डनर पहुंची तेरह पर इस जिए दोर्डनर के बाद गुजरात के सकोर 121 रन है दोविकेट के नुक्सान पे अब परिति बोस की तामना करती हुई हरलीन देवल हरलीन देवल उनको इसलपा सेटी जैसे लगती है नितिन जी को तो अब परिति बोस कैसी लगती वो भी बता दीजिए 12 असमेलब 2 वर के बाद गुजरात का स्कोर 121 रण है दो विकेट के नुकसान पर अगली गेंद फ्रंट फूर्ट को आगे किया और स्वीप मार दिया है गेंद गई है चौके के लिए हरली इन दोल का एक और बेहतरी इन स्वीप शॉट चौके के लिए आता हुआ 12 असमेलब 3 वर बीच जाने के बाद गुजरात का स्कोर है 125 रण दो विकेट के नुकसान पर तो नुरूल होसा नुरूल होसा जी बोल रहे कि जौनी लीवर जैसी दिख रही है बताइए नुरूल होदा तो मस्ती करते में नजर आ रहे है प्रिति बोस का चेहरा लगता है टेकनिकल योगी सर की तरह टेकनिकल योगी जी की तरह दिखने में लग रही है आपने टेकनिकल योगी को देखा है अगली गेन इस गेन को लॉग आप के दिशा पे खेल दिया है सिंगल के लिए बारत असमल लव चार और भी जाने के बाद गुजरात का स्कूर 126 रन दो विकेट के नुकसान पे जब भी बोस को देखता हूँ तो हमें टेकनिकल योगी जी की याद आ जाती है और यहाँ पे प्रेम सागर जी जुल चुके है है एप्पी होली कहते है वे वेलकम प्रेम सागर जी ओहो साइलेंट किलर ने तो हरलीन देवल को कप्तान रखा है जब चाहेंगे नहीं कि हरलीन देवल आउट हो और की अंतिम गेन के साथ प्रिती बोस सामने हरली इन देवल और की आखरी गेन है और अब तक सातर ना चुके है एक्स गेमिंग भी जुड़ गए है हमारे साथ जीतन रिजादा भी हैप्पी होली करते हैं अगली गेन उठा करके खेल दिया गेन को मिडविकेट की तरफ खिल और 128 दो विकेट के नुकसान पे हरली देवल 40 पे एशली गार्डनर 14 पे स्ट्राइक पे हरली देवल ही बनी रहेंगी लगता है वह पारिवारी के कुछ रिलेशन निकाल रहे हैं और यह लिजिए हम सनी देवल हरलीन देवल की बात कर ही रहते कि धर्मेंदर जी आ गए है चैट पे धर्मेंदर यादव जी का स्वागत है सनी देवल का जैसी नाम आया कि धर्मेंदर जी आ गए है चैट पे दोस्तों हम लोग कुछ भी बुरा नहीं कह रहे थे धर्मेंदर जी सनी देवल के बारे में आप बुरा ना मानिएगा और वैसे भी बुरा मानिएगा भी तो आज बुरा ना मानो हो ली है 13 ओवर के बाद गुजरात का स्कोर 128 रन है दो विकेट के नुकसान पे तो चली 14 ओवर की शुरुवात और येल ये नाइट करेंगी गेंद बाजी ओवर की पहली गेंद इस गेंद को लेगस्रम की लाइन पे रखा है अदमों का इस्तमान करते हुए गेंद को मिडविकेट की दिशा पे लॉंगान की दिशा पे खेल दिया है हरलीन देवल ने सिंगल के लिए राजपाहन जी जूड़ चुके हैं डॉक्टर संजेद गोस्वामी भी जी जूड़ चुके हैं हैपी होली सभी मित्रों को अगली गेंद होगी नाइट की स्ट्राइक पे हैं हरलीन देवल किसरी गेंद लेकर के आतवे नाइट स्ट्राइक पे हैं हरलीन देवल हैटे डिलिवरी कट किया है इस गेंद को गई है गेंद पॉइल के दिशा पे रन आउट की एक बार फिट से संभावना पर एक रन ले पाने में काम्याब और अब स्ट्राइक पे वापन से हरलीन देवल ही करेंग आ जाएंगी तेरह दसमला वो तीन ओवर बीट जाने के बाद गुजरात का स्कोर 131 रन है दो विकेट के नुकसान पे तो पिछला सिंगल हरलीन देवल ने लिया था तो ऐसमें गार्डनर आएंगी स्ट्राइक पे ओहो गार्डनर का बहुत ही बढ़िया शॉट इस गेन को खेल दिया है लोंगाउन और मिडविकेट के बीच से चार रन के लिए बहुत ही बढ़िया गैप ढूणने में काम्याब एशली ही गार्डनर चार सो से जादा लोगों ने विडियो को लाइक कर दिया है चार सो दो लोगों ने विडियो को लाइक किया है अगर और अंठानवे मित्र एक साथ मिलकर के वीडियो को लाइक कर देंगे तो हम लोग 500 लाइक तक पहुंच सकते हैं 1310 मला वो चार वर भी जाने के बाद गुजरात का स्कोर है 135 दो विकेट के नुक्सान पे प्लाइटेट डिलिवरी ओ स्टंप हो गई हेदर नाइट ने ले लिया है यहाँ पर विकेट ऐशली गाडनर का प्लाइटेट डिलिवरी कदमों का इस्तमाल करके बड़ा शौट खेलना चारी थी गाडनर पर रिचा घोश ने फुर्ती के साथ स्टंप कर दिया है ऐशली गाडनर को और इसी के साथ गुजरात का तीसरा विकेट गिरता हुआ तेरा दस मलव पाँच वर के बाद गुजरात का स्कोर है एक सो पैंटिस रन तीन विकेट के नुकसान पे हाइट को मिलेगी सफलता तेरा दस्मलव पांच वर के बाद गुजरात 135 रं तीन विकेट के नुक्सान पे तो 414 लाइक्स होगा है तबी मित्रों से आगर है अगर आपने अब तक लाइक बटन को दबाया नहीं तो जरूर दबा लें लाइक मिटर आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा और जैसी 500 लाइक्स होगा शियर्द गल भी आएंगी स्क्रीन पे और आपकी पसंदीदा धुन भी बजेगी अब शेक कुमार ने गाडनर को कप्तान रखा था हालिके देखे कुछ गेंदबाजी भी कर लेती हैं वो वो सकता एक दो विकेट्स अगर निकाले तो आपको अंक दिलाएगी और जब भी ड्रीम 11 पे टीम बनाए बनाता हूं मैं भी तो सबसे पहली यही सोच रहती कि जो भाई उन्चास रुपे लग रहे हैं वो कम से कम वापस आ जाए और लगग लगग हर एक दुकाबले पर आही जाती है कभी-कभी तो जादा भी आती है पर एक करोड कभी नहीं आया दोस्तों उसका इntजार है किसीने एक करोड आएगा उस जिनस तभी को पार्टी दिया जाएगा केम स्पोर्ट्स के दर्शकों को तो चली फिलाल तेरह दस्वलो पाँच ओर बीच जाने के बाद गुजरात का स्कोर एक सो पैंटिस रन तीन विकेट के नुकसान पे और की अगली गेंद नाइट की स्ट्राइक पे हैं हेमलता तो हेम विरता नई बल्लेबाज आई हैं बल्लेबाजी के लिए और आती ही पहली गेंद पे खाता खोल लिया है और की समापती हो गई है आट रन आये हैं पिछले ओवर से नाइट के इस ओवर से और एक सफलता भी उन्हें मिली है 14 ओवर बीट जाने के बाद गुजरात का स्कोर 136 रन तीन विकेट के नुकसान पे तो यहां से 6 ओवर का खेल बागी है 36 गेंदे बागी है देख रहे हैं 36 गेंदो पे गुजरात के टीम कहां तक जाती है यहां पिशिक भाई मैं तो भाई देखता हूँ मेरे 49 रुपए आ जाते हैं सोने से पहले तब चैन की नींद आती है वरना अगर ऐसा लगता है कि 49 रुपए चले गए तो नींद ही नहीं आती है राद भर पसीने आते रहते है ठंड में भी चौद अवर के बाद गुजरात 133 विकेट के नुकसान पर चली 15 रुपए उवर की होगी शुरुआत इर्फान भाई जुड़ चुके हमारे साथ इर्फान भाई आपका स्वागत है तो चली प्रीटी बोस एक और ओओर के साथ अपना तीसरा ओओर करेंगी इनके सामने है हीमलता ओओर की पहली गें उठा करके खेल दिया इस गेंड को विडिविकेट के दिशा पर गेंड हवापए है और गेंड पर दूरी भी है हेमलता ने तो छक्का लगा दिया बहुत ही शांदार छक्का हेमलता का तो हेमलता सोच करके आपको क्या लगा यह सीधी साधी महीला है इन्हों ते आते ही छक्का जड़ा है दोस्तों तो अदधस मलब एक ओवर के बाद गुजरात का स्कोर 142 रन तीन विकेट के नुकसान पे हाँ सदर लेंड आती तो और मज़ा था पर कोई बात नहीं सदर लेंड आप बाद में आएंगी और की दूसरी गेंद प्रिती बोस की सामने हेमलता हेमलता ने अभी चक्का जड़ा है हेमलता सुनकर के लगता है कि शायद यह चक्का नहीं मार पाएंगी पर दोस्तों ताबड तोड़ शुरुआ दिला दी है अगली गेंद एक बार फिट से पुल कर दिया है गेंद को आला कि गेंद कई स्कोर लेकी दिशा पे आपे खड़ी अकुर्ण ने इस गेंद को पकड़ लिया है रन लेने का मौका नहीं तो जतिंदर पाल जी कह रहे ही कि फाइनल स्कोर 189 का होगा और नितिन शर्मा कह रहे हैं कि क्या कल के मैच में कोहली का श्रतक आएगा देख रहा है क्या होता है पुझे लगता है कल कोहली अच्छा खेलेंगे इस बीच प्रीती बोस की गेंद और हेमलता ने एक बार फिर से बहुत शानदार शॉट खेला है कट किया है उप्स्रम की गेंद को पॉइंट की दिशा से गेंद निकलती हुई चली गई है चौके के लिए तो रूल हौदा का कहना एक सो पंचानवे से दो सो रन बन सकते हैं चौदा दस मलव तीन ओवर बीच जाने के बाद गुजरात का स्कोर 146 रन का तीन विकेट के नुकसान पे तो चलीए रन कती 10 के भीव पर पहुँच चुकी है बुरा नमानो कोहली है यहां रन मारते जारी है अब देखता है या शौथी गेंद पे क्या होता है तीन गेंदों पे 10 रन हेमलता ने बना लिया है इसे बीच अगली गेंद प्रिती बोस की फ्राइट डिलिवरी आपस्रम के बाहर इस गेंद को खेल दिया मिडविकेट की तरफ डीप मिडविकेट पे फिल्डर मौजूद एक ही रन मिल पाएगा तो अधर दसमलव चार वर के बाद गुजरात का स्कूर 147 रन है तीन विकेट के नुकसान पे और अब स्ट्राइक पे हर्लीन देवल आचुकी जो उनने 30 गिंदों पे 42 रन बनाया है तो आठ रन दूर है अपने अर्द्रशतक से और कितरे भाईयों को लग रहा है कि हर्लीन देवल आज के मुंकावले पे अर्द्रशतक लगाएगी अब को लगता है कि वह अर्द्रशतक लगाएगी तो चैट पे लिखेगा यस पारसी भी जीतेगा कहते भी इरफान भाई तो फ्यजज भाई कहा रहे हैं कि आज हरलिन डिवल शतक लगाएगी वहीं शेडो भाई का भी कहना है की अर्ध शतक लगाएगी वहीं शेडो भाई का भी कहना है हां और परमार भी doğru कहा रहा है, अमरेश यादव कहा रहा है इस बीच अगली गेंद एक बार फिट से बहुत ही बढ़िया शॉर्ट और इस बार हेमलता का दूसरा चौका चुका है सुल रना है इस ओवर से कुजरात का स्कोर 152 विकेट के नुकसान पे वहीं हमने पूछा था कितने लोगों को लग रहा है कि हरलिन देवल अर्दश्यतक बनाएगी तो अवदेश शाह भी यस कह रहे है राजिंदर कुमार जी यस कह रहे है इरफान भाई यस कह रहे है मुहमद किसर जी यस कह रहे है और जो उनका बिजनस मॉडल है वो हमें सब प्रॉफिट पे रहती है पर वो फ्रॉड नहीं करती है मैंनु प्लेट नहीं करती है मैंने इसाब से सभी चंगली गेंद और रेली जेस गेंद को उठा करके खेल दिया है लॉंग आपके दिशा पे बहुत ही शांदार शॉट हर् और करीब आचुकी है अर्दश शतक से सिर्फ तीन रन दूर है अपने अर्दश शतक से हर्लीन देओल तो चलिए ताबड तोड बल्लेबाजी लगातार जारी है ओवर की दूसरी गेंद सामना करती हुई हर्लीन देओल 35 गेंदों पे 47 रन अगली गेंद रूम बना इस गेंद को खेल दिया है लोंगान की दिशा पे बिलता हुआ एक रन तो नाइट की गेंद बाजी हो रही है और अब तक पहली दो गेंदों से पांच नन आ गया है अर्लिन देओल 48 पे अब पहुँच गई है नन स्ट्राइकर एंड पे हैं हेमलता पंद्रह दसमलव दोवर के बाद गुजरात 157 विकेट के नुकसान पे ओवर की तीसरी गेंद आ रही है हेदर नाइट की तरफ से कामने है हेमलता और यह अगली गेंद हेमलता का कैच ले लिया गया है नाइट को मिली दूसरी सफलता और इसी के साथ पंद्रह दसमलव तीन ओवर बीच जाने के बाद गुजरात का स्कोर 157 रन का चार विकेट के नुकसान पे तो हेमलता साथ गिंदु पे 16 रन बना करके नाइट के हाथों आउट हुई है उन्होंने अपनी सिपारी पे एक शक्का और दो चौका लगा और इसी बीच हम देख पा रहे हैं कि अमपायर यहाँ पर कुछ इशारा करते हुए टाइम आउट का इशारा लगता कर रहे है तो चली अब देखना है कौन आएगी क्या एनाबल सदर्लेंड होगी अगली बल्लेबाज तो आपके हिसाब से किसे भेजना चाहिए बल्लेबाजी पे अगली गेंद को खिलने के लिए मेरे हिसाब से सदर्लेंड को ही भेजना चाहिए अब शेक कुमार कही रहते कि वो आउट होगी और ये लिज़े वो आउट हो गई है दो सो एकीस रंद कह रहे हैं चाली कुमार देखना है गुजरात का कैस्कुर होता दस के उपर की रंगती चल रही और अब यहां से लगभग देखा जाए तो तार दस्मलव तीन उवर का ही खेल बाकी है तो आने वाली गेंदों पर तावड तोड और भी बल्लेबाजी होगी शायद सदर्लेंड होगी अगली खिलाडी जीहां फैयाज पटेल भाई मुझे भी लग रहा सदर्लेंड आएगी साइलेंट किलर भी सदर्लेंड की ही मांग कर रहे हैं और लाइक ए अगर बात करें तो 443 लोगों ने अब तक वीडियो को लाइक किया है करीब हैं हम लोग 500 लाइक से तो सभी मित्रों से अनुरोध है अगर आप लोग चाहें तो तुरंथ ही 500 लाइक करा सकतें लगभग 1500 लोग इस वीडियो को देख रहे हैं उसमें से अगर 60 लोग भी एक साथ वीडियो को लाइक कर दे तो हम लोग आसानी से 500 तक पहुंच सकते हैं और ये लिजे बहुत सारे लोगों ने भी कर भी दिया है ये लिजे हम लोग 450 के तो पार पहुंच गए हैं करीब हैं 500 के सभी मित्र एक साथ मिल करके कर दीजे वीडियो को लाइक और कहिए बुरा ना मानो होली है 462, 467 लाइक हो गए है 479 लाइक मिटर लगातार चालू है दोस्तों 472 क्या बात है 25 लाइक ही दूर रगए है 475 होगए है लाइक से अब बस 25 लोगों को चाहिए कि एक साथ मिल करके कर दें लाइक बटन पे प्रेस पर एक ही बार किजिएगा दोस्तों 15.3 वर के बाद गुजरात का 157 रन है चार विकेट के नुकसान पे और दोस्तों जितने भी नए मितन जुले हैं आप लोग हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और साथी नोटिफिक्षन आइकन को भी जरूर दबाईएगा आपकी आपका भी नाम स्क्रीन पे दिखाया जाए नितिन शर्मा करें कि होली की दिन बहुत एक्सिडेंट होता है हमारे यहां और यह उनको बोली कि अपने जो भी शहर के लोग है भांग कम पिया करें अपका कॉल कितने बजे से आ रहे हैं फयाज भाई कल बिलकुल सुबस से ही मैं आऊंगा पहली ही सत्र से नौ बजे से आही दक्तर जी जुड़ चुके है हमारे साथ राजिश कुमार जी जुड़ चुके है सावनो से तो आही जाओंगा पहली गेन से आपके साथ उपस्तित रहूंगा 15-10 पलव तीन ओवर के बाद गुजरात का स्कूर 157 चार विकेट के नुकसान पर और ये लिजे 484 लाइक्स करीब हम लोग दोस्तों सभी में तुरों से आग रहे हैं एक साथ मिलकर के वीडियो को लाइक करें ताकि 500 लाइक्स हो जाए और आपकी पसंदिता धुन भी बजे उसके बाद तो चरीए अगली गेंड ओवर की चौती गेंड नाइट की स्ट्राइक पर अब सदर्लेंड आ चुकी है तो कई सारे लोगों ने पहली कह दिया था कि सदर्लेंड आईगी है ये लिजिए सदर्लेंड आ चुकी है ओ कॉटन बोर्ड होते होते बची विड़ाप पे इस गेंड को खेला है मिलेगा एक रन तो सदर्लेंड हीनका नाम और पहले हमें लगता था कि किसी इस्थान का यह नाम होगा लेंड तो इस्थान का ही नाम होता है नीदर्लेंड न्यूजिलेंड और हमारे साथ हैं सदर्लेंड 15.4 वर के बाद गुजरात 169 विकेट के नुकसान पे 15.5 वर के बाद नाइट की आखरी गेंद स्ट्राइक पे हैं सदर्लैंड तो करीब हैं दोस्तों 490-491 लाइक्स हो गए हैं क्या बात है बहुत ही करीब अब हम लोग 500 लाइक्स है देख रहा है कौन मारता है 500 लाइक्स तो चली अब बढ़ेंगे अगली गेंद की तरफ और की अन्तिम गेंद होगी है स्ट्राइक पें सादर्लैंड रूम बना इस गेंद को खेल दिया है डीप एक्स्ट्रा कवर के दिशा पे बिल्डर मॉद्यू बहुत ही बढ़ या फिल्डिंग टाइव मार करके चौकी को बचाया गया है बिल जाएगा दो रन और इसी के साथ ओवर की समाप्ती हो चली है नौरन बने हैं इस ओवर से 16 ओवर बीच जाने के बाद गुजरात का स्कूर है 161 चार विकेट के नुक्सान पे चली लाइक मिटर पे एक बार ध्यान दे दे चार सौ अन्ठान बे हो गए है लाइक क्या बात दोस्तों और ये लिजे दो लोगों ने और कर दिया है विडियो को लाइक बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी मित्रों का तो 500 लाइक के आखड़े तक हम लोग पहुंच चुके हैं तो क्या बजाए जाए अपकी पसंदीदा धुन किसी ने चार बार लाइक को ठोक दिया चार बार मन नहीं ठोकना है दोस्तों बस एक बार ठोकना है बहुत बहुत शुक्रिया सभी मित्रों का लगातार वीडियो को लाइक करने के लिए अपना प्यार देने के लिए इस वीडियो को 511 लोगों ने कर दिया वीडियो को लाइक दॉल्ला उवर के बाद गुजरात का स्कोर 161 रन है चार विकेट का नुक्सान पे और ये लिजे अब आचुके है एलिस पेरी अपनी अगली गेंद के साथ अपनी आखरी ओवर के साथ पहली गेंद हो गए ये वाइड तो लावर गुजरात 162 चार विकेट के नुक्सान पे एलिस पेरी अपने चौथ हेवर के साथ पहली गेंद हो गई वाइड डालेंगे एक बार फिर से अपना पहला गेंद 510 लोगों का प्यार मिला है देख करके काफी अच्छा लग रहा 511-512 लोगों ने वीडियो को लाइक कर दिया थैंकि सो मच पर योट सपोर्ट दोस्तों रेडियो कमेंटरी जरूर करते हैं रेडियो कमेंटरी और ये लिजे से बीच अगली गेंद चौका जड़ दिया है हर्लीन देओल ने और चौक के साथ पूरा कली अवनार्द शतक शानदार बल्लेबाजी हर्लीन देओल की तो चलिए दोस्तों सभी मित्रों का स्वागत है गुजरात और बैंगलोर के बीच यह मुकाबला 16-10 मलव एक ओवर बीच जाने के बाद गुजरात का इसकोर 166 रन का चार विकेट के नुकसान पर और अभी अभी हर्लीन देओल ने अर्द शतक जड़ दिया है बहुत ही बेहतरीन आज खेल दिखाती भी हर्लीन देओल ने 35 गेंदों पे जड़ दिया है चलिए दोस्तों यह था रेडियो वाली कमेंटरी 16-10 मलव एक ओवर के बाद गुजरात का स्कोर 166 रन का चार विकेट के नुकसान पर 750 लाइक देखना होता है कि नहीं नितिन शर्मा जी फैयाज पटेल की गुजारिश पे हमने थोड़ी देर के लिए यहाँ पे रेडियो वाली कमेंटरी लाई तो चलिए फिलहाल लगातार चौके पे चौके लगते हुए चौकों का हैट्रिक लग गया है लगातार तीसरा चौका हरलीन डेओल की तरफ से और ये लगा डाबर चौन प्राश चौका तो लदस में लव तीन ओवर के बाद गुजरात का स्कोर 174 रन चार विकेट के नुकसान पे और की चौती गेन करती भी अलिस पेरी अब आग बबूला हो गई है गोरी थी पेरी अब हो गई है लाल देखना अगली गेन पे होता है क्या और एक बार फिर से एक बार फिर से बड़ा शौट और कैच ड्रॉप हो गया है डीट स्क्वेर लेक पे कैच ड्रॉप हो गया है हरलीन देओल का बिलेंगे दो रन पृति बोस उस फिल्ड गेन को नहीं पकड़ पाई और ऐसे में हर्ली इन देवल को मिला जीवन दान एलिस पेरी काफी गुस्ते से देखती भी पृति बोस की तरफ चली अगली गेन की तरफ बढ़ते हैं एलिस पेरी अपनी अगली गेन को करेंगे अब तक कोई सफलता नहीं मिल पाई है इन है अदमो का अस्तमाल इस गेन को खेला है कवर की दिशा पे फिल्डर मौजूद तो बिल्कुल ब्रेटली के स्टाइल से अभी गेंद फेका एलिस पेरी ने दो गेंदे बागी हैं देखना है इन दो गेंदों पे क्या कुछ करती है हर्ली इन देवल पर की आखरी गेंद एलिस पेरी की तरफ से आएगी स्टाइक पे है हर्ली इन देवल बासट पे हर्ली इन देवल ने अब आपके सदर्लेंड आ चुके हैं स्ट्राइक पे और बोड को जली अपडेट करना होगा और सदर्लेंड ने पुल कर दिया है गेंद इसको एले के उपर से गई है फॉर दी मैक्सिमम शानदार छक्का सदर्लेंड के बलने से आता हुआ बहुत ही शानदार बहुत ही जानदार पारी एनबेल सदर्लेंड के बलने से आया एक धुआधार छक्का और एलिस पेरी का यह ओवर काफी महंगा बीस रन आ चुके हैं स्ट्राइट के नुकसान पे तो चली 17 वर बीच चुके हैं गुजरात का स्कोर 181 रन और यहां से अगर 14 रन प्रती वर बनते तो 223 रन बन जाएगा गुजरात का स्कोर वहीं कर्रेंट रन गती के हिसाब से 213 रन बनेंगे तो मेरे ख्याल से 220 से 224 रन बननने चाहिए तो चली अब पाटिल आचिक ही है श्रेयांग पाटिल की गेंद बाजी लेगस्टम की लाइन और इस गेंद पे कोई रन नहीं मिलता हुआ बहुती चतुराई के साथ गेंद बाजी करती ही पाटिल स्टम्प हो सकती थी रिचा गोश गेंद को नहीं फकड़ पाई 17-10 मलव दो वर के बाद गुजरात का स्कोर 181 रन चार विकेट के नुकसान पे वर की तीसरी गेंद पाटिल की सामने हरली इन देवल अभी अभी स्टम्पिंग मिस किया है रिचा गोश ने पाटिल की तीसरी गेंद सामने है हरली इन देवल प्लाइटे डिलिवरी स्विप शॉट बहुत ही बढ़िया स्विप करती है गेंद गई है स्वैले के दिशा पे एक रन मिलता हुआ देवल को इन्होंने 41 गेंदों पे बना ली है 63 रन 17 दस्मलव तीन ओवर बीच जाने के बाद गुजरात का स्कोर 182 रन है चार विकेट के नुक्सान पे बागी तीन गेंदों पे देखना है क्या होगा सदर लेन आचुकी इन स्ट्राइक पे ताबर तोड़ बल्ले बाद है कामना करेंगी पाटिल की चौती गेंद का और ये लिजे पकदमों का इस्तमाल आगे बढ़ करके एक्स्ट्रा कवर और मिड़ आप के बीच से गेंद को निकाल दिया है चौके के लिए 17 दस्मलव चार वर के बाद गुजरात का स्कोर 186 रन चार विकेट के नुक्सान पे फिटा बड़ तोड बलेबाजी देखने को मिल रही इस वक्त इत्वी मित्र जोड रहे हैं विडियो को जरूर लाइक करें चानल को जरूर सब्सक्राइब करें अगर आपने अब तक चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अगली गेंद और इस गेंद से कोई रन नहीं आता हुआ अभी मित्रों से बार बार आग रहे हैं वीडियो को जरूर लाइक करें चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें दोस्तों 17-10 मेलों 5 वर बीच जाने के बाद अब आखरी गेंद से सिंगल भी आ गया तो 18-10 जाने के बाद गुजरात का स्कोर 187 चार विकेट के नुकसान पर देखना है आखरी दो वरों पर क्या कुछ होता है चली आखरी दो वर देखना है क्या कुछ होता है दोस्तों और अब सचदेवा जी जूड़ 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 ज तो श्रेयंकार राजेश पाटिल इस वक्त गेंद बाजी करती हुए और उन्हें अच्छी गेंद डाली है चलिए अब उनीस वाउवर देखता है कौन करने वाली तो रेरुका सिंग ठाकूर करने आई है यह उनीस वाउवर तो चलिए उनीस वाउवर की पहली गेंद आती हुई पाट्रब के बाहर की गेंद उठाकर के खेल दिया गेंद हवा पे है सदर्लेंड का विकेट मिल जाएगा बहुत ही बेहतरीन कैच पकड़ लिया गया है बहुत ही शानदार कैच पकड़ा है लॉंग ओफ फिल्डर ने और सदर्लेंड आउट हो गई है अठार दसमलव एक ओवर के बाद गुजरात 187 पाँच विकेट के नुकसान पे विडल ओफ दे बैट तो जरूर लगा पर लॉंग ओफ बॉंडरी से पहले कैच कर लिया गया बहुत ही बढ़िया कैच पकड़ा गया है अठार दसमलव एक ओवर के बाद गुजरात 187 रंद पाँच विकेट के नुकसान पे तो चलिए रिनुका सिंग ठाकुर अब अपने दूसरी गेन के साथ और कप्तान स्रेह राणा आ रही है बल्ले बाजी करने के लिए अगर आप तो कमेंटरी पे मजा आ रहा हो तो प्लीज हमें सपोर्ट करें सब्सक्राइब करें अपने दोस्तों को भी बताईएगा हमारी रीच थोड़ी घड़ गई है आजकल पर मस्ती नहीं घटी है और हम चाहेंगे कि सभी मित्र हमें वापत से सपोर्ट करें और पहले केम स्पोर्ट के हर एक वीडियो पे मिलियंस ओफ व्यूज आते थे पर कुछ समय से इस चैनल पे मैं काम नहीं कर पा रहा था और अब जब वापसी हुई है तो वाचिंग काफी घड़ गई है पर आप लोगों का अगर प्यार रहेगा तो हम लोग फिर पुराने बाई की तरह हैं जिनका नाम है नितिन शर्मा और दूसरी हैं खुशी और बागी कोई देखता ही नहीं था पर सभी के सपोर्ट से अब वापस से कम से कम सोलग सो लोग तो देख रहे हैं इस वीडियो को तो केम पंग पे भी आएंगे हम लोग केम पंग पे आंगे कल से हाना कि वन डे मुकाबले दोनों चैनल पे दिखाई देंगे आपको फिलाल 1810 मलव तीन ओवर के बाद गुजरात का स्कोर 188 रन पांच विकेट के नुकसान पे अचली रेनुका सिंग ठाकुर की चौथी गेंद श्ट्राइक पे रहेंगी हरलीन देवल थैंकि सो मच सब लोगों का रक्षा राम पांडे नितिन शर्मा यश हमार साथ दूल भाई अरे भाई दूला भाई जी आ गया है अब शेक भाई है अब शेक भाई ने कहता सदर्लेंड 20 रन से तहले आउट होगी और वो हो भी गई थी क्या बात है तो चलिए अब दो गेंडे बागी इस ओवर से बहुत ही अच्छा वरी आया है देखा जाए तो सदर्लेंड के आउट होने के बाद रन गती पे और भी गिरावट हो गई है और अब इस ओवर पे सिर्फ तीन रना है तो 19 वा और काफी बेहतरीन डाल रही है रेनुका सिंग पाँच वी गेंड के साथ रेनुका सिंग ठाकूर स्ट्राइक पे हर्लीन देवल और यह जिस गेंड पे भी एक ही रन आया है और इसी के साथ 18 दस्पलाव पाच वर के बाद गुजरात का स्कोर अब 191 रन का है पाँच विकेट के नुकसान पे चलिए अब 200 प्लस को बनने चाहिए अब देख रहा है कहां तक यह स्कोर पहुंसता है अब साथ गेंडे बागी है इस इनिंग पे आखरी गेंड इस ओर की रेनुका सिंग ठाकूर लेकर के आ रही है सामने है स्रहराणा अलो अशोक कुमार जी आपका धन्यवाद एप्पी होली टु यू रॉक जिंगु जी जो कहें पॉप्स्टम के बहर इस गेंड को खेला है डीप मिडविकेट के दिशा पर मिलेगा एक रन दूसरे लन के लिए भागपली है रन आउट हो जाएंगी और ऐसा लग रहा है रन आउट हो गई है हर्लींदेवल आने की थर्डम स्रेहराणा थी वह तो काफीर निराश हो करके वापस जा रही है स्नेहराना वाकिंग करना सुरू कर दिया है अब तक थर अंपायर का हलेकि डिसिजन नहीं आया है और ये लिजी अंपायर का डिसिजन आ गया है आउट का इशारा आपी दूर सिसरे है राणा डाइब तो जरू लगाई फिनोंने पर गेन तक क्रीश तक नहीं पहुंच पाई यहां सभी मित्र हमें याद रहते हैं लक्ष्मी कान जी जुड़ गए है राजिश कुमार जुड़ गए है रॉक निंगु जी जुड़ चुके हैं हेपी होली अलवक्यू ब्रदर्स तो अलवक्यू ब्रदर्स और सिस्टर्स चलिए उन्नीस ओवर और उन्नीस में उपर सिर्फ चार रना है और दो सफल ताइम मिली है टैंगलोर की टीम को उन्नीस ओवर के बाद गुजरात का स्कोर 191 पे रन है छे विकेट के नुक्सान पे तो सभी मित्रों से मैं गुजारिश करूँगा रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लोग लाइक जरूर करें इस वीडियो को 547 लोगों ने अब तक वीडियो को लाइक किया है अगर आप आप ट्रेडेक्स एप पे रजिस्टर नहीं किया तो यही मौका है जल्दी से जाईए और ट्रेडेक्स एप पे रजिस्टर कीजिए दोस्तों डाउनलोड करना काफी आसान है हमारे लिंक से जाएंगे आपको डाउनलोड का आप्शन मिलेगा और जब भी आप रेजिस्टर करें तो गेट 20 कोड का इस्तमाल करें वह प्रोमोशनल कोड है उससे आपको 20 रुपए मिल जाएंगे चली अब श्रियांका पाटिल को दी जा रही है बीसमी ओवर ओवर की पहली गेन मिड़ान पेस गेन को खेला है सिंगल के लिए 19 दस मलव एक ओवर भीद जाने के बाद गुजरात का स्कोर 193 रंका 6 विकेट के नुकसान पे ओवर की दूसरी गेन के साथ आ रहे ही है श्रियांक पाटिल सामने है बल्लेबाज गार्थ किम गार्थ आ गई है बल्लेबाजी पे हमें लगा ये पहली आएंगे पर थोड़ी लेट साहिए पर इन पाँच गेन्दों पर वह तावर थोड़ बल्लेबाजी करके दिखाने वाली है और ये लिजे जैसा हमने कहा था वैसा ही हुआ मार दिया है चौका रिवर्स स्कूप गेन गई थर्ड मैन के दिशा पर चार रन के लिए और चार रन के लिए नहीं गई है रेनुका सिंग ठाकुर ने इस गेन को रोक लिया है दो रन मिलेंगे 19-10 मेलब दोवर बीच जाने के बाद गुजरात का स्कूर 195 रन का है चे विकेट के नुकसान पे और की तीसरी गेन पाटिल की स्ट्राइक पे गार्थ पाटे डिलिवरी इस गेन को खेल दिया है कवर पे फिल्डर के ठीक पहले गिरी है गेन इसमरी ती मानदना के ठीक पहले गिरी गेन डाइव मारकर की काच पकड़ने की कोशिश थी पर रन नहीं मिल पाएगा 19-10 मेलब तीन ओवर के बाद गुजरात 196 रन है चे विकेट के नुकसान पे ओवर की चोथी गेन पाटिल की स्ट्राइक पे हर्लीन देवल हर्लीन देवल अब तक नाबाद हैं दोस्तों तो सिर्फ 565 ही लाइक्स हुए हैं दोस्तों और ये लिजे हर्लीन देवल को बोल्ड कर दिया है पाटिल ने सीधी गेन्द रूम बनाने की कोशिश गेन्द पे बोल्ड हो गई हर्लीन देवल पर बढ़िया पारी खेल करके आउट हुई है 45 गेन्दों पे शानदार 67 रन गुजरात का स्कोर 196 रन साथ विकेट के नुकसान पे तो काफी हद तक अच्छा कमबेक किया आरसीबी ने और एक समय ऐसा लग रहा था कि 225 रन बना जाएंगी गुजरात की टीम और इस वक्त सिर्फे 196 रन बने और दो ही गेन्दे बाकी है अर्लिन देवल 45 गेन्दों पे 67 रन बना कर तो ही आउट इन उन्होंने इस पारी पे नौ चौका और एक शानदार च्छका जड़ा है तो यहाँ पे अंगद सरोज जी जुड़ चुके हैं विलकम आपका स्वागत है हैपी होली टू यू ब्रदर तो गेन्दे बाकी है स्रेहा पार्टिल की पांच वी गेन्द का सामना करेंगी नई बल्लेबाज अब देखना वह नई बल्लेबाज कौन है और वह नई बल्लेबाज देखा जाए तो शुष्मा है और की अगली गेन्द फ्लाइटेट डिलिवरी खेला इस गेन्द को सीधे बल्ले से चौका बहुत ही बेहतरी चौका शुष्मा के बल्ले से आता हुआ उनीज दस मलों पाच वर गुजरात का स्कोर अब दो सो रन हो चुका इस चौके के साथ चलिए अब देख रहा है आखरी गेन्द पे क्या होता है पारी की आखरी गेन्द लेकर के पाटिल स्ट्राइक पे वर्मा ओर दिविकेट सारी है चलिए गुजरात की बल्ले बाजी हो गई है पूरी बीस ओवर हो गए है खत्म और बीस ओवर के बाद गुजरात का स्कोर है दो सो एक रन साथ विकेट के नुकसान पे तो श्रियांग पाटिल ने आखरी ओर पे दिये नौ रन और एक सफलता भी मिली उन्होंने हरलीन देवल का विकेट लिया था और हरलीन देवल ने क्या शानदा राजपारी खेली है तो सभी मित्रों का स्वागत है दोस्तों यह मुकावला चल रहा है गुजरात जायंट्स और रोयल चैलेंजर्जर्स बैंगलोर के बीच बहुत ही शानदार मुकावला और अभी अभी गुजरात की बल्ले बाजी खत्म हो चुकी है और गुजरात ने बना लिये है 200 और पे 201 रन तो आज का टॉस जीता गुजरात ने और गुजरात ने टॉस जीत करके किया पहले बल्ले बाजी करने का फैसला और पहले बल्ले बाजी करते हुए धुआधार तरीके से उन्होंने 200 के आगे रन को खड़ा कर दिया है तो चलिए आपको दिखाते हैं पूरी स्कोर कार्ड ये रहा स्कोर कार्ड गुजरात जायंट्स का 20 ओर पे गुजरात जायंट्स का स्कोर 201 रन है साथ विकेट के नुकसान पे तो शुरुआत की मेगना और सोफिया डंकली ने और डंकली ने क्या शांदार बल्ले बाजी दिखाई इस WPL का इस टूर्नामेंट का सबसे तेज अर्दशतक जड़ा मातर 18 गिंदो पे उन्होंने अर्दशतक जड़ा था उन्होंने 28 गिंदो पे बनाये 65 रन वहीं मेगना ने 11 गिंदो पे 8 रन बनाये थे अर्लीन देवल की पारी बहुत ही शांदार रही उन्होंने 45 गिंदो पे 67 रन बनाये और वहीं ऐशली गाड़नर ने 15 गिंदो पे 19 रन बनाये थेमलता ने 7 गिंदो पे अनावेल सदर्लेंड 8 गिंदो पे 14 रन स्नेह राना रन आउट होगे थी सस्ते में 2 रन पे किम गार्थ नाबात रही तीन पे और शुष्मा वर्मा ने 2 गिंदो पे बनाये 5 रन वहीं अगर हम बात करें गिंद बाजी की तो मेगान शूट आर्सीबी की तेज गिंद बाज उन्हें 4 और पे 36 रन दिये और 1 सफलता उन्हें मिली प्रिति बोष को कोई सफलता हासिल नहीं हुई 3 और पे 27 रन वहीं श्रेयांका पाटिल की अच्छी गिंद बाजी रही उन्होंने 4 और पे 32 रन देकर के 2 सफलता हासिल हुई तो ऐसे मैं देखा जाये तो गुजरात ज शांदार दो खिलारी जो बल्ले बाजी पे रही है वह हैं सोफिया डंकली और हर्ली इंदेओल डंकली ने 28 गेंदो पे ही 232 की स्ट्राइक रेट से 65 रन बनाया है अपने इस पारी पे उन्होंने 11 चौके और 3 चक्के लगाए वहीं हर्ली इंदेओल ने 45 गेंदो पे 67 रन बन के लिए पारी की शुरुआत इसमिर्थी मांदना करेंगी सोफी डिवाइन के साथ टीम में एक सबढ़कर एक स्टार है दोस्तों टीम में एलिस पेरी हैं हिदर नाइट है और रिचा घोष है दिशाक कसात है तो बहुत ही अच्छी यहां पर बल्ले बाजी है आर्सीवी की देखना है क्या कुछ होगा दोस्तों वीडियो फे बने रही है अगर आपने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो जरूर कर दें दूसरी पारी की शुरुआत अपसे थोड़ी ही देर में होने वाली है फिर्दोस चौधरी भी जुड़ चुके हैं तेज प्रकाश यादो भी जुड़े हैं अविशेक कुमार हैं फैयाज पटेल हैं वैववफैक्ट हैं सभी मित्रों का बहुत-बहुत धनिवाद नूरूल होदा भी है जुड़े हुए तो चली क्या कुछ हुआ एक बार जली कि मैं तहे दिल से आप सभी लोगों का शुक्र गुजार हूँ और जितना भी मैं धन्यवाद बोल दूँ आप लोगों ने जितना की ऐस चैनल के लिए वह काफी कम रहेगा तो चलीए गुजरात की बल्लेबाजी हो गई है पूरी 20 ओवर हो गए है खत्म और 20 ओवर के बाद गुजरात का स्कोर है 201 रन 7 विकेट के नुकसान पे तो श्रेयांक पाटिल ने आखरी ओर पे दिये 9 रन और एक सफलता भी मिली उन्होंने हरलीन देवल का विकेट लिया था और हरलीन देवल ने क्या शानदार राजपारी खेली है तो सभी मित्रों का स्वागत है दोस्तों यह मकावला चल रहा है गुजरात जायंट्स और रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के बीच बहुत शानदार मकावला और अभी अभी गुजरात की बल्ले बाजी खत्म हो चुकी है और गुजरात ने बना लिये है 200 और पे 201 रन तो आ उन्होंने 200 के आगे रन को खड़ा कर दिया है तो चली आपको दिखाते हैं पूरी स्कोर कार्ड तो यह रहा है स्कोर कार्ड गुजरात जायंट्स का 20 ओर पे गुजरात जायंट्स का स्कोर 201 रन है साथ विकेट के नुकसान पे तो शुरुवात की मेगना और सोफिया डंकल ने और डंकली ने क्या शांदार बल्लेबाजी दिखाई इस WPL का इस टूर्णामेंट का सबसे तेज अर्दशतक जड़ा मातर 18 गिंदु पे उन्होंने अर्दशतक जड़ा था उन्होंने 28 गिंदु पे बनाए 65 रन वहीं मेगना ने 11 गिंदु पे 8 रन बनाए थे हरली इ उन्होंने 45 गिंदु पे 67 रन बनाए और वहीं ऐशली ही गाड़नर ने 15 गिंदु पे 19 रन बनाए हेमलता ने 7 गिंदु पे 60 रन अनावेल सदरलेंड 8 गिंदु पे 14 रन सनेह राना रन आउट होगे थी सस्ते में 2 रन पे किम गार्थ नाबात रही तीन पे और शुष्मा वर्मा ने 2 गिंदु पे बनाए 5 रन वहीं अगर हम बात करें गिंद बाजी की तो मेगान शूट RCB की तेज गिंद बाज ने 3 ओर की गिंद बाजी की उन्होंने अपने 3 ओर पे 26 रन दिये और 1 सफलता उने मिली एलिस पेरी को आज कोई भी सफलता नहीं हाथ लगी उनके 4 ओर से 43 रन आ गए वहीं रेनुका सिंग ठाकुन ने 4 ओर पे 36 रन दिये और 1 सफलता उने मिली पृति बोस को कोई सफलता हासिल नहीं हुई 3 ओर पे 27 रन वहीं श्रेयांका पाटिल की अच्छी गिंद बाजी रही उन्होंने 4 ओर की गिंद बाजी की 32 रन देकर के 2 सफलता ह हासिल हुई है तो ऐसे मैं देखा जाये तो गुजराज जैंट्स की टीम ने 201 रन बना लिये है और अब जवाब में आरसी भी को बनाने है 202 रन 120 गिंद पर तो आज की सबसे शांदार दो खिलाडी जो बल्ले बाजी पे रही है वो हैं सोफिया डंकली और हरली इंद देओल डंकली ने 28 गिंदो पे ही 232 की स्ट्राइक रेट से 65 रन बनाया है अपने इस पारी पे उन्होंने 11 चौके और 3 चखके लगा है वहीं हरली इंद देओल न बैंगलोर की टीम आएगी बल्ले बाजी करने के लिए पारी की शुरुआत इसमिरती मांदना करेंगी सोफिय डिवाइन के साथ टीम में एक सब बढ़कर एक स्टार है दोस्तों टीम में एलिस पेरी है हिदर नाइट है और रिचा घोष है दिशा कसात है तो बहुत ही अच गए है खत्म और 20 ओर के बाद गुजरात का स्कोर है 201 रन साथ विकेट के नुकसान पे तो श्रयांक पाटिल ने आखरी ओर पे दिये 9 रन और एक सफलता भी मिली उन्होंने हरलीन देवल का विकेट लिया था और हरलीन देवल ने क्या शानदा राजपारी खेली है तो सभी लिए है 200 ओर पे 201 रन तो आज का टॉस जीता गुजरात ने और गुजरात ने टॉस जीत करके किया पहले बल्ले बाजी करने का फैसला और पहले बल्ले बाजी करते हुए धुआधार तरीके से उन्होंने 200 के आगे रन को खड़ा कर दिया है तो चली आपको दिखाते हैं प यह रहा है स्कोर काड गुजरात जायंट्स का 20 ओर पे गुजरात जायंट्स का स्कोर 201 रन है साथ विकेट के नुकसान पे तो शुरुवात की मेगना और सोफिया डंकली ने और डंकली ने क्या शांदार बल्ले बाजी दिखाई इस डवलू पील का इस टूर्नामेंट का पर चाहिए उन्होंने 45 गंदों पे 67 रन बनाए और वहीं एशली गाड़नर ने 15 गंदों पे 19 रन बनाए घेमलता ने 7 गंदों पे 60 रन अनावेल सदर्लेंड 8 गंदों पे 14 रन सनेह राना रना रनाउट होगे थी सस्ते में 2 रन पे किमगार्च नाबाद रही तीन पे और सफलता उन्हें मिली एलिस पेरी को आज कोई भी सफलता नहीं हाथ लगी उनके 4 ओर से 43 रन आ गए वही रेनुका सिंग ठाकुन ने 4 ओर पे 36 रन दिये और एक सफलता उन्हें मिली पृति बोस को कोई सफलता हसिल नहीं हुई 3 ओर पे 27 रन वहीं श्रेयांका पाटिल की एक रन बना लिये हैं और अब जवाब में RCB को बनाने हैं 202 रन 120 गिंदो पर तो आज की सबसे शांदार दो खिलाडी जो बल्ले बाजी पे रही हैं वह हैं सोफिया डंकली और हर्ली इन देवल डंकली ने 28 गिंदो पे ही 232 की स्ट्राइक रेट से 65 रन बनाया है अपने इ शांदार मुकाबला चलता हुआ देखना है क्या कुछ होगा तो अब से थोड़ी देर पे रोयल चालेंजर्स बैंगलोर की टीम आएगी बल्ले बाजी करने के लिए पारी की शुरुआत इसमिती मांदना करेंगी सोफिय डिवाइन के साथ टीम में बढ़कर एक स्टार है दोस्तों टीम में एलिस पेरी हैं हिदर नाइट हैं और रिचा घोष हैं दीशाक कसाथ हैं तो बहुत ही अच्छी यहाँ पर बल्ले बाजी है आर्सिवी की देखना है क्या कुछ होगा दोस्तों वीडियो पे बने रही है अगर आपने अब तक वीडियो को लाइक नहीं कै तो जरूर कर दें दूसरी पारी की शुरुवात अपसे थोड़ी ही देर में होने वाली है तो चलिए गुजरात की बल्ले बाजी हो गई है पूरी बीस ओवर हो गए है खत्म और बीस ओवर के बाद गुजरात का स्कोर है दोसो एक रन साथ विकेट के नुकसान पे तो श्र बैंगलोर के बीच बहुत ही शानदार मुकाबला और अभी अभी गुजरात की बल्ले बाजी खत्म हो चुकी है और गुजरात ने बना लिये है बीस ओवर पे दोसो एक रन तो आज का टॉस जीता गुजरात ने और गुजरात ने टॉस जीत करके किया पहले बल्ले बाजी करने का फैसला और पहले बल्ले बाजी करते हुए धुआधार तरीके से उन्होंने दोसो के आगे रन को खड़ा कर दिया है तो चली आपको दिखाते हैं पूरी स्कोर कार्ड ये रहा है स्कोर कार्ड गुजरात जायंट्स का 20 ओर पे गुजरात जायंट्स का स्कोर 201 रन है साथ विकेट के नुकसान पे तो शुरुवात की मेघना और सोफिया डंकली ने और डंकली ने क्या शांदार बल्लेबाजी दिखाई इस डवलू पी यल का इस टूर्नामेंट का सबसे तेज अर्दशतक जड़ा मातर 18 गिंदो पे उन्होंने अर्दशतक जड़ा था उन्होंने 28 गिंदो पे बनाए 65 र बनाए घेमलता ने 7 गिंदो पे सोलर रन अनावेल सदर्लेंड 8 गिंदो पे 14 रन सनेह राना रना आउट होगे थी सस्ते में 2 रन पे किम गार्थ नाबाद रही तीन पे और शुष्मा वर्मा ने 2 गिंदो पे बनाए 5 रन वही अगर हम बात करें गिंद बाजी की तो मेगान शूट RCB की तेज गिंद बाज ने 3 ओर की गिंद बाजी की उन्होंने अपने 3 ओर पे 26 रन दिये और एक सफलता उन्हें मिली एलिस पेरी को आज कोई भी सफलता नहीं हाथ लगी उनके 4 ओर से 43 रन आ गए वही रेनुका सिंग थाकुन ने 4 ओर पे 36 रन दिये और एक सफलता उन्हें मिली पृति बोस को कोई सफलता हासिल नहीं हुई 3 ओर पे 27 रन वहीं श्रेयांका पाटिल की अच्छी गिंद बाजी रही उन्होंने 4 ओर की गिंद बाजी की 32 रन देकर के 2 सफलता हासिल की और हे आरसीवी को जीतने के लिए बनाने हैं 202 रन 120 गेंदो पर तो पहले बल्ले बाजी करते हुए गुजरात वूमन्स की टीम ने बना लिए 201 रन और बहुत ही शांदार पारी रही दंकली और हरलीन देओल की रेंचेज में आप सबका स्वागत है दोस्तों दंकली और हरलीन के आकरमक अर्दशतकों की वदद से गुजरात ने दोसों का आकड़ा पार करनी लिया है और अगर बैंगलूर को दो अंक कमाने हैं तो उसे इस रिकॉर्ड लक्ष को हसिल करना होगा और दोस्तों अच्छी बात यह है कि इस पिछ पे जो गेंध है वो अच्छी तरीके से बल्ले पे आ रही है तो देखा जातों जो पिछ है यह बल्लेबाजों के लिए काफी अनुकूल माना जा रहा है तो ऐसे में देखना है किस परकार की हमें बल्लेबाजी देखने को मिल है ऐसे में गुजरात अपनी पहली जीत की तरफ अरहाल में बढ़ना चाहेगी चलिए अब देखना है क्या होगा स्रेहराना की कपतानी में गुजरात की टीम क्या इस रंचेज को केज करने में बैंगलोर को रोक पाती है नहीं इसमृती मांदना पहुंच चुकी है अब क्री पे इसमृती मांदना एक शांदार खिलाडी 248 मैचेस में 6000 से जादा रन है उनके करियर में और हम देख पार है किम गार्थ आ गई है गेंद बाजी के लिए 156 मुकावलों पे 149 विकेट है देखना है क्या 150 विकेट अपना आज ले पाते है या नहीं तो तेज गेंद करके आते हुई इसमृती मांदना के लिए किम कार्थ इतने भी मित्र जूल रहें वीडियो को जरूर लाइक करें अगर आपने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो चानल को जरूर सब्सक्राइब किजेगा अगर आपने चानल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चल कीपर के पास तो 119 गेंदों पे RCB को जीतने के लिए बनाने हैं 202 रन और की दूसरी गेंद आने वाली है किमगार्थ की तरप से थेज गेंद बाज किमगार्थ आती हुई सामने हिस्पिरिती मांदना और ये लेजिए रन के शुरुआ चौके के साथ दूसरी ही गेंद पे बहुत शानदार पुल ओ चौका नहीं मिला है बहुत ही बड़ी अफिल्डिंग हो गई है दोस्तों फाइन लेके दिशा पे दो ही रन मिल पाएगा शानदार फिल्डिंग वहाँ पे खड़ी फिल्डर के द्वारा बिल्कुल चौके को बचा लिया गया है तो किम गार्थ जिन्होंने तीसरे मुकावले पे यूपी के खिलाफ पाच सपलताएं हासिल की थी देखना है आज कैसी रहती है इनकी गेंद बाजी बहुत शानदार गेंद बाज है किम गार्थ करेंगे अपना अगला गेंद स्ट्राइक पे इस्मृती मांदना वर की तीसरी गेंद लेकर के आती हुई कार्थ और ये लिज़े अगली गेंद हो गई है वाइड तो उस वाइड के साथ स्कोर बढ़ करको हो चला है तीन रन का एक स्लिप खिलाली को लगा दिया गया एक खिलाली बैकवर्ड पॉइंट पे खड़ी है जिस्मृती मांदना के लिए अगली गेंद के साथ आते भी किम गार्थ वर के दूसरी गेंद करेंगी सामने है बाइहाथ की बले बाज जिस्मृती मांदना जोरकर लेंद की गेंद पैड़ो पे लगी है और इस गेंद को फाइनले कितनी शापे खेल दिया है क्या गेंद जाएगी चार रन के लिए जी यहाँ गेंद पहुँच गई है चार रन के लिए लेग बाई पे चौका आता हुआ तीन गेंदों पे और सिबी का स्कोर हो गया है साथ रन का गेंदों पे अब र को जीतने के लिए बनारे हैं 955 रन अबी मित्रों का स्वागत है दोस्तों वीडियो को जरूर लाइक करें अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो अगली गेंद आपस्टम के बाहर की इस गेंद को खेल दिया है कवर की निशा पे डीप कवर पे फिल्डर मौझूद है एक रन मिलता हो इसमरिती मांदनों को और अब स्ट्राइक पे डिवाइन आएंगी पॉइंट और कवर की रीजन पे फिल्डर बोल लगाया अभी अभी किम गार्थ की गेंद पे एक अप्तान स्रिहराना ने गार्थ की पाँच भी गेंद स्ट्राइक पे डिवाइन ओबर दी विकेट साती भी गेंद बाज किम गार्थ एक स्रिप खिलाली मौजूद एक खिलाली बैकवर्ड पॉइंट एक पॉइंट एक कवर और एक एक्स्ट्रा कवर पे मौजूद और ये एक मेड़ पे भी खिलाली को रखा गया है अगली गेन और एलीजे इस गेन को कवर और पॉइंट के बीच से निकाल दिया है मिलेगा एक दो रन टीप कवर पे भी एक खिलाली माजू तो आप स्टम पे काफी पहरा रखा गया था डिवाइन के लिए पाज गेन बीच जाने के बाद और आरसीवी का स्कोर है नौर अंका बिना किसी विकेट के नुकसान पे विकास कुमार जी जुड़ चुके हैं हमारे साथ बहुत बहुत धन्यवाद विकास जी आपका स्वागत है अगली गेन किमकार्थ की आखरी गेन्धों की सोवर की इनके सामने है आरसीवी की कप्तान इस्पनिती मांदना वर्दी विकेट साथ ही गेन्ध बाज इस गेन्ध को खेला है मिड़ विकेट की दिशा पे एक ही रन मिल पाएगा एक ओवर बीज जाने के बाद आरसीवी का इसको नौरन बिना किसी विकेट के नुकसान पे पहले वर्चा है नौरन और अब यहां से 114 गेन्धों पे आरसीवी विमन को जीतने के लिए बनाने है 113 बेरन करन्ट रन गलती है नौकी रिक्वार्ड रन नेट है दस दसमलव एक च्छे की तो चलिए देख रहा है क्या यहां पर इस बड़े चेश को हासिल करने में काम्याब हो पाती है आरसीवी की टीम या नहीं और दोस्तो पांसो आठासी लोगों ने वीडियो को लाइक किया देखना है क्या बार और लोग मिलकर के अगले दो वर के अंदर लाइक को बढ़ा पाते है या नहीं दूसरे वर की होगी शुरुआत देखना है कौन आती है गेंद बाजी पर स्ट्राइक पे डिवाई पांसो नबबे पांसो क्या बे क्या बात दोस्तों आप सभी मित्रों ने तुरंत ही लाइक करना शुरू कर दिया देखके काफी अच्छा लगा थैंक्यू सो मच पर यू गवर अपने पहले वर के साथ इस्पिन गेंद बाज है बाया हाथ से गेंद बाजी करती है बिलकुल फुल्दीप यादव की याद दिला देती है जिस परकार की बगेंद डालती है पहली गेंद इस गेंद को मिड़ान के दिशा पे खेला डिवाई ने सिंगल के लिए और दूसरी गेंद के साथ इस्ट्राइक पे कप्तान इस्मृती मांदना आगे बढ़ करके लॉंग आपक के फिल्डर से मिस्टेक हुई है गेंद जाएगी लॉंग आपक पे चार रन के लिए ऐसा लगा मानो मिड़ पे फिल्डर अगर चाहता तो कैच ले सकता था तो वहां की फिल्डर इस कैच को लेने में नाकाम्याब रही और गेंद गई सीधा चार रन के लिए यहां दोस्तों फिल्डर के ठीक पहली गिरी है गेंद और ऐसे में चौका मिलता हुआ इसमनिती मानदना को अगली गेंद एक बार फिट से इस गेंद को खेला है मिड़ आप के शेतर पे फिल्डर नहीं इस गेंद को रोक लिया है कोई रन नहीं मिलता हुआ एक दस मेलव तीन ओर के बाद RCB 14 बिना किसी विकेट के नुकसान पे चौती गेंद के साथ कवर आती ही सामने है मानदना पैटे डिल्वरी इस गेंद को ठाकर के खेल दिया लॉंग आप के दिशा पे गेंद हवा पे है और लग रहा है कि गेंद जाएगी चार रन के लिए जी हाँ दोस्तों इस प्रिती मानदना का चौका आता हुआ तो दो चौके लग चुके हैं सोवर पे एक दस मलव चार रोर के बाद RCB का स्कौर है ठारा रन का बिना किसी विकेट के लुकसान पे 110 गेंद बाकी है जीतने के लिए चाहिए 184 रन आच भी गेंद लेकर के आती ही कवर स्ट्राइक पे स्मृती मानदना कवर की पांच भी गेंद राइटर डिलिवरी एक बार फिट से बड़ा शॉट इस बार गेंद हवाँ पे है स्ट्रेट की दिशा पे गेंद कई है और ये लिजे ठीक सीमा रेखा के पास फिल्डर मौजूद एक रन लेने का मौका सदर लेन ने एक अच्छी फिल्डिंग की है एक दसमलो पांच और बिज जाने के बाद आर्सिबी का स्कोर 19 रन बिना किसिफिकेट के नुक्सान पे और अब सोफिया डिवाईन आ चुकी है बल्ले बाजी पे सामना करेंगी कवर की आखरी गेंद का इस गेंद को लंगाउन पे खेला है एक रन के लिए तो या रन आए कवर के इस ओवर से तो ओवर बीज जाने के बाद आर्सिबी का स्कोर 20 रन बिना किसिफिकेट के नुक्सान पे तो यहां से अब 18 ओर पे आर्सिबी को जीतने के लिए 182 रन चाहिए रिक्वार्ड रन रेट है 10 दस दस पलव एक एक का करेंट रन गती है 10 की तो अब तक अच्छी शुरुवात मिल है आर्सिबी को देखना है तीसरे ओर पे क्या कुछ होता है किम गार्थ अपने दूसरे ओर के साथ आ रही है इनके सामने है सोफिया डिवाइन और पहली गेन बड़ा शॉर्ट बल्ले का बाहरी हिसा और गेन गई चार रन के लिए थर्ड मैन की दिशा की तरफ पच्छी गेन थी बाहरी किनारा पाने में काम्याब तो जरूर हुई थी कार्थ पर गेन गई तेजी के साथ थर्ड मैन की दिशा पर वहाँ कोई फिल्डर नहीं और इसमें चार रन मिलता हुआ डिवाइन को और कि दूसरी गेन करते थी गार्थ सामने है डिवाइन और ये लिए एक और चौका शॉर्ट पिस डिलिवरी बेहतरीन पुल गेन कई मिडविकेट की दिशा की तरफ मिलेगा चौका दो गेंदों पे लगातार दो चौके तो चलिए लगातार दो गेंदों पे चौका आया है हमारे साथ लाल बहादूर महतो जी जुड़ चुके हैं अमन यादव जी जुड़ चुके हैं सभी मित्रों का धन्यवाद जुड़ने के लिए वीडियो को जरूर लाइक करें चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें वरकित तीसरी गेंद किम गार्थ की स्ट्राइक पे है डिवाइन दो गेंदों पे दो चौके आ चुके हैं देखना है अगली गेंद पे क्या होता है अगली गेंद इस गेंद को खेल दिया है मिड ओफ की दिशा पे फिल्डर के पास गई ही गेंद कोई रन लेने का मौका नहीं दो दसमाल अव तीन ओर बीच जाने के बाद आर्सिवी का स्कोर है अठाइस बिना किसी विगेट के नुकसान पे पांदरा इनने नौगेट लोपे बार हर रन बना है पॉर की चौती गेंद के साथ किमगार्थ आती हुई सामने है इवाईन अपस्टम के बाहर की गेंद इस गेंद को खेला मिडव तो और ऐसा लग रहा है कैच पकड़ा गया जी नहीं कैच ड्रॉप हो गया है मिडव की फिल्डर के ठीक पहले गिरी गेंद और यहाँ पे जीवंदान मिलता हुआ डिवाईन को को दस में लव चार वर आर सीवी अठाइस बिना किस्विकेट के नुकसान पर अगया और दोस्तों गेंद बल्ले के से ठकरा इनके बाद जमीन पर जाकर के लगी थी तो ऐसे में भी नौटाउट ही दी जाती अगली गेंद के साथ आते हुए किम गार्थ सामने हैं डिवाईन और जिवी गेट सारी तेज गेंद बाज आप्सिन के बाहर की गेंद आउट स्विंग डिलिवरी इस गेंद को खेल दिया है कवर की दिशापे डिप कवर पर फिल्डर मौजूद एक रन मिलता हुआ बल्ले बाज डिवाईन को उनने अब तक 8 गेंद पर 12 रन बनाये हैं इस पर फिल्डर मान्दना कभी स्वोर 9 गेंद पर 12 रन कही है और की अंतिम गेंद आती हुई अब तक इस ओर पर 9 रन आये हैं पहरी 2 गेंद पर चौका लगने के बाद किमगार्थ ने बाकी 3 गेंदों को बहुत ही अच्छी तरीके से डाला है डालेंगी इस ओर की अंतिम गेंद स्ट्राइक पर है स्मृती मान्दना और ये लिजे आखरी गेंद पर भी चौका बहुत शांदार शौर्ट एक्स्ट्रा कवर पर ताकतवर चौका लगाती भी स्मृती मान्दना तीन ओवर बीज जाने के बाद आरसी भी विमन का स्कोर हुआ तैंतिस का बिना किसी विकेट के नुक्सान पर तो यहां से अब 102 गेंदों पर बनाने 179 रन हर एक ओवर पर बनाने 1924 की रफ्तार से फिलाले 11 रन प्रती ओवर की और 60 से रन बन रहे हैं और आरसी भी ने 3 ओवर पर ही बना डाले हैं 33 रन तो च्या आरसी भी आज अपने पहले जीत की तरह बढ़ रही और यह लिए छे सो से जादा मित्रों ने वीडियो को लाइक किया है तो इसी बात पर बजाते हैं आपकी पसंदीदा धुन बहुत धन्यवाद इस सभी मित्रों का वीडियो को लाइक और चैनल को सब्स्क्राइब करने के लिए तो चलिए अब चौत है वर पर देख रहा है कौन आती है गेंदबाजी पे तो कवर आ रही है आपकी जगाडनर आ रही है कवर के स्थान पे तो चलिए अब आशली गाडनर करिंग की गेंदबाजी इनके सामने है डिवाइन ओवर की पहली गेंद फ्लाइट डिलिवरी लेकिस्टम की लाइन रूम बनाया इस गेंद को खेल दिया है स्कॉयल लेक की दिशा पे मिल जाएका चौका लगातार चौके आते जा रहे है आरसीवी की बल्ले बागों की तरफ पे तीन दस मलब एक और बीच जाने के बाद आरसीवी का स्कॉर 37 रन है बीना किसी विकेट के नुक्सान पे 101 गेंद जीतने के लिए चाहिए 165 रन अगली गेंद फ्लाइटे डिलिवरी इस गेंद को खेला है पॉइंट पे फिल्डर ने गेंद को पकड़ दिया है पॉइंट पे खड़े फिल्डर ने रन लेने का मौका नहीं तो चली देखना एशली गार्णनर क्या विकेट लेपाने में काम्याब हो पाती है नहीं डालिंग ये ओवर की तीसरी गेंद स्ट्राइक पे है डिवाइन एक्टे डिलिवरी कदमों का इस्तमाल गेंद को खेला है मिड़ॉफ की तरफ इस गेंद को कुछ हद तक रोकने में काम्याब रही गार्णनर गती को रोक दिया है और ऐसे मिड़ॉफ की फिल्डर ने आसानी के साथ गेंद को रोका है और इस बीच एक रल लेने का मौका ड गेंद बाजी ओप्स्रम की लाइन इस गेंद को खेला है पॉइंट के दिशापे एक रन मिलने का मौका रन आउट होने के संभावना पर थ्रो काफी दूर था गेंद बाज से नन स्ट्राइकर एंड के काफी दूर थी यह थ्रो और ऐसे में रन आउट होते होते बच गई इस मौती मांदरा तीन दस में लव चार वर बीच जाने के बाद आर सीवी का इसकोर 49 रन है बिना के सिवी केट के नुकसान पे अगरी गेंद इस गेंद को खेला है कवर की दिशा पे अम अपके जब मिड आप की दिशा पे फिल्डर ने बहुत ही बढ़िया फिल्डिंग की वहाँ पे ख़ली फिल्डर मांसी ने कोई रन लेने का मौका नहीं इस ओवर की अंदिम गेंद आ रही है अश्ली गार्डनर की अपता के सिर्फ 6 रना है इस ओवर से तो काफी किभाईती गेंद बाजी रही देखना आखरी गेंद पे क्या होता है पाइटे डिलिवरी इस गेंद को खेला है मिडॉन पे एक और अच्छे सिर्फ सिंगल के लिए तो एक अच्छे ओवर की समापती हुई गार्डनर की तरब से सिर्फ 7 रना है इस ओवर से तो पावर प्ले के दौरान 17 रना एक अच्छे ओवर की संकेत है चार ओवर बीद गए हैं और RCB का स्कोर है 40 का बिना कोई नुकसान के यहां से 96 गेंदों पे जीतने के लिए चाहिए 162 रन अलिए अब पावर पे देख रहा है किसे गेंद थमाती है तने हिराना जो की कप्तार है आज के मुकावले पे गुजरात की 202 रनों का टार्गेट है और फिलहाल 40 रन बन चुके है मांच में वर की शुरुवात देखना है कौन आ रहे हैं गेंद बाजी पे तो ऐसा लग रहा है कि किम कास जिनी सदर्लेंड आ गई है एना बेल सदर्लेंड आ चुकी हैं गेंद बाजी पे अपना पहला वर करेंगी इनके सामने है बल्ले बाज दिवाइन पहली गेंद लेक्स्टम की लाइन इस गेंद को हलके हाथों से खेला इस फेले की दिशा पे एक रन के लिए ओ दूसरे रन के लिए भाग पड़ी है और ऐसा लग रहा चौका हो गया है जी हाँ दोस्तों पहली गेंद से आ गया है च चार दसमल अप एक ओवर बीच जाने के बाद आर से भी कैस्कोर है चवाली से बिना कोई नुकसान के दूसरी गेंद के साथ सदर लेंड आती हुई सामने है डिवाइन दूसरी गेंदात्वी और ऐसा लग रखिया है अमपायर चेक करने हैं बाड़ी को परसाफ चौका है इसमें अमपायर का इशारा आ चुका है चौके का प्रदर लेंड अपनी दूसरी गेंद के साथ सामने है डिवाइन और यह एक और चौका इस बार लग आप के दिशा पे बहुत शांदार शांट डिवाइन के बल्ले से आता हुई दो गेंदों पे लगातार दो चौके तो तावड तोड बल्ले बाजी चल रही है बैंगलोर की 94 गेंदों पे जीतने के लिए चाहिए 154 रन तो फिवाइन 15 गेंदों पे बना लिये हैं 26 रन सामना करेंगे सुवर की तीसरी गेंद का और ये लिजे अगली गेंद पे एक और चौका गेंद बाज के ठीक सर के ओपर से गेंद काई है तीसरे चौके के लिए और इसी के साथ 50 रन भी पूरे हो गए है आरसी वी के तो काफी महंगा ओवर आता हुआ सुवर के तरब से चार दस मलव तीन ओवर के बाद आरसी वी 52 बिना कोई विकेट के नुकसान पे सुथी गेंद स्ट्राइक पे रहेंगी डिवाइन अब क्या करेंगी सुथर लैंड फुल टास डेलिवरी खेल दिया इस गेंद को स्पैलेक के दिशा पे इप स्पैलेक पे फिल्डर मौजूद मिलेगा एक रन फुल टास गेंद थी कहीं अमपायर नो बॉल तो नहीं देंगे जिन ही नो बॉल का इशारा नहीं आया है टार दस मेल लब चार वर बीच जाने के बाद आरसी वी का स्कोर है तीर पन रन का वर की पांच भी गेंद के साथ सदर लैंड आती ही सामने है मांदना अब ही घातक के तेज गेंद बाज है सदर लैंड टाट प्रिज डिलिवरी पुल कर दिया गेंद को विड़ विकेट के दिशा पे गेंद तेज से जाती वी पर बहुत ही बढ़िया फिल्डिंग चौके को बचा लिया गया है एक ही रन मिलेगा तो डंकली ने शांदार डाइव मारतवे गेंद को रोक लिया है मांदना ने अब तक 12 गेंद पर 15 रन वहीं दूसरी छोर पे डिवाइन ने 17 गेंद पर 30 रन बना है तो आखरी गेंद का सामना करेंगी सोफिया डिवाइन गेंद बाजी पे है सदर लेंड सदर लेंड के इस ओवर पे काफी रन गए है आखरी गेंद पॉइंट पे गई गेंद कोई रन लेने का मौका नहीं तो इस ओवर से 14 रन आ चुके हैं पाच ओवर बीच जाने के तो चली अब देख रहा है कौन होगी वक्त गेंद बाज निकालेंगी पहला विकेट चली गाड़नर आ गई हैंगे इंद बाजी पे अपना दूसरा वर करने के लिए पहली गेंद कोई रन नहीं आता हुआ पहली गेंद से पांच दसमेल अब एक वर बीच जाने के बाद आर्सीबी का स्कोर है चबवन रन बिना कोई विकेट के नुकसान पे और इलिए इसमीच अगली गेंद हवा पे है गेंद पकड़ ली जाएंगी इस मृतीम मांदना एक बार फिर सस्ते में हो गई है आउट चौदह के अंदू पे ठारा रन बना करके गाड़नर के हाथों कैच हो गई इसमृतीम मांदना तो आर्सिबी को बड़ा जटका सलावी बल्लेबाज आर्सिबी की कप्तान इसमृतीम मांदना ठारा रन बना करके कैच आउट हो गई है पांच दसमल अव दो वर के बाद आर्सिबी विमन का स्कोर चववन रन एक विकेट के नुकसान पे तो गाड़नर को मिली पहली सफलता और जितने भी में तो जोड़ रहे हैं जरूर वीडियो को लाइक करें चानल को सब्सक्राइब किजिएगा अगर आपने अब तक चानल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो तो चलिए अब बढ़ते हैं आगे देखते हैं अगले गेन को कौन खेलने वाला है तो अब इस प्रिती मांदना के आउट होने के बाद पिलहाल यहां बल्ले बाजी पे एलिस पेरी लग रहा है आ रही है यहां दोस्तों एलिस पेरी है अगली बल्ले बाज सामना करेंगी गाड़नर का गाड़नर वर्सेज पेरी लगेन सीदे बल्ले सेज गेन को हलके हाथों से खेला है पेरी ने कोई रण नहीं आता हुआ तो बिलकुल शेन वाटसन की तरह खिलाली है अच्छी थेज गेंद बाज होने के साथ साथ अच्छी टॉप ओडर की बल्ले बाज भी है पेरी 328 मैचेस का इनका अनुभव है टी 20 में बहुत ही अनुभवी और ये लिजे आते ही चौका भी जड़ दिया है लिस पेरी का बेहतरीन चौका आता हुआ पाल्जस मलव चार वर पे आर सीवी विवन 58 रन एक विकेट के नुखसान पे 86 गेंदों पे जीतने के लिए चाहिए 144 रन अगली गेंद पेरी की पैट के डिलिवरी अंदर आते ही गेंद राय के साथ गेंद को मोड़ा है स्कार लेकी दिशा पे मिलेगा एक रन अंतिम गेंद इस ओवर की अब तक 5 रन आ है और एक सफलता भी मिली है गाड़नर को अपस्टों के बाहर की गेंद खेला है कवर पे फिल्डर के पास सीधा गेंद गया कोई रन नहीं आता हुआ आखरी गेंज से पाच रन मात रहा हैं सोवर से और एक सफलता भी मिली है गार्डनर को छे ओवर बीद गए हैं और छे ओवर के बाद RCB का स्कोर है उन सट रन एक विकेट के नुकसान थे छे ओवर के बाद RCB का स्कोर है उन सट रन एक विकेट के नुकसान थे साथ वेवर के होगी शुरुआत देखना है कोन आती है गेंद बाजी पे कमर को गेंद थमा रही है वहां की कप्तान स्रहराणा अपना दूसरा वर करेंगी तनुजा कमर सामने है बल्लेबाज डिवाइन अपकी जब पेरी थी बल्लेबाजी पे और पेरी ने अभी अभी मिड़ॉन पे एक सिंगल ले लिया है इस ट्राइक पे अबाएंगी डिवाइन पिशली 6-10 मलब एक वर बीच जाने के बाद RCB का स्कोर है साथ रन का एक विकेट के नुकसान पे अगली गेन आपस्टम के बाहर की इस गेन को खेला है विड़ॉप के दिशा पे मिस्फिल्डिंग हुई है पर लॉंग आप पे फिल्डर मौजूद मिलेगा एक रन अच्छे दस मलब दो वर के बाद RCB एक साथ एक विकेट पे वर की तीसरी गेन लेकर क्या रही है कमर प्लाइटे डेलिवरी लेक स्टम की गेन इस गेन को लॉंग आन के दिशा पे खेला है आगे बढ़ करके कल्ले बाज ने मिलेगा सिंगल और अब वापस से डिवाइन आ चुते हैं स्ट्राइक पे पहले तीन गेन पे तीन सिंगल सा है देखना है चौथी गेन पे क्या होता है पर की चौथी गेन लेकर क्या आती भी कमर राइटे डेलिवरी लेक स्टम की लाइन एक बार फिट से अच्छी गेन कोई रन नहीं आता हुआ तो पहली चार गेंदों पे सिर्फ तीन रन आये हैं आखरी दो गेंदों पे देखना है क्या कुछ होता है कि अगली गेंदात भी ओहो आगे फट कोई मौका नहीं दे रही है रूम बनाने का कमर कोई रन नहीं आता हुआ तो अब तक का बहतरीन ओवर कमर का यहां आता हुआ अग्दि गेंद डालेंगे सामने हैं डिवाइं और इस गेंद पे भी कोई रन नहीं तो आखरी के तीन गेंदों पे तीन डॉट्स आ है मातर तीन ही रन आया है इस ओवर से साथ ओवर के बाद RCB विवन बासट एक विकेट के नुकसान पे बचे 13 ओवरों पे यानि की 78 गेंदों पे RCB को जीतने के लिए बनाने हैं 146 रन चली अब आठ पे ओवर की तरब बढ़ते हैं पेलिस पेरी रहेंगे स्ट्राइक पे और अब यहां से रन रेट जो है वो लगभग 11 रन तती ओवर का पहुंच चुका है जो लगता है शायद अगले ओवर पे ताबड तोड बल्ले बाजी आने वाली है तो चली आठ पे ओवर की होगी शुरुआत स्नेह राणा खुद आई हैं गेंद बाजी करने के लिए कप्तान स्नेह राणा के गेंद बाजी सामने है एलिस पेरी पहली गेंद सीधे बल्ले से खेला है गेंद वापस से स्नेह राणा के ही पास कोई रन नहीं आता हुआ पहली गेंद से और की दूसरी गेंद के साथ आते भी स्नेह राणा पैटे डिलिवरी और आगे बढ़ करके इस गेंद को लॉंगाउफ के दिशा पे खेल दिया गया है लॉंगाउपे खड़ी मानसी ने इस गेंद को रोका मिलेगा एक रन तो दोस्तो कल का मुकाबला होगा देली कैपिटल्स बना मुंबई इंडियन्स के बीच तो दो बड़े महानगरों के बीच मुकाबला है विमन्स प्रीमियर लीग का मुकाबला नंबर साथ और की अगली गेंद आती भी फ्लाइटे डिलिवरी इस गेंद को सीधे बले से खेल दिया है कोई रन नहीं मिलता हुआ साथ दस मलव तीरो और बीच जाने के बाद आरसी भी विमन्स तीरे सट रर है एक विकेट के नुकसान पे अगली गेंद इस गेंद को खेल दिया है लंगाउन के दिशा पे मिलेगा एक रन साथ दस मलव तीरो और और आरसी भी का स्कोर चौशट एक विकेट के नुकसान पे त्रहरणा अपनी पांच भी गेंद के साथ स्ट्राइक पे पेरी McD घर्मराज यादवजी जिड़ चुके हैं हमारे साथ धन्यवाद हमारे साथ एड़ पियर पतन जी जिड़ चुके हैं ज़ो आरसी भी को सपोर्ट कर रहे हमारे साथ विजय कुमार है, अमन यादव है, उंकार यादव है, अजब गजब फनी वीडियो है, सबका बहुत बहुत शुक्रिया जुड़ने के लिए और सभी मित्रों से मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि जरूर आप लोग वीडियो को लाइक करें, चानल को जरूर सब्सक्राइब करें, अगर आपने अब तक चानल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो और क्या अगली गेन, इस गेन को खेला है बैकवार्ट पॉइंट पे, पहला रन तेई से लिया, दूसरे रन के लिए भाग पड़ी हैं और पूरा भी गिया और इस सिंगल के साथ आरसीवी का स्कोर हो चला है च्यासट रनों का आट ओर बीद का है, आरसीवी ने बनाए च्यासट रन, यहां से अब 72 गेंदों पे जीतने के लिए चाहिए 136 रन दिकवाइड रन रेट है, ज्यार दस पलाव, तीन ये तीन का इसने हे राणा के पहले वर से मादर चाहर ही रना है, एलिस पेरी और डिवाइन काफी समल करके बल्लेबाजी करती हुए नजर आ रही है यहां कल मुकाबला है यश्वाई कल मुकाबला है टेस्ट मुकाबला है भारत और रास्ट्रेलिया के बीच पहला टेस्ट मुकाबला तो बस नहीं हम लोग जुड़ जाएंगे हमारे में चैनल की एम पंक पे आप लोग वहां जरूर आईगा तो चलिए अब सदर्लैंड आ चुकी है सदर्लैंड करेंगी अपना दूसरा और पहले और से चौदर रनाए थे अपने दूसरे और के साथ आते भी एनबल सदर्लैंड स्ट्राइक पे हैं बल्ले बाज सोफिया डिवाईन नहीं चैनल नेम इस के एम पंक इस गेन को खेला है विट विगेट के दिशा पे एक रन के लिए आठ विस में लब एक और के बाद आर्सिवी विमन सड़ सठ एक विगेट के नुकसान पे तो हरली इन देवल नंबर तीन पे पहुँच गई हैं सबसे जादा रन बनाने वाली खिलाडियों की सुची में हैली मैथ्यूज नंबर दो और एक नंबर पे है मेग लेनिंग और कल मेग लेनिंग दिखेंगे और हैली मैथ्यूज दोनों ही कल दिखने वाली है मुकाबले पे देली कापिटल्स और मुंबई इंडियन्स के बीच कल का मुकाबला होगा विमन्स प्रीमियर लीग का चली सी बीच सदर्लैंड आ रही है गेंद बाजी के लिए और एक बार फिट से लेकस्टम के बाहर की गेंद गेंद गई है सीधा फाइल लेकी दिशा पे चार रन के लिए और दोस बलव दोवर के बाद आरसीबी विमन्स एकटर रन एक विगेट के नुकसान पे यहां से सतर गेंद पे चाही एक सो एक तिस रन वरकि तीसरी गेंद सदर्लैंड की स्ट्राइक पे रहेंगी एलिस पेरी के एम पंक के एम और स्काट पी यू एन के पंक है वो नाव पी एन नहीं पी यू एन के है अगली गेंद मिलेगा एक रन आट दोस बलव तीन ओवर आरसीबी विमन्स एक विगेट के नुकसान पे यहां यही सही है बभभा भाई ने लिग दिया है कोवर की चौथी गेंद के साथ सदर लैन स्ट्राइक पे डिवाइन आपस्टम के काफी बाहर यह गेंद इस गेंद को खेला है फिल्डर मौजूद मिलेगा एक रन अब तक चार गेंदों पे सातर रना है देखना आखरी दों गेंदों पे क्या होता है आज भी गेंद के साथ ओवर दिविकेट से एनबल सदर लैन आती ही सामने है अलिस पेरी तारीता जोडने के लिए धन्यवाद आपका सब भी लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लोग जरूर लाइक करें वीडियो को अगली गेंद आपस्टम के बाहर की गेंद इस गेंद को खेला है बैकवाट पॉइंट पे फिल्डर वहां मौजूद कोई रन नहीं आता हो पुल कर दिया बहुत ही ताकतवर तरीके से पर मिड़ विकेट पर उतरी ही अच्छी फिल्डिंग हुई है दिलेगा एक रन आट रन आइस ओवर से नौवर बीच चुके हैं आरसीवी विमन चोहतर रन एक विकेट के नुकसान पर पुछलिए अब ग्यारह ओवर पर बराने 128 रन, 66 ग्यूंद पर बराने 128 रन, देखना है एक टाइस तरह से सफपारी को एलिस पेरी और डिवाईन आगे बढ़ाने वाली है केम पंक आपको नहीं दिख रहा है वैभव भाई ने नाम लिख दिया था यश भाई आपको उस नाम पर जाईए और चेक आउट किजिए यह हमारे केम स्पोर्ट के चैनल सेक्शन पर जाएंगे तो आपको वहाँ दिख जाएगा और इस वक्त दोस्तों मैं बता दूँ कि भारत और अस्ट्रेलिया का जो मुकाबला वह सुबह से होगा और उसका भी लुथ हम लोग साथ में उठाने वाले हैं जिए लिए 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 तो चलिए अब तस्वे और की होगी शुरुवात नौवर के बाद RCB विबन का स्कोर है 74 रंखा एक विकेट के नुकसान पे इवाइन और पेरी काफी समल करके बल्लेबाजी कर रही है इन्होंने 22 गिंदों पे मिल करके 20 रंड बना लिया है सब्सक्राइब करें अगर आपने अब तक चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चलिए अब शुरुवात होने वाली है मुकाबले की वापस से दस्वे वर्कियों की शुरुवात अच्छा इस पर मैं चैनल नहीं है क्या हो हो है कि मैं कर लूंगा ज़रूरूरू तो चलिए अब हम देख पा रहे हैं यहां पर गेंदबाजी पर स्नेहराना आ रही है अपने अगले ओवर के साथ तो अब और की पहली गेंद इसनेहराना लेकर क्या आत हुई लाइटर डिलिवरी इस गेंद को सी दबल से खेला गेंद वापस गई इस रहराना की पास एलिस पेरी इस वक्त क्रीस पे मौझूद ओवर की दूसरी गेंद स्नेहराना की गेंद बाजी पे है एलिस पेरी और ऐसा लग़ा है की स्नेहराना की हाथ में चोट आ गई है दोस्तों अपनी पहली गेंद को रोकने के ग्रम में चोटी लो गई है एलिस पेरी ने एक ताकतवर शॉट जड़ा था इस ड्राइव डमारा था और गेंद सीधा स्नेहराना के ही हाथ में जाकर के लगी है और ऐसा लग़ा है की उनकी उंगलियों पर चोट लगी है अब देखता है कितना गहरा यह चोट है ओहूँ ऐसा लग़ा है की चोट की वज़े से लगता हूने बाहर जाना पड़ सकता है फीजियों आ गई है ग्राउन पर तो चलिए अगर ऐसा होता तो गुजरात के लिए स्ट्रेट बैक हो सकता है क्योंकि इस नहीं हिराना मिडल ओवर्स पे बहुत इस शांदार गेंद बाजी करती है तो ऐसे में अगर उन्हें चोट लगती है तो यह निराश कर देने वाली बात होगी गुजरात के लिए करते हैं क्या कुछ होता है इस बीच सभी मित्रों से मैं बता दूं कि कल भारत और आस्फरिया के बीच चौथे प्रेटेस्ट मुकाबले की शुरुआत होगी और पहले दिन का खेल पहले सत्र सही हम लोग लुट पुठाएंगे के एम पंक के चैनल पर आप लोग जरूर अपना प्यार दें वीडियो को लाइक करें चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे ऐसा लग रहा है कि शायद स्रेहरानक को वापस दाना पड़ेगा यहां स्रेहरानक काफी ज़्यादा चोट पे लग रहे हैं और शायद बहर नहीं कंटिन्यू कर पाएंगे तो इससे पहले दोस्तों इनकी जो क्याप्टरन है वो भी चोटिल हुई हैं और अब स्रेहराना जो की कप्तान थी और जिन्हें कप्तानी करने का यहां पर मौका मिला अगर वो भी चोटिल हो जाती है तो गुजरात के लिए तो मुश्किल हो जाएगी ऐसे में हर्लीन देवल एक विकल्प है दोस्तों कप्तानी का देखते है पर शाय स्रेहराना फिट हो जाएंगी मेरे हिसाब से पैसा लग रहा है गेंदबाजी के लिए भी आ रहे हैं स्रेहराना वाह क्या बात है ता इक पेल इस पेरी गेंदबाजी पे रहेंगी स्रेहराना तो चलिए यह पर बैंडेज लगाया गया है स्रेहराना की उंगलियों पे गेंदबाजी पे स्रेहराना बल्लेबाजी पे एलिस पेरी अगली गेंद इस गेंद को खेला है डान के दिशा पे फिल्डर वहम मौझूद है कोई रन लेने का मौका नहीं दो गेंदों पे कोई रन नहीं आए इस ओवर से अटेकिंग हुद्रा में मौझूद एलिस पेरी मुझे लगता तिसरी गेंद पे बड़ा शॉट जरूर लगेगा और ये लिजिस गेंद पे पड़ गया है चौका बहुत ही शांदार शॉट गेंद गई है कवर की दिशा पे चार रन के लिए यश्वाई पूचने भाई आपके सब्सक्राइबर कितने केम पंक चानल पर उस पर छे लाग चालीस हजार सब्सक्राइबर होंगे लगबग नौदस में लग तीन ओवर बीच जाने के बाद आर्सिवी का स्कोर 89 एक्विकेट के नुकसान पर अगली गेन पर सिंगल लेकर के लिस्पेरी नेब स्ट्राइक डिवाईन को दे दी है तो रन करती जो चाहिए रिक्वाई रन डेट वो बढ़ता जा रहा है दोस्तों यारत असमल अव नौश्वन निपर पहुंच चुका है अगली गेन इस गेन को मिडाउन के दिशा पर खेल दिया गया है सिंगल के लिए नौश्वन पांच वर बिच जाने के बाद RCB विमन असी रन है एक विकेट के नुक्सान पे आखरी गेन स्नेहराना की स्ट्राइक पे लिस पेरी और ये ये अगली गेन वाइड हो गई है लेगिस्टम के बाहर गई गेन विलेगा एक एक्स्ट्रा रन RCB को नौश्वन पांच वर बीच जाने के बाद RCB विमन असी एक विकेट के नुक्सान पे यहां आवाज चैनल भी है अगली गेन इस गेन को खेला में डॉप के दिशा पे फिल्डर ने इस गेन को पकड़ा थो जरूर पर एक रंज जरूर मिलता हुआ आट रना है इस ओर से दस ओर बीच के है RCB विमन बेरासी रन एक विकेट के नुक्सान पे अब में तुर से आग रह करूँगा विडियो को जरूर लाइक करें चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो किया है यह तो चलिए अगली गेंद की तरफ बढ़ते हैं और अगला ओवर यहां पर लेकर के आ रही है तवर तवर कोप स्रम के बाहर की गेंद इस गेंद को खेला पॉइंट के दिशा पर पॉइंट पर फिल्लर मौजूद कोई रन नहीं मिलता हूँ तो एलिस पेरी देखा जाए तो आज काफी धीमी गति के साथ बल्ले बाजी कर रही है तो नहीं इस गेंदों पर इन्होंने 22 रन बनाए है दूसरी गेंद के साथ कवर स्ट्राइक पे एलिस पेरी कदमों का इस्तिमाल इस गेंद को मिड़ॉन पर खेला है टूंगॉन पर गेंद गई है मिलेगा एक रन 10-10 मलब दो और बीच जाने के बाद RCB विबन ने बना लिए हैं 83 रन एक विकेट के नुक्सान थे ओके यश भाई कल जरूर मिलेंगा शाकत अली जी जुड़ चुके है और की तीसरी गेंद इकबाल भाई का इकबाल स्पोर्स है चैनल का नाम और की तीसरी गेंद के साथ कमार स्ट्राइक पर रहेंगे एलिस पेरी टॉंग आप पर फिल्डर माजूद है बिलेगा एक रन तो 57 गेंद उपे यहां से RCB को जीतने के लिए बनाने हैं 118 रन पर चलिए काफी और होस्त नहिराना देख पा रहा हूं कि वह डग आउट पर चली गई यह लगता है आज का मुकाबला शायद ही खेल पाएंगी अगल गेंद मिडविकेट पर इस गेंद को खेला गया है एक रन के लिए स्ट्राइक पर डिवाई नाती भी 10-10 मेलव चार ओवर के बाद RCB विमन 85 रन है एक विगेट के नुकसान पर आखरी दो गेंदों पर देख रहा है क्या कुछ होता है अगली गेंद इस गेंद को इसको एले की दिशा पर खेला वल्लेबाज ने मिलता हुआ दो रन 10-10 मेलो 5 ओवर के बाद RCB विमन 87 एक विगेट के नुकसान पर आखरी गेंद आने वाली है कमर की और अब तक सिफ 5 रन आए इस ओवर से और इलिजा आखरी गेंद से भी एक ही रन आता हुआ एक जार ओवर बीद गए है RCB विमन का स्कोर 88 रन है एक विगेट के नुकसान पर तो यहां से 9 ओवर का खेल बाकी 54 गेंदों पर चाही 114 रन और रिक्वाइड रन डेट अब लगभग 13 रन प्रती ओवर तक पहुंच चुका है तो कहीं यह धीमी रफ्तार परिशानी का सबब ना बन जाया RCB के लिए अब दीखना अगला वर कौन करता है से रहराना तो अब चोट के वज़े से बाहर चली गई है तो यह से नौवर का खिलमा की और मांसी जोशी को लगा दिया गया है गेंद बाजी पर अपना पहला वर करेंगी इनके सामने हैं डिवाइन डिवाइन ने एक तिस गेंद पर 40 रन पर लाया है तस रन दूर अपने अरश्चा तक से तो एम जे मांसी जोशी आ चुकी है गेंद बाजी पर ओर की पहली गेंद आती हुई तो तेज गेंद बाज मांसी जोशी ओर दिविकेट से आती हुई अपना पहला गेंद करेंगी एक स्टम की लाइन इस गेंद को खेल दिया है लॉंगान के दिशा पे डीप पे फिल्डर माजूद सदर लैड ने तेजी के साथ गेंद को थ्रोक किया है एक ही रन मिल पाएगा बल्ले बाज को दिवाइन का स्कोर 21 सब्स्ट्राइक पहली सपेरी आ चुकी है लिगेन बहुत शानदार शाट गेन गई है चारण के लिए मांशी जोशी की दूसरी गेन को खेल दिया है फाइनले की तरफ एलिस पेरी ने चार रन के लिए और कि तीसरी गेन करती भी मांशी जोशी बल्ले बाजी पे हैं एलिस पेरी और ये एक और चौका इस बार थड़ बैन की दिशा पे बहुत शानदार प्लेसमेंट एलिस पेरी का 14 दस मलव 3 ओर के बाद RCB 97 रनेक विकेट के नुकसान पे देखती देख चब 32 पे पहुंच चुकी हैं पेरी लेकर के आती हुई मांशी जोशी और अपनी गेंट पेस गेंट को रोक लिया है अच्छी फिल्डिंग आती हुई 11 दस मलव 4 ओर के बाद RCB 97 रनेक विकेट के नुकसान पे पांशी जोशी की पांशी गेंट सामने है बल्लेबाज एलिस पेरी रूम बनाया इस गेंट को खेला पॉइंट के दिशा पे ठीक फिल्डर के पास गेंट गई है और आउट हो गई एलिस पेरी बहां थी बड़ी सफलता गुजरात को मिलती हुई डेंजर बल्लेबाज एलिस पेरी पतिस रन के स्कोर पे हो गई है आउट मांशी जोशी को मिली सफलता और इसके साथ 11 दस मलव 5 ओर के बाद RCB विमन का स्कोर 97 रन दो विकेट के नुकसान पे तो देखा जाया तो अब RCB किस्तिती थोड़ी सी नाजुक तो बनती भी दिख रही है बहुती गलत समय पहली सपेरी आउट हो गई है इन्होंने 25 गेंदों पे 32 तरन बनाया और 5 चौका जड़ा पुछली आकरी किन मांची जोसी की सामने रहेंगी नई बल्लेबाज देखना वो नई बल्लेबाज कौन है वो नई बल्लेबाज है रिचा घोष रिचा घोष भी ताकतवर ताबड तोड़ बल्लेबाजी करना जानती है काफी युवा है और काफी टैलेंटेट की लाड़ी रिचा घोष शेफाली वर्मा और रिचा घोष दो शांदार प्रतिभाजों की भारतिय टीम के लिए खेला करती है अब खेल रही है रिचा घोष आरसीवी के लिए गेंदवाजी पे मांशी जोशी ओवर की आखरी गेंदाती हुई ओ बीट हुई है बल्लेबाज पार ओवर के बाद आरसीवी संतानवे दो विकेट के नुकसान पे अचली बार ओवर आरसीवी के स्कोर संतानवे रन दो विकेट के नुकसान पे 48 गेंदे बागी जीतनी के लिए चाही 105 रन और अब बी एलिस पेरी के आउट होने के बाद रिचा घोष आई है मैदान पे तो प्रतीक भाई जुल चुके हमारे साथ यश भाई है क्रांति वीर सिंग हमारे साथ अमन यादव है सोनु जी है खर्म राम जी है अजब गजब फनी वीडियो है अब का बहुत बहुत शुक्रिया जोड़ने के लिए वीडियो को जरूर लाइक किजिएगा दोस्तों अगर आपने अभी अभी इस वीडियो को देखा है तो देख रहे हो तो अगली गेंद और इस गेंद को उठा करके खेला है दिवाई ने चार रन के लिए तो स्रेह राना आई है वापस से बन की पहली गेंद पर पढ़ गया है चौका 12 दस मलव एक ओवर आर्सिवी विमन ने 101 रन दो विकेट के नुकसान पर एक मिन दोस्तों स्रेह राना यहाँ पर गेंद बाजी नहीं कर रही है सदर लैंड कर रही है गेंद बाजी एक मिन दोस्तों किम गार्थ है यहाँ फिर सदर लैंड है मैं आपको कनफर्म करता हूँ किम गार्थ कर रही हैं गेन बाजी अगली गेन जॉरकर गेन कोई रन नहीं आता हुआ 12 दस मेलब दो वर के बाद RCB का स्कोर 101 रन दो विकेट के नुकसान पे अगली गेन होगी किम गार्थ की सामने हैं डिवाइन अगली गेन इस गेन को खेल दिया है कवर के दिशा पे बहुत ही शानदार शॉर्ट डिवाइन के बल्ले साथ आथ हो और इस चौके के साथ डिवाइन पहुंच गही हूँ उन चास पे सिर्फ एक रंदूर है अपने अर्द श्रतक से बहुत ही अच्छी बल्ले बाजी होती हुई 12.03 के बाद RCB विमन एक सो पांच रंद दो विकेटों के नुकसान पे बल्ले इसी के साथ डिवाइन ने सिंगल के साथ अर्द श्रतक पूरा कर लिया है डिवाइन ने 36 गिंद पे पूरा की अपना अर्द श्रतक पारद असमन लव चार ओवर के बाद RCB विमन एक सो छे रंद दो विकेट के नुकसान पे इस गेंद लेकर के अतवी किमगार्थ इस गेंद को खेला है पॉराइन के दिशा पे फिल्डर वहाँ मौजूद पारद असमन लव पाँच वर के बाद RCB का स्कुर एक सो छे रंद है दो विकेट के नुकसान पे गार्थ के अनली गेंद अप्स्टम के बाहर ओहो बहुत ही बढ़िया गेंद बीट हुई है बले बाज रिचा गोश तो रिचा गोश ने तीन गेंदों का सामना कियाब तक अपना खाता नहीं खोल पाई है तेरा और बिल जाने के बाद RCB का स्कुर एक सो छे रंद दो वि और और दोसुझ वियुड तक सामना के सामना के सामना के बादर पूल्शम qe बादर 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 पाल तो 14 वे ओवर की शुरुवात गेंद बाजी पे स्नेहराना आ सकती है जी हाँ स्नेहराना कर रही है गेंद बाजी अपना तीसरा ओवर ओवर की पहली गेंद और गेंद गई है फाइनलेक की दिशा की तरफ मिलेगा एक रन तो जो रिक्वाइड रन डेट वर लगभग 14 रन प्रती ओवर की आसत पे पहुंच चुका है तो हर एक ओवर पे 14 रन बनाने हैं लगभग अगर जीत रहा है यह मुकाबला आरसीवी को तो अगली गेंद और इस गेंद पे चौका पड़ गया है स्नीह राना की गेंद पे रिचा घोष ने मार दिया है चौका थड मैन की दिशा पे ओवर की चौथी गेंद स्नीह राना की पाइट पे रिचा घोष और यह लिजी अगली गेंद पे एक और चौका दो गेंदों पे दो चौका लगाती भी रिचा घोष अगली गेंद वर की आकरी गेंद रसने है राना लेकर के आती हूँ ही स्ट्राइक पे है डिवाइन नहें राना ने तीन ओवर की गेंद वाजी पे तैस रंदी हैं और अब कुफी डिवाइन काफी शांदार बल्ले बाजी कर रही है 38 गेंदों पे अर्दश्टक लगाके बावन रनों के साथ खेल रही है 14 और बीच चुके है RCB का स्कोर 117 रन है दो विकेट के नुकसान पे यहां से 36 गेंदों पे चाहिए 85 रन तो देखा जातों जो धीमी बल्ले बाजी हुई है वह शायद सरदर्द साबित हो सकती है RCB के लिए तो चलिए देखना है क्या कुछ होगा दोस्तों विडियो को ज़रूर लाइक करें चानल को ज़रूर सब्सक्राइब करें तो चलिए अब 15 ओर की शुरुवात सामने है बल्ले बाज डिवाइन और अब यहां से हर एक ओर पे 14 से भी उपर रन बनाने पड़ेंगे अगर RCB को यह मुकावला जीतना है तो और हम देख पाएने कवर आ चुकी है अपने अगले ओर के साथ अपना चौथा ओर करेंगी स्ट्राइक पे है डिवाइन पैली गेंद इस गेंद को उठा दिया है बहुत ही शांदार तरीके से लॉंगाउन के दिशा पे गेंद कई है फॉर दी मैक्सिमाम शांदार च्छका डिवाइन के बल्ले से आता हुआ चौदा दस मलव एक ओर के बाद RCB विमन ने 123 दो विकेट के रुकसान पे और की दूसरी गेंद करेंगी कवर सामने है डिवाइन तल दोस्तों बहुत ही बेहतरीन मुकाबला हम देखने वाले हैं भारत अस्ट्वेलिया चौथा टेस्ट मुकाबला अगली गेंद इस गेंद को खेल दिया है एक एक्स्ट्रा कवर के दिशा पे पांशी जोशी ने उस गेंद को रोका कोई रन नहीं आता हुआ आकरी तीन गेंदों पे देखना है क्या होता है कवर की चौती गेंद स्ट्राइट पे घोष ओहो बहुत ही बड़िया शॉट खेला तो जरूर है पर डिप पे फिल्डर मौचूथ गेंद गई थी मिलेगा एक रहनी स्ट्राइक पर वापस से डिवाइन आती हुई अब तक चार गेंदों पे आट रना है कवर के सोवर से देखना है पांच वी गेंद पे क्या होता है गेंद बाजी पे कवर बाय हाथ की स्पिन गेंद बाज सामने है डिवाइन दाय हाथ की बल्ले बाज अब तक यह अगली गेंद और ऐसा लग रहा है कि स्टम्प कर दी गई है बल्ले बाज अलगि अंपायर की तरफ इशार गया है और जिस प्रकार से विकेट कीपर खुश हो रही है उनके हिसाब से उन्होंने स्टम्प कर दिया है डिवाइन को और ऐसा लग रहा है डिवाइन ने वॉक करना भी चालू कर दिया है देख रहा है थड़ अंपायर का क्या इशार आता है तो ऐसा लग रहा है कि आउट नहीं हुई है यहां दोस्तों यहां पर आउट नहीं हुई है पंदरा वर बिज जाने के बाद आरसी विकाई स्कोर 125 रण दो विकेट के नुक्सान पे तो आखरी पांच और बाकी है 30 गेंद बाकी जीतने के लिए 77 अन यह मुकाबला काफी रोमांचक होने वाला है आखरी के ओरोंपे कर दोलिए कर दो एको इब हाँ चलिए अब सुलमे और की शुरुवात होने वाली है रिचा घोश और डिवाइन देखना है क्या RC भी को जीत दिला पाने में काम्याब हो पाती है या नहीं अलो मुमता शर्मा जी जुडने के लिए धन्यवाद अफसाद नव जोत कुमार भी जुड़ चुके है कोफी डिवाइन हमारी कफ्तान है बहुत शांदार बल्ले बाजी कर रही है यह एस ली तो हमने कफ्तान बनाया था कोफी डिवाइन को और क्या शांदार बल्लेवाजी करी तो कप्तान का चैन हर एक हमारी टीम को अगर आप देखेंगे पिछले दो-तीन दिन से तो हमारी जो कप्तान है वो टॉप की परफॉर्वर भी हो रही है हर्मन फ्रीद को और अर्लीन देवल को नहीं लिया वो गलती कर भी वना हमारा एक क्रोड जीतना दो पैथा और ये लिजए अगली गेंद और ऐसा लग रहा है कि आशली गार्डनर ने विकेट ले लिया है रिचा घोश का पोल्ड कर दिया है आशली गार्डनर ने रिचा घोश को हमारी टीम क्यूप कप्तार है और क्या शानदार तरीके से इन्होंने विकेट लिया है अभी अभी आशली गार्डनर ने हलो अर्णिंग दीपक आपका स्वागत है तो चली अब नाइट आ चुकी है अगली बल्लेबाज इस वक्त आर्सीवी के स्थिती नाजुक होती भी दिख रही है 29 गिंदों पे चाहिए 87 रन अगली गेंद लेकर क्या आती हुई गार्डनर और एक बार फिर से अच्छी गेंद बाल बाल भची बल्लेबाज इक बार फिर से बोल्ड होते होते है इससे पहले रिचाग घोश को भी बोल्ड किया था इन्होंने 271 मुकाबले पे 663 रन है नाइट के और 49 अरदश्टा तक है काफी बहतरीन बल्लेबाज है नाइट परकि अगली गेंद इसकेंद को उठा करके खेल दिया है लॉंग आप की दिशा पे लेगा एक रन पर तुझ में परे जोगा परे बल्लेबा इसकेंद प्रॉट थाद्टा भीट्टा थाजने के लिटाएग अवसे लिवसे प्रॉण से लिवसे रिचा प्रॉदाओ तक है कि अवसे दू़टे अजमटध है लिए वेड़़रा इसे लिवसे दॉफेशर कर प्राद अगली गेन इस गेन को थर्ड मैन के दिशा पे खेल दिया गया है चार रन के लिए और की आखरी गेन गार्णर की स्ट्राइक पे रहेंगी नाइट और यह अगली गेन एक पार फिट से उठाती हुई इस गेन को चार रन के लिए तो नाइट ने ताबर तोड़ बल्ले बाजी शुरू कर दी है दो लाओरों के बाद आरसीवी वुमन एक सो पैंतिस तीन विकेट के लुक्सान पर तो बचे चार रोरों पर देखना है क्या कुछ होता है दोस्तों पर तोस्तों प्याद कर दोस्तों टीम कर दोड़ थे इस होता है तो आखरी चार वर 24 गेंदे जीतने के लिए चाहिए सड़ सट रन है नबल सदर लेंड अपने तीसर वर के साथ सामने है सोफिया डिवाइन तो अगली गेन उठा करके खेल दिया गेन को इसको अले के उपर से फॉर दी मैक्सिमम शानदार चका चुका है अब यहां से 23 गेंदों पर चाहिए एक सट रन तो लद उसमेल अब एक ओवर आरसीवी का स्कोर 141 तीन विकेट के नुकसान पर ओवर की दूसरी गेन सदर लैंड की स्ट्राइक पर है डिवाइन और यह अगली गेंद एक बार फिट से उठा दिया है लोंगाउन पर खिलाडी मौजूद है आउट हो जाएंगी डिवाइन सदर लैंड को मिल गई है सफलता स्कोर 141 तीन विकेट के नुकसान पर बाइस गिंदों पर अब चाही एक सट रन बहुती बड़ा विकेट मिल चुका है सेट बल्लेवाज डिवाइन का विकेट मिल चुका है दोस्तों कि इसरी गेंड इस ओवर की सदर लैंड करेंगी गेंद बाजी सामने है डिवाइन सोफी डिवाइन अभी भी आउट हुई है और अब नहीं बल्ले बाजाएंगी ओवर की तीसरी गेंद का सामना करेंगी अगली बल्ले बाज सदर लैंड देखना है कि इन्हें भी आउट कर पाने में काम्याब हो पाती है या नहीं कि इन्हें गेंद और ऐसा लगा आउट होते होते बज गई है या दोस्तों विकेट कीपर के बिल्कुल पास में गेंद गिरी थी अलकि कैच नहीं ले पाई है शुश्मिता और इसी वीच अगली गेंद और इस गेंद पर मिल जाएगा दो रण सदर्लेंड की गेंद आपस्टम के काफी बाहरती कीपर भी नहीं पकड़ पाई उस गेंद को तो लगस मलव तीन ओवर के बाद रसीवी विमन 145 चार विकेट के नुक्सान थे अगली गेंद आपस्टम के बाहर काफी बाहर गेंद को खेल दिया पॉइंट के दिशा पे शांदार चार रन के लिए नाइट के बलने साया चौका बीस गेंदों पर बनाने हैं तिरपन रन पांचवी गेंद के साथ सदर लैन स्ट्राइक पर है नाइट अगली गेंद आती भी अपस्टम के बाहर की गेंद एक बार फिट से चौका इस बार थड मैन के दिशा पे चौका आया है तो लदस मलव पांच वर के बाद आरसी भी बने एक सो तिरिपन चार विकेट पर उनीज गेंदों पर अब उन्चास रन चाहिए अगली गेंद एक और वाइड बहुत ही महंगा और आता हुआ सदर्लेंड का पांच गेंदों पर उनीज रन आ चुके है सदर्लेंड से हमें काफी उम्मीदे रहती है पर अपसो उसकी बाद अभी उनके स्तिती काफी खराब नजर आ रही है पोर की अगली गेंद एक स्टम की लाइन इस गेंद को खेल दिया है पाइन लेकी दिशाप एक और चौके के लिए बहुत ही खराब ओवर एनाबेल सदर्लेंड का 22 रन आ है सूवर से और अब 18 गेंदों पर जीतने के लिए चाहिए 46 रन और दोस्ते से बीच आप जाईए हमारे दीगल लिंक पे ट्रेड एक्स आप को किजिएगा डाउनलोड क्योंकि आप इस गेंद को खेलते वे जीत सकते धेर सारे पैसे और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल रहा होगा आप जाईए दीगल लिंक पे डाउनलोड किजिए ट्रेड एक्स आप को और जब आप रेजिस्टर करेंगे तो वहाँ पे आपको कोड अगर मांगा जाता है तो कोड डालिएगा गेट 20 जोकि हमने डिस्क्रिप्शन पे लिख दिया है तो कोड को डालती है आपको 20 रुपे का स्टेंड जोइनिंग बोनस मिलेगा 17 और के बाद RCB वोमन 154 विकेट के नुक्सान पे अब गेन बाजी पे देखना कौन आता 18 में और की होगी शुरुवात स्ट्राइक पे हैं अहुजा कनीका अहुजा परस्ति नहराना आ गई है गेन बाजी पे पहली गेन रूम बनाया गेन पे मार दिया है चौका कनीका अहुजा ने भी चौका जड़ दिया है लगातार ताबड तोड रन बनते जा रहे हैं लगातार चौके की शक्के की बरसाथ हो रही है आर्सिवी की तरफ से 17-10 मलब एक ओवर आर्सिवी वोमन 162 रन है चार विकेट के नुकसान पे ओवर की दूसरी गेन स्नेहराना की स्ट्राइक पे कनीका अहुजा पिल्टाज डेलिवरी खोल दिया है इस गेन को स्ट्राइक की दिशा पे फिल्डर मौजूद विलेगा एक रन 17-10 मलब दोवर के बाद आर्सिवी 163 रन है चार विकेट के नुकसान पे और अभी मांग की जारी है नो बॉल की पाउंसर डेलिवरी थी नो बॉल की मांग हो रही है चैलेंज किया गया इस गेन को ज़े फुल टॉस थी क्या 17-10 मलब दोवर आर्सिवी 163 रन है चार विकेट के नुकसान पे ओहो जी यहां दोस्तों फुल टॉस डेलिवरी थी और विस्ट हाइट के उपर है के इसे में नो बॉल मिलेगा आने वाली गेज हो जाएगी फ्री हिट यहां दोस्तों नो बॉल का इशारा आने वाला है नो बॉल को फिलहाल चेक किया जा रहा है अगर नो बॉल होता तो आने वाली गेन फ्री हिट हो जाएगी एक एक्स्ट्रा रन भी जाएगा ऐसे गिन डिप कर रहे थी तो ऐसे में शायद नो बॉल ना भी मिले तो चलिए ऐसे में नो बॉल नहीं दिया जा रहा है तो रहराना अपनी तीसरी गेंद को करेंगी अगली गेंद और इस गेंद पे रिवर्स स्वीप करने की कोशिश मिलेगा एक रन अब तक छे रना है पहली तीन गेंदो पे 17 दस मलव तीन ओर के बाद आर सीबी का इसकोर 164 रन है चार विकेट के नुकसान पे अगली गेंद स्रेह राना की सामने है बल्ले बाज अहुजा ओ अच्छी गेंद कोई रन नहीं आता हुआ तो स्रेह राना का अपतानी गेंद बाजी कर रही है तोटील है पर आई है एन मौके पे गेंद बाजी के लिए और अब तक सिर्फ 6 रन आ है पहली 4 गेंदो पे 14 गेंदो पे अब 38 रन चाहिए और की 5 भी गेंद के साथ स्रेह राना सामने है अहुजा इस बार रूम बनाया है गेंद को खेल दिया मेंड विकेट के दिशा पे चार रन मिलता हुआ तो अब 10 रन आ चुके हैं 5 गेंदो पे देखना आखरी गेंद पे क्या होता है 17 अगली गेंद सी तबले से गेंद को खेल दिया गया है एक बार फिड से उसी उंगली पे चोट लगी है जिस से उंगली पे पहले से ही चोट दिलती स्रेह राना 18 अबर के बाद RCB 179 चार विकेट पे 19 अबर के तरफ बढ़ते हैं आखरी बार अगेंद जीतने के लिए चाहिए 33 रन कुछ भी हो सकता दोस्तों कतीजा किसी भी तरफ जा सकता है और यह जी ऐसा लग रहा है कि स्टंप हो गई है जी यहां दोस्तों अभी अभी कनीका हुजा का विकेट गिर गया है एशली गार्डनर को मिली तीसरी सफलता एशली तीसरी सब ताट जी अभी कि एडर टीसरी देग मार लाशनरdens वर तीसरी कि एडर मार लाँ से जाडिभी एडि आली गेड़ झीपो´ एडिवी थीज़ एडिए इडिवी भी मार लाँ थीकुपяжी एडि़ यहां से अब 11 गेंदे बांकी जीतने के लिए चाहिए 33 रन तो यहां काफी करीब आ चुकी है बैंगलोर की टीम नहीं चाहेगी हारना अगली गेंद एक बार फिट से अच्छी गेंद कोई रन नहीं दो गेंदों पे कोई रन नहीं आया और एक विकेट भी मिला है खिमनार कर रही है बल्लेबाजी 37 मुकाबले पे 412 रन दो अर्दश्रा तक है इनके करियर पे इनको खिला है लंगाउन के दिशा पे फिल्डर मौजूद मिलेगा एक रन और अब स्ट्राइट पे नाइट आ जाएंगी तो काफी रोमान चक मुकाबला हो चुका है नौ गेंदों पे चाहिए 32 रन अगर इस ओवर पे चके चौके नहीं पड़े तो मुश्किल में है आर्सिबी की टीम अगली गेन लोगाउप इस गेन को खेल दिया है एक रन मिलता हुआ अठार दस मलव चार ओवर बीच चुके हैं और आर्सिबी ने बना है 111 रन पांच विकेट को करके और अब सब कुछ निर्भर करेगा नाइट को पर किस प्रकार से इस पारी को आगे बढ़ाएंगी और क्या अपनी टीम को जीद दिला पाएंगी या नहीं अश्टी गार्डनर की तारीब करनी पड़ेगी अपने अनुभव का भरपूर फायदा उठाते हुए उन्होंने तीन दस मलोग पांच वर की गेंद बाजी पे 25 रन दे करके तीन सफलताएं हासिल की हैं आखरी गेंद करती हुई गार्डनर स्ट्राइक पे हैं बल्लेबाज नाइट और एलिजेस गेंद को उठा दिया लॉफ्रेट शॉट लोंग ऑन के दिशा पे गेंद गई है छक्के के लिए तो अच्छे ओवर की समापती छक्के के साथ होती हुई नौर अना है इस ओवर स और अब आखरी ओवर पे जीतने के लिए चाहिए 24 रन तो काफी मज़दार मुकाबला चलता हुआ अब आखरी ओवर पे जीतने के लिए चाहिए आरसीबी को 24 रन तेखना है क्या कुछ होगा अब नई गेंदवा जाने वाली है आखरी ओवर के शुरुवात होने वाली है खेमनार रहेंगी स्ट्राइक पे देखना है आखरी 6 गंदों पे क्या 24 रन बन पाते हैं या नहीं और गेंदवाजी पे सदर्लैंड आ चुकी है इनके लिए यह मैच अच्छन नहीं गया है देखना आखरी ओवर पे क्या मुकाबला जीता सकते हैं नहीं और यह यह फाइल लेक पे गेंद गई है और बहुत ही शानदार कैच पकड़ लिया गया है आउट हो गई है हिमनार सदर्लैंड को मेली सफलता 1910 मलव एक ओवर आरसीवी विमन 178 छे विकेट के नुकसान पे अब आखरी पांच गिंदों पे चाहिए 24 रन तो तीन छक्के तो अभी लगाने पढ़ेंगे वरना यह मुकाबला आरसीवी हारती हुई नजर आ रही है तो मिडल लोवर्स पे धीमी गती की बल्ले बाजी इस वक्त परिशानी में डालती हुई आरसीवी को आज गेंदे बाकी हैं देखना है दूसरी गेंद पे क्या होता है सदर लैंड की दूसरी गेंद श्ट्राइक पे अब आएंगी नई बल्ले बाज मुसीबत में आरसीवी की टीम चली अब देखना है आखरी और पे क्या कुछ होने वाला है सदर लैंड की दूसरी गेंद श्रेयांका आचुकी है गेंद बल्ले बाजी पे श्रेयांका पाटिल सामना करेगी सदर लैंड की दूसरी गेंद का या पांच गेंद उपे 24 रन बनेंगे अभी एक छक्का लग जया तो मज़ा ही आ जाए वोर्दी विकेट से सदर लैंड और ये जिस गेंद को लोंग आफ की दिशा पे खेला है बहुत ही बढ़िया फिल्लिंग मिड आफ की फिल्डर ने डाइव मारते विस गेंद को रोका है सुने है राना ने रोका है चोटिल है पर क्या शानदार फिल्डिंग कर रही है एक सटिक चौके को रोग दिया है सनेह राना ने अपनी बेहतरीन फिल्डिंग से और अब आखरी चार गिंदों पे चाही तईसर रन इस्ट्राइक पे है नाइट अब हरे गेन पे उन्हें छक्का लगाना पड़ेगा और की तीसरी गेंद के साथ आती हुई सदर्लेंड स्ट्राइक पे नाइट और इस गेंद पे सिंगल ही आ पाया है बहुत यह अच्छी गेंद सदर्लेंड की तो अब बद देखा जाए तो यह मुकाबला आर्सिवी की टीम हारती हुई नजर आ रही है तीन गेंदों पे चाही बाइस रन अगर नो बॉल आता है उस पे च्छका लगता है कोई कुछ हो सकता है गवर की चौधी गेंद सदर्लेंड की स्ट्राइक परहेंगी पाटिल कल दोस्तों सुबह से हम लोग लग जाएंगे भारत बनाम आस्ट्रेलिया के बीच चौधे टिस्ट मुकाबले को लेकर के जो की हम केम पंक चैनल पे लेकर के आने वाले हैं अगर आप पे हमारी चैनल केम पंक को सब्सक्राइब ने किया तो जरूर करें अगली गेंद इस गेंद को उठा दिया है गेंद स्क्वैल लेके दिशा पे जा रही है फॉर दी मैक्सिमाम छक्का लगा दिया है पाटिल ने तो अगर यहां से नो बॉल आता है तो ही कुछ हो सकता है दो गेंदों पे सोलर रन चाहिए अभी भी छक्का जड़ा है पाटिल ने यहां नो बॉल आएगा क्योंकि अगर दो गेंदों पे छक्का भी लगता है तो भी चार रन पीशे ही रहेगी आर्सिबी की टीम अगली गेंद शॉट पिच डिलिवर एक बार फेट से उठा दिया है गेंद को गेंद हवा पे है बॉन्डी रेखा कि ठीक पहले गिरी है गेंद बिलेगा चौका बारे रना चुके हैं अब तक इस ओवर से अब आखरी गेंद पे जीतने के लिए बारे रन चाहिए अगर नो बॉल आता हूँ गेंद पे छक्का जाता है तो ही कुछ हो पाएगा आखरी गेंद सदर्लैंड की स्ट्राइक पे पाटिल चलिए आखरी गेंद पे चाहिए बार रन ओर दी विकेट से राउंड दी विकेट से आती भी सदर्लैंड सामने है पाटिल और यह इस गेंद पे बीट हो गए बल्लेबाज आखरी गेंद से कोई रन नहीं आता हुआ और यह मुकाबला जीत लिया है गुजरात जायंट्स की टीम ने तो चलिए मुकाबले को जीती हुई गुजरात जायंट्स की टीम काफी शांदार मुकाबला था पर स्लो रन रेट की वज़े से आर्सीवी ने यह मुकाबला हार गए है और 11 रन से जीती है गुजरात की टीम आर्सीवी की टीम यहां पर हारती हुई पीस ओवर पे से पे 190 रन ही बना पाई आर्सीवी की टीम और गुजरात जायंट्स विउमन की टीम यह मुकाबले को 11 रन से जीत चुकी है तो चलिए दोस्तों अब समय हो गया है जाने काओ हम आपके साथ मिलेंगे कल के मुकाबले पे कल पहले केम पंक चैनल पे हम जुड़ेंगे और आपके लिए वहाँ पे मैं लाओंगा भारत और आस्ट्रेलिया के बीच चौथे टेस्ट मुकाबले के पहले दिन के खेल को तो मैं लिंक दे देता हूँ केम पंक का कई सारे मित्र कह रहें कि उन्हें लिंक नहीं मिल रहा है चैनल केम पंक आपको चैट पर दे दिया गया है वही जाने से पहले दोस्तों हमारे स्पॉंसर टरेड एक्स को जरूर डाउनलूड कर लें लिंक हमेरे ने पिन चैट पे दिया है लिंक description पर मिल जाएगा और description पर कोड भी है जो कि खास हमारे सब्सक्राइबर्स के लिए है और वो कोड है get20 तो आप हमारे दिएगे लिंक से जाकर कि जब डाउनलोड करते है tradex आप को और उसके बाद फिर आप register करेंगे तो आपको पूछा जाएगा कि क्या आपके पास कोई promotional code है तो उस promotional code की इस्थान पे आपको get20 लिख रहा है ताकि आपको 20 रुपए मिल जाए और उन्ही 20 रुपए का इस्तेमाल करते हो आप trading भी चालू कर सकते हैं तो चलिए काफी शांदार मुकाबला अब समापती की तरफ तो चलिए हम लोग मिलेंगे आपके साथ कल के मुकाबले पे अपता ख्याल रखें वीडियो को लाइक करें चानल को जरूर सब्सक्राइब किजिएगा थैंकिस सो मच पर जॉइनिंग गाइस लव यवरेवन टेक केर गुड नाइट जरूर सब्सक्राइब करें